नमस्कार मैं आसीज पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बाद जोड़दार तरीके से सेसर कर दें शेयर कर दें मैं लाइफ आ चुका हूँ सभी लोग एक बाद शेशन को सेयर करिये महाकाल का नाम लेकर एक बाद सभी लोग जल्दी से सेयर करिये शेशन को फिर आज इकदम धुआधार क्लास होगी कंप्यूटर के MS Office Suit का खात्मा होगा तो जो भी बच्चे JCA का एक्जाम द के सितंबर में 26-27 को एक्जाम डेट दे के आप लोगों को एकदम आश्चर चेकित कर दिया है तो आपको इसमें क्या करना है कि एक स्टेटेजी अपनाना है और उसी स्टेटेजी से आपको तयारी करना है कि जो कंप्यूटर है क्योंकि यहां कंप्यूटर को यह वालों के लिए है उतना ही यूपी पीसीर वालों के लिए तो एक बार सभी लोग सेशन को जरूर सेयर करिए हमीशा जी गुडिवनिंग मिश्टर नायक सर कंप्यूटर मस्त करा दो उसके यह निश्चिंत रहो पूरे एसाई वालों से पूछ लेना रिपोर्ट एकदम सही मिलेगी पूरे लोग सब्सक्राइब लिए और आज की क्लास से मैं बता रहा हूं कि आपके एमस ऑफिस के जितने प्रस्ना आएंगे वह यहीं से आएंगे वह यहीं से आएंगे जितना मैंने एसाई में कराया था पूछना सभी बच्चों से कैसा रहा था पेपर ठीक है वह अगर देखके गए थे तो उनका पूरा का पूरा और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी तो मागाल का नाम लोग एक बार सब लोग से यहरो और पहला प्रशन आपके स्क्रिण पर आ रहा है इसका आंसर कमेंड करिए क्या सइय होगा which of the following best describe the MS Word software इसमें से सबसे बेस तरीका का है MS Word को describe करने का जल्दी रता हो निमलिकित में से कौन सा MS Word software को सबसे अच्छा उड़न करेगा ठीक है मादेओ का नाम लो नहीं आपार हो जाएगी कितना भी समस्या हो strategy अपना हो अच्छी कि 20-25 question में मुझे किसी हालत में 30 plus करना है क्या करना है 23 plus करना और इंगलिस में कितना करना है आपको कम से कम जो 50 question है 46 plus करना है इसमें इंगलिस में यही दिलाएगा selection चलो बहुत बढ़ी अस्था बोल रहे word processor होगा एकदम जाहीर सी बात firmware क्या होते है firmware एक प्रकार का software होता है जो आपके hardware के साथ जैसे mouse है तो mouse के अंदर उसका software परा होता है उसको कैसे function करता है तो ऐसे software को firmware काते है जो hardware के साथ होते है embedded होते है इसको firmware काते है तो यहाँ इसका क्या होगा word processor होगा GUI का मतलब क्या graphical user interface based operating system जैसे आपका windows है यह सभी आपके क्या है graphical है हाँ रोम हुआ यहाँ देको system software system software में operating system आ जाता है ठीक है और क्या utility software आ जाता है ठीक है compiler होगे interpreter होगे loader होगे linker होगे सब किसके है system software के part है MS Excel का यह प्रशन है आपका कि इसका solution क्या होगा अगर MS Excel का यह formula लिखा हुआ है किसी में तो इसको कैसे solve करोगे सब divide का है तो जब equal priority होती है तो हम कैसे solve करते हैं left to right करते हैं तो एक बार सभी लोग share करो English GS aptitude मिलाकर एक cut up बनेगी computer की अलब cut up clear करनी पड़ेगी फिर overall दोनों mix की जाएगी share करो share करो बुना बोले एक class पड़लो और तेजी से answer भी बताओ 64 होगा हमकूर भीम बता रहें D C answer वागीज जी बता रहें और सभी लोग note करते रहना कितना सही कर रहे हो आज 4 बता रहें आयूज जी CRI maximum बच्चों के CRI कुछ लोग 64 पे जा रहे है 256 को 8 से divide करोगे कितना आएगा 8 3 के 24 और 8 दुनी 16 32 आएगा 32 divided by फिर 4 करोगे तो कितना आएगा 4 बते 32 आठ फिर 8 divided by 2 करोगे तो कितना आएगा 4 तो last में answer कितना आएगा 4 आएगा भाई अगला प्रस्ण ये रहा which of the following function की can be used edit as cell on MS Excel ये मैंने आपको पढ़ाया है और question भी कराया है कि अगर Excel का cell है इस cell को अगर edit mode में करना है तो हम function के किस key से कर सकते हैं बहुत बढ़े आयूस शुभाम शचीन राहुल शिमरन शुभाम शचीन अवनाश अंकूर प्रदुमन शचीन सिव सब एक ही repeat हो रहा है F2 function की क्या किसलिए होता है F7 किसलिए होता है spelling के लिए होता है grammatical के लिए होता है और F2 किसके लिए होता है F2 जो होता है edit के लिए होता है C answer एकदम जबरदस तरीके से सही answer है आप सभी का C answer एकदम सही है ठीक है anchor cell के लिए होता है anchor cell के लिए आपका क्या होता है F4 होता है MS Excel workbook must contain जो workbook होता है आपका खुला होता है at least कितने work seat कम से कम कितना work seat contain कर सकती कम से कम बोला है कम से कम कितना work seat contain कर सकती है नहीं थ्री वक्सिट तो by default होता I use language पे जाना must contain at least at least मतलब कम से कम हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत जबरदस्त एक होगा कम से कम एक तो रहेगा ही रहेगा इसका answer by default तीन होते हैं ठीक है आजाओ which of the following statement is art true यह सभी previous year question है कौन से statement true है in MS word a text cannot be both italized and bold italic हो सकता है cannot be both italic और bold नहीं हो सकता है in MS word a text cannot be font size less than art बोल ला है कि font size किसी भी font का art से कम नहीं हो सकता ऐसा होता है क्या जल्दी से बताओ इसका सही जबाब क्या होगा अगर हम कहें बात तो यह थोड़ा सा question बिवादित तरीके पर जाएगा बतलब कि कुछ इसमें अलग होगा क्यों कि अगर जो आपका drop-down वाला होता है format जो command group है आपका font का उसमें जो आप font में जाओगे तो minimum जो आता है आपका 8 होता है और maximum जो होता हो बात्तर होता है जो यह drop-down वाला होता है ठीक है लेकिन आप मैंवली उसको एक फॉंट साइज हो सकता है को सकता है पूंट का यहां बोला है आठ से लेस देन यहैं नहीं होगा होगा क्यों नहीं होगा हम करेंτα लेकिन जब फ़साब से मांगे तो कहेंगे निधर न न ऑ न तो पहला ना तो दूसरा लेकिन हमें इसको सोचना ऐसा है कि जो formatting type का होता है उसमें कि 8 से कम जो है नहीं जाता है उसमें तो उसके recording देखें तो ये आपका second सही हो जाएगा लेकिन ये depend करता है देखो ये आया हुआ question है इसलिए मैं इसका answer बता रहा हूँ आयोग ने इसका answer माना था only second क्योंकि इसने ये बताया नहीं clear नहीं किया कि वो font size क्या है यहाँ वाला है drop down वाला है या manually है तो हम इतना मान के चलेंगे जो हमें दिखता है 8 और 72 उससे कम नहीं कर सकते लेकिन ये actually हो सकता है ये गलत है पुलिस में आया हुआ question है SSC के जवारा जो कराया जाता है गलत नहीं हो कोई भी लेकिन मेरे हिसाब से ये विबादित है इस पर mark मिलना चाहिए सब को चलो आयोग के answer की में बोला गया था कि second सही है only second लेकिन आप जब मेरे हिसाब से ये दोनों होना चाहिए क्योंकि यहाँ जिक्र नहीं किया गया है इसलिए मैंने आपको बता दिया what is the keyboard shortcut to select all content of a document in MS Word MS Word में सभी document के जो भी आपके हैं उसको select करने के लिए कौन सा shortcut की use करते हैं एक बाद सभी लोग share करो जोड़दार तरीके से बाई यह तो एकदम simple है सभी के answer आजाने चाहिए बहुत बढ़े है सुभम A, Simran B, Vagis, G, D के साथ जा रहे अरे इसमें तुम लोग के गलत नहीं होना चाहिए पूरा select करने के लिए क्या दवाते हो इसका answer तो एकदम आसानी से दवाई हाँ यह तो एकदम रटा होना चाहिए control A से हम कोई भी चीज पूरा select कर लेते हैं ऐसी छोटी गलतियां करोगे तब तो दिक्कत हो जाएगी तो यह गलतियां नहीं होना चाहिए control A, control C से copy होता है which of the following is not a valid paragraph alignment in MS Word MS Word में जो alignment होता है left, right, center और justify यही alignment होते हैं टेक्स को किदर align करना है दाएं, बाएं, center में या justify पूरे दोनों तरफ से तो इसमें क्या मोला है which of the following is not a valid paragraph alignment कौन सा इसमें से valid paragraph alignment नहीं है एकदम तुम लोगों में image खीच के पाया हूँ एकदम कि यह देखो nagging की तरह यह यह रहा, यहां, यहां, यहां तो वो गलती न करना top इसमें नहीं होता है top alignment excel में पाया जाता है या ms word के किसमें पाया जाता है, बच्चो table जब बनाओगे ना, तो table की content को इधर उधर जब align करना होता है क्योंकि table action में भी बनता है और table आप जब word में भी बनाओगे तो उसमें भी alignment आपका top हो जाता है, center हो जाता है, bottom हो जाता है ठीक, तो यहां पर top alignment नहीं मिलता है हमें अगला प्रस्ण है the front size of 36 point in ms word 2007 is equal to how many inches यहां पर version लिखेगा 2007, 2010, 2016 2013 कुछ भी उसका मतलब नहीं निकालना है तो एक बार share करो सभी लोग, भी answer इसका क्या हुआ अगर 36 point पे कोई font है, तो बोलना है वो inch में कितने के बराबर होगा, बताओ देखो total क्या होता है आपका, 72 maximum size होता है, उसका font का, जो drop down होता है तो actually एक का 1.72 होता है तो 36 into 1 upon 72, lump sum ये करेंगे तो 36 दुनी बातर जितना भी font size हो, उसको 1 by 72 से क्या करते है multiply करेंगे, तो 36 दुनी बातर मतलब 1 by half, मतलब 0.5 आपका क्या हो जाएगा वो आपका क्या होगा, उसका inch होगा उतने inch के बराबर होगा तो D answer correct होगा, ये भी question पूछा हुआ है 0.25 नहीं सुभा हम 0.5 होगा, 1 by 72 maximum जो आपके drop down में आता है उससे हम क्या करते हैं, उसको divide करते हैं, जो भी आपका font size हो तो कुछ भी पूछ सकता है होँआ पे अब बोला, which of the following is not a text function of MS Excel 2007 2007 में कौन सा MS Excel का text function नहीं है, mid, left या right या combine combine नहीं होता है same day होगा typing test, एक दम सही है RCSG, same day ही होगा इसका answer बताओ, सब लोग BB जा रहे हैं combine कोई भी function नहीं होता है मैंने आपको एक अलग से PDF अप्लोड कराई है उसमें पूरा abbreviation है shortcut key है और क्या है आपका, Excel का formula है, जो मैंने आपको JCA में Excel दिया है और UPPCL में मैंने वो अलग से Excel का formula दे दिया है भाईया रट मारो ये सब, ठीक है तो ये आपका formula नहीं होता है middle value के लिए होता है, left value के लिए होता है, right value के लिए function use होते है, ये सभी formula है तुम लोग share महीं कर रहे है, एक दम मन से, लग रहा है मन से पहाई नहीं कर रहो, by default how many worksheets are there in the MS Excel workbook हाँ, ऐसा प्रशना आ जाए 2007 में, देखो, क्या होता है जब आगे बढ़ोगे, 2007 लिखा है, सही बात है, क्योंकि जब आप 2015 सूला में जाओगे, तो एक मिलेगा ठीक है, यहाँ पर by default 2007 में MS Excel का default worksheets कितना होता है, तो यहाँ answer दोगे, कि 3 होगा, एक दम सही बोले हो एक दम सही पकरे हो चलो, बहुत बढ़िया, अगला प्रस्णिए रहा, which of the following is not an option of a sale alignment in a table in MS Word 2007, देखो MS Word के table 2007 हो, 10 हो, 16 हो 13 हो, कोई मतलम नहीं ठीक है, यह ध्यान दखो 2000 कुछ भी हो, आपको कोई मतलम नहीं है, ठीक अब इसमें पूछ रहा है कि कौन सा alignment table में नहीं होता है, align bottom right, align center, align top left, या align across तो मैंने बताए, MS Word में जब आप table बनाओगे, तो top, bottom, center, left, right सभी alignment होते हैं, 3, 3, 6, 3, 9 होता है, जब आप जाओगे न, table पे क्लिक करोगे, तो जब उसका layout आएगा, तो उस पे देखना ठीक है, तो उसमें सिर्फ align across नहीं होता है D answer इसका सही जबाब होगा, align across सुभम जी, कुलदीब जी भीम जी, सभी का आँसर आ गया है कि D answer होगा सिवांगी जी, करन जी कामनी जी, आसीज जी एर भारती जी, रहुल जी सभी लोग ने D के साथ आँसर दिया, अगला प्रस्न which of the following is not a option of Minubart in MS Word 2007, ठीक है 2007 हो चाहे, 2015 हो चाहे 16 हो चाहे, 1900, कौन सा इसमें से menu नहीं होता है एकदम फोटो दिखाया था तुम लोगों को पराते समय, याद करो वो फोटो जब परा रहा था मैं तुम लोगों को MS Word, तो क्या नहीं था उसमें insert होता है पेज ले आउट होता है लेकिन internet कहां से आ जाएगा भाईया, home होता है तो internet नहीं होता है इसलिए मैंने कहा एकदम किस तरह होना चाहिए, आखें आखें ऐसी होनी चाहिए, नागिन की तरह जो देखो, खीचलो फोटो अगला प्रस्ण रहा ये इसको मैच करना है ऐसे प्रस्ण भी मिल सकता NTA करा रहा है तो थोड़ा सा बड़ा प्रस्ण मिल सकता है तो घबडाना नहीं है बोला है इंटर इंटर को क्या होगा, shift plus tab arrow की बोला move you to the next cell to the right move you to the next cell to down move you in the direction of the arrow move you in the next cell to the left जल्दी से बताईए इसका सही only answer सही मिलान क्या होगा सही मिलान इसका क्या होगा एकबर सभी लोग share करते रहे और इसका answer comment करेये क्या सही होगा देखो इसमें क्या है इंटर, इंटर से क्या होगा आपका किसमें दिया ये देया देको, ये cell, editing cell की उसके बाद सेुट प्लस टब जब दबाओंगे तो यहां पर क्या मूभ यू टॉट नेक्स से लेट में लेड़ लेफ्ट में कहां पर लेफ्ट में हम जब सिफ्ट होते हैं ना सेल के लेफ्ट में तब हम लोग सिफ्ट टैब से सिफ्ट होते हैं और जब हम लोग राइट में सिफ्ट होते हैं तो हम लोग किसे टैब से सिफ्ट होते हैं ठीक है थर्ड जब हम राइट में सिफ्ट होते हैं तो यह वाला पहले का दूसरे का D, ठीक है, और तीसरे का A answer वाला होगा, यही option B होगा, and fourth का जो arrow की होगा, वो क्या बोलेगा, move you in the direction of arrow, जो arrow की होगा, जैसा arrow का direction होगा, अब down वैसे move करेगा, ठीक है, सभी लोग ध्यान देना, B answer correct होगा, एक दम, चलो, अगला प्रस्न, border and setting, आता है, ऐसे, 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 करके photo खीचा होगा, table वाले में आता है, जहां border को आप अलग color दे सकते हो, option in a table property, can be used to apply which of the following in MS Word 2007, mailing, margin, orientation या border, तो इसी पर border होता है, इसी पर जब करोगे setting वाला border and setting, तो पूरा dialogue box खुल के आता है, यहां पर आपको दिया रहाता है, border के option double, dotted, उसके बासे यहां color roller दिया रहता है, तो वो क्या हो जाएगा, border option पे होता है, किसमें होता है, border पे होता है, तो इक बार सभी लोग से करो, A, C, D, answer दे रहे हैं, सभी का सही है बाई, अपना अपना correct लिखते जाना, अगला प्रस्न रहा, which of the following display of both the name of the application and the name of the speed seat in MS Excel, ठीक है, title bar, कहां पर आपका display करता है, क्या-क्या, name of the application, application का नाम, और spread seat का नाम, Excel का नाम, कहां पर display करता है, टाइटल बार में, टूल बार में, टास्क बार में, या मेनू बार में, अब बाई डिफॉल्ट, Excel का जो आपका खुलता है, Excel वाला spread seat खुलता, बाई डिफॉल्ट उसका, फाईल का name क्या होता है, वो भी प्रस्न पूछा है कही बार, तो कहोंगे, book one, ठीक है, क्या होता है book one होता है, उसके बाद से ये किस पे होता है, टाइटल बार में होता है, नाम जो होता है, वो कहां होता है, टाइटल बार में होता है, जबर्दास एकदम भैंकर, तो share करो, कहा है नहीं share कर रहे हो, आजाओ, अगले प्रस्न पे आते हैं, which of the following is false with the reference of cell editing in ms excel, ms excel में cell editing के लिए कौन सा आपका गलत है, select the cell, click on the formula bar and edit the content, edit the cell by double clicking the cell where the content is located, select the cell and paste F2 function key on the keyboard to edit the content of the cell, select the cell and paste F5 function key on the keyboard to edit the content of the cell, क्या बोला, क्या false है with reference to the cell editing, देखो, cell editing के बारे में, cell को select करो, formula bar पर जाओ, edit करो, ये भी हो सकता है, double click करोगे, तभी भी आपका cell edit हो सकता है, F2 से तो होता ही होता है, लेकिन F5 से कहा होने लगा, तो ये ही false है आपका, यहाँ पे answer D correct हो जाएगा, अगला प्रश्न यह रहा, which of the following can be used to change the width of the column in a table in ms word, जो width है आपका, चोड़ाई जो है column की, table की ms word में, वो कहाँ से change कर सकते हो, insert से, translate से, define से या table property से, तो कहाँ से करोगे बच्चो, इसका answer बताओ, insert से नहीं, insert नहीं देना है, insert से table insert कर सकते हो, insert से table insert कर सकते हो, D answer आगा, easy, simran, assis, tapping test same day होगा, सुरज D बता रहे हैं, सचिन, simran D बता रहे हैं, सुरज जी, अभिनो जी, चलिए, सभी ने D बताए, table property एकदम जबार दस्त हो, D सही answer होगा, D एकदम सही answer होगा, क्योंकि जब ओपेन हो जाएगा, table वाला, उस पे जब click करते हो, तो उसके property में जाके, उसके width को, height को arrange कर सकते हो, which of the following shortcut is used to select, sentence in a paragraph in ms word, एक sentence आपको paragraph में लेना है, तो कैसे लोगे, क्या shortcut की होगा, odd click on a sentence to select it, triple click on a sentence to select it, control click on a sentence to select it, double click on a sentence to select it, क्या इसमें सही answer होगा, कभी ऐसा किये हो, देखे हो कि आपको मासूस हुआ हो, कभी ऐसा किये हो, control के साथ अगर click दबाते हो, तो पूरा sentence, एक sentence आपका क्या हो जाएगा, select हो जाता है ms word में, और triple click कर दोगे, तो पूरा paragraph select हो जाता है, किसी paragraph पर रखके triple click कर दोगे, न मास का, तो पूरा paragraph select हो जाता है, इस बात को देहान रखना, the alien function in ms excel belong to which of the following category, अभी उसी दिन ms excel के, जब mcq करा रहा था, तो यह function बताया था, किसलिए होता है, किसी भी text का length निकानने के लिए alien use किया जाता है, कि length कितनी है, उसके लिए होता है, तो वही बोला है आपसे, किस से belong करता है, फाइनेंसियल से, लॉजिकल से, टेक्स से या math और टिग्नोमेट्री से, नाई math टिग्नोमेट्री का function है, नाई logical है, नाई financial है, यह text का है, क्योंकि text की length निकानने के लिए use होता है, पीडियप मिलेगी एकदम जबरदस्त मिलेगी, टेंसन ना लो, पहले यहां पढ़ लो, पीडियप के चक्कर में ना पढ़ो, ठीक है, तो C answer इसका जबरदस्त तरीके से सही होगा, अंडर विच अप दो फॉलोइंग मेनू टैड, पेज सेट अप और पेज का सेट अप जो और आता है, एविलेवेल इन MS Word 2007, चाहे 2007 हो, 8 हो, 10 हो, पेज सेट अप किस में आता है, जो आप देखे होगे, उपर कौन सा मेनू बार होता है, बताओ एक बार सभी लोग, जल्दी से बताओ, होल होता है, इंसाट होता है, उसके बाद वाला कौन सा होता है, पेज ले आउट, उसी में पेज सेट अप कर सकते हो, बंदू, भी आंसर सही होगा, एकदम जबर 10, सभी के आंसर आ रहे हैं, 21, which of the following, is not a character formatting option, in MS Word, character formatting का, formatting का मतलब, उसका style बदलना, रंग बदलना, color बदलना, बड़ा छोटा करना, font से related चीज़े, कौन सा character formatting में नहीं आता है, font style, font, size, alignment, एकदम आख बंद करके मारो इसका अंसर, आकास बोलना है, alignment होगा, एकदम जबरदस्थ, font कैसे होगा सिमरन, बोला character formatting, एक character को format करना हो, तो उसका font भी देखना परता है, calibrary है, निर्मल है, ठीक है, aerial black है, ठीक है, यह से font देखना परता है न, तो यह भी होता है, formatting में यह भी होता है, यह भी होता है, alignment तो आपका paragraph के command section में होता है, formatting section में नहीं होता है, command group जब paragraph में जाओगे, वहा alignment होता है, एकदम जबरदस्थ, चूरज, 22 number, which of the following feature of MS Excel, is used to quickly copy and paste content, to adjacent cell in the same row or column, जैसे कभी आप देखते हो, कि यहाँ पर आपका क्या है, column है, यहाँ से इसमें अगर कोई चीज, copy करना हो, तो cursor से खीच देते हैं ऐसे, तो वहाँ पे भी copy हो जाता है, चाहे column में करना हो, तो ऐसे खीच देंगे, तो वह चीज खीच देंगे, तो यही चीज इसमें copy हो जाती, mouse से drag करने पर, उसको क्या कहते हैं, यही पूछ रहा है simple से, तो clear formatting नहीं, clear formatting में आपका जो भी format होगा, text का, वह हट जाएगा simple text हो जाएगा, format printer में नहीं, format printer में एक बार जो formatting आपने text में रख लिया, वो कई बार use करना है, तो उससे use कर सकते हो, ठीक है, auto format नहीं, fill handle काते हैं उसको, क्योंकि बाकि सब format के पाठ है, fill handle मतलब यही से सब्दारा की fill करने का काम आएगा, तो D answer correct होगा, एक बार जितने लाइव वो लाइव तो जरूर करो यार, चलो, which of the following refer to the intersection of column and row in a work sheet, row और column के intersection को क्या कहते हैं, एक बार जबी लोग share करो जबरदास तरीके से, बोलो हर हर महादेव, स्बाउट बढ़ी आईए, तो जर्नल सा cell क्याते हैं भाई, column and row के intersection को MS Excel में cell कहा जाता है, which of the following shortcut key is used to paste the clipboard contained in MS Word document, MS Word document में, कौन सा shortcut use करने के लिए, पेस्ट का shortcut use किया जाता है, किस से पेस्ट करते हैं, control V से, control V से आपका क्या होता है, पेस्ट का option होता है, चलो, यह तो सभी को पता है, control X से कट जाता है, which of the following used to create a small letter above the line of text, किसी text के small letter अगर करना हो उस पर, तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको क्या कहा जाएगा, जल्दी से बताइए, गलत, देखो, एक test के उपर, छोटे अच्छर लिखना है, तो जब कोई चीज उपर लगता है, तो उसको क्या कहा जाता है, super script कहा जाता है, बंधू, super script, sub script नीचे लगता है, नीचे जो लगता है, उसको sub script कहा जाता है, which of the following shortcut is used to select a paragraph in MS Word, paragraph select करने के लिए, मैंने बताया था, क्या करोगे, triple click on a paragraph, paragraph पर अगर triple click कर देते हो, तो पूरा paragraph select हो जाता है, पूरा paragraph select हो जाता है, मैंने बताया अभी, इसलिए नहीं मैं बताता हूँ, detail में बाकी option, क्यूंकि उससे मैं question बना के लाता हूँ, आप लोगों को, MS Excel किसी सेर के सुत्र में ये लिखा हुआ है, तो परड़ाम क्या होगा, तो 16, 2 की पावर 2 कारेट 3 लिखा हुआ है, तो यहाँ पर periodic किसकी है, इसकी है, तो पहले इसको solve करेंगे, तो 2 की पावर 3 क्या हो जाएगा 8, और यहाँ 16 है, तो 8 डूनी 16 हो जाएगा, आंसर क्या होगा इसका, 2 आंसर होगा, आंसर इसका 2 आएगा, इसका आंसर 2 आएगा, यह ध्यान रखना, इसकी priority हाई होती है इससे, इसलिए हम पहले उसको solve करेंगे, which of the following is true, with the reference of opening and closing document in MS Word 2007, 2007 के reference में, closing और opening document के अंतरगात कौन साइस में से true है, to close a document, click minus in the upper right corner of the window, for opening a new file, click on a new window button, the shortcut key of opening document is ctrl F, by default MS Word document contain no pages, when it is open, इसमें से कौन साइस सही है आपका, जल्दी से बता, इसमें से क्या सही है, बोला क्या सही है, देखो यह वाले, इससे आपका कोई भी opening closing नहीं होता है, यह किस के लिए होता है, minimize के लिए होता है, तो यह उससे संबंदित नहीं है वाड़ से, opening of new file, control, new window button, एकदम सही बात है, कि आप new से, control से, n से आप क्या करते हो, नया open करते हो file, यह सही है उसके रिस्पक में, लेकिन यह आप ए control app से कहा open करते हो भाई, यह तो shortcut की नहीं है न, control n है हो, क्या है CTR, plus n है shortcut की control n, by default, ms word जब आपका open होता है, तो कोई page नहीं होता है, page होता है, तो यह भी गलत है, तो be answer correct होगा, state whether the following statement is related to ms word, are true or false, ms word के बतारा, कौन सा true या कौन सा false होगा, when you open a new file in ms word, by default it has a landscape orientation, जब हम ms word में, file खोलते हैं, तो उसका orientation, by default landscape होता है, मैंने क्या बता है, क्या होता है, portrait होता है, landscape किसमें होता है, power point में होता है, when you open a new file in ms word, by default it has a portrait orientation, yes, यह सही है, यह गलत है, पहला आपका क्या है, false है, और दूसरा आपका क्या है, true है, b answer correct होगा, c कैसे दे रहे हो तुम लोग, c कैसे होगा, b होगा न, ऐसे गलती करोगे, एकदम, बोला, consider the formula, a3 plus b4, इन्हें cell 5, cell 5 है कोई, इसका address जो है, cell 5, a5 है, इसमें formula लगा है, a3 plus b4, ठीक है, b4, यह address क्या है, a5 का address है, तो आप से बोला, अगर यही चीज, copy करके, मैं e9 में ले जाओ, e9 जो cell address होगा, उसमें ले जाओ, तो क्या होगा, देखो जब a5 है, तो a5 से यह कितना कम है, a3, और b4 है, तो उसी हिसाब से, जब हम यहाँ पे ले आएंगे, तो e9 से कितना कम होगा, जब e में लाएंगे तो, यहाँ पे हो जाएगा e, 9 से आपका यह 5 से 2 कम है न, तो यहाँ से 2 कम होगा, तो e7, और यह b जो है, कितना कम है, a कम है, तो f कितना हो जाएगा, f8, e7, f8 हो जाएगा, उसी तरह यहां पर E है तो EF रहेगा साथ में अगला Which of the following is not a valid change case option in MS Word Upper case होता है, toggle case होता है, lower case होता है लेकिन Pascal case नहीं होता है बंदू यह आपका change case में यह नहीं होता है चलो Which of the following appear as a part of the editing command group within the home menu in a recent version of MS Word such as 2016, ऐसा नहीं है, 2010 में भी है वो चीज 16 लिख दिया तो आपको tension नहीं लेना है कौन सा बोला editing command group में home menu के recent में डाला गया है तो आप जब home में जाओगे last में command group editing का आता है जहां find, replace ठीक है यह सब होते है ठीक है find, replace यह सब होते हैं वहाँ पर आपका बोला है कि किसको डाला गया है देखो change case उसमें नहीं होता है यह format में होता है font color भी नहीं होता है format वाला भी एक clip art में होता है तो replace आपका जो है ना यह find, replace उसी में है editing वाले में ही है find, replace और select editing command group में जाओगे find, replace और select का आता है option ठीक हाँ तो replace वाला होता है उसमें यह ध्यान दखना option से कर सकते हो अभी एक फर्मूला लगा दिया एक्सल में ठीक है factorial 0, factorial 3, factorial 5 की वैलू क्या होगी factorial 1, 0 की वैलू होती 1 3 की वैलू होगी 3 into 2 into 1 और factorial 5 की वैलू होगी 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है, 3 दू निच्छ है यहां हो जाएगा अच्छ है और यह क्या हो जाएगा 5 factorial की वैलू होती 120 120 प्लस 26 प्लस 1 127 इसकी वैलू हो जाएगी ठीक है 127 बहुत बढ़े हैं जबर्दस C answer करेक्ट हो जाएगा अगला प्रस्ण है which of the following keyword shortcut can be used to indent a paragraph indent मतलब left और right में MS word document ठीक है, indent के लिए अगर उसको indent करना हो तो कौन सा shortcut की यूज़ करेंगे, alignment नहीं है indent छोड़ना हो paragraph वाले में indent भी आता है, मैंने आपको बताया था increase indent, decrease indent ठीक है, तो उसके लिए shortcut की क्या होगा हाँ, बहुत बने है, किसी ने दिया control M से indent होता है, बाकी सम्में मत जाना आई लगा हुआ है तो indent आपका किस से होगा, control M से होगा when you open a new workbook in MS Excel, which of the following appear on the topmost portion of the screen, topmost portion screen पर क्या आपका आएगा horizontal score bar, vertical status bar या title bar, क्या आसोग करेगा जल्दी से बताये सबसे topmost क्या होगा, जब कोई भी workbook खोलोगे तो title bar आता है, जहां पर उस document का title लिखा होता है in MS Word which of the following keyword shortcut should be used to align a paragraph in a center, center में align करने के लिए MS Word में कौन सा shortcut की use किया जाता है control J से justify होता है control C से क्या होगा copy होता है, center मत बोल ले न control E से center का alignment होता है, control E से center alignment होगा अगला प्रशन what is the default horizontal alignment of text in the cell of MS Excel ये भी मैंने कराया था, MS Excel के cell में अगर कोई text हम लिखते हैं, तो by default alignment उसका क्या होता है तो by default alignment उसका left होता है, किसी text का जो होता है, वो क्या होता है left होता है या right होता है, जल्दी बताओ text का क्या होता है, by default हाँ, by default इधर होता है text, तो by default left होता है और number कहा होता है, number का by default right होता है हाँ, तो क्या होगा इसका answer C, एक बार share करो सभी लोग अब देखो, इसका answer बताओ, MS Excel फार्मूले में 4 पावर 2 कारेट 3 इसका answer क्या होगा देखो, priority सेम है, तो left to right solve करेंगे इसको ठीक है, इधर से मच solve करना, तो left to right solve करोगे तो पहले इसको solve करो, ठीक है, तो इसको solve करोगे तो 16 हो जाएगा, 4 का square 16, अब 16 का cube है नहीं, यहाँ पर power 3 लगा हुआ है, तो 16 का cube क्या होगा, solar into solar into solar, ठीक है, 4096 होता है, 16 का cube, 4096 होगा, 16 का cube, बहुत बढ़िया, देखो, यह तो power है, 4 की power 2 की power 3, तो जब किसी में priority सेम हो, दोनों power सेम चीज़ लगा है, तो आप left to right solve करो, बहुरमाउस तो यही बोलता है, हाँ, unit disease से आप कर सकते हो, what will happen when you select a cell of MS, Excel worksheet and press the F2 key, ठीक है, worksheet में अगर आप किसी cell को हो, और F2 key press कर दिये, तो क्या होगा, the content of the cell will be deleted, नहीं, the background of the color of the cell will change, नहीं, the font color of the content of the cell will change, the cell will be switched to editing mode, यह भी नहीं होगा, editing mode में चला जाएगा, F2 से, F2 से editing mode में चला जाएगा, एक बार सभी लोग session को share कर भाई, कहाँ चले जाते हो, चलो, next question, typing paper उसी दिन होगा, which of the following feature is used to type a very small letter or number just above the line of the text, ठीक है, same चीज पूछ रहा है आप से, same चीज अभी मैंने question कराया था, वही प्रस्ण आप से फिर से पूछ रहा है, क्या होगा इसका answer, super script होगा, क्या होगा, super script, what is the keyword shortcut to cut select the text in ms word, cut करने के लिए क्या होता है, control x use होता है, ठीक है, control x use होता है, cut करने के लिए, which of the following statement is false, कौन सा इसमें से false है, ऐसे question आ रहा है, in ms word, the same paragraph can have both, left as well as right alignment, क्या एक ही paragraph, left और right alignment दोनों हो सकता है, जल्दी से बताओ, बोलना कौन सा इसमें false है, नहीं, दोनों alignment नहीं हो सकता है एक ही paragraph पर, in ms word, paragraph is created by pressing control, enter, control के साथ enter दबाओगे, तो page break होता है, ना की paragraph होता है, क्या हो जाएगा, page break हो जाता है, ठीक है, तो ये भी गलत है, दोनों के दोनों false हैं, बोट first and second false, निदर नौर कहां से आ जाएगा बंदू, बी answer क्यों होगा, वो पूछा false कौन सा है, तो false ये भी है, ये भी है, ऐसे ही गलत करते हो तुम लोग, ऐसे ही गलती करोगे, which of the following view option in ms word, show the content of a document as a bullet points, ठीक है, किसमें बोला है, ms word में, किस वाले layout में, जो आपका document होगा, वो bullet point में show करेगा, draft में, web layout में, outline में, या print layout में, देखो, power point में बैता है, एक outline view होता है न, वहाँ पर भी चीज़े क्या, bullet के form में show करती है, और कोई format नहीं होता, तो वो outline view यहाँ पर भी होता है, जो नीचे ज़र आपके खुले होते हैं, view में जब जाओगे, view में जब जाओगे, तो वहाँ view होता है, print, web, ठीक है, तो वहाँ ऐसे आपका क्या हो, reading view, तो वहाँ पर outline view में जब जाओगे, तो चीज़े आपको किस में दिखती हैं, bullet option में दिखती हैं, आजाओ, 44 number, अगला प्राशन, which of the following does not appear as a part of clipboard, command group under the home menu in a recent version of MS Word, 2016, कौन सा clipboard के अंदर इसमें से नहीं आता है, format, enter, cut, paste, ये सभी आते हैं clipboard में, मैंने आपको दिखाया था, वो 16 ही नहीं, 10 में भी होता है, 7 में भी होता है, so hide का option नहीं होता है, उसमें, so or hide का option नहीं होता है, बहुत बढ़िया, जबर्दास तरीके से आंसर दियो, ये दो को NTA में question का trend ये चल ला है, इस प्रकार से, true and false वाला, NTA में जो question का trend चल ला है, ये ही चल ला है, state whether the following statement are true or false, in MS word, our paragraph can have the right alignment, in MS word, our paragraph cannot have the same hanging position, hanging position भी मैंने आप लोगों को बताया था कि क्या होता है, जल्दी से बताईए, इसका सही answer क्या होगा, हाँ, in MS word, our paragraph can have the right, हाँ, पूरा paragraph right align हो सकता है, एकदम सही है, in MS word, our paragraph cannot have the, नहीं, paragraph hanging alignment, hanging मतलब, एक line आपकी यहां से सुरू हुई है, दूसरी आपकी यहां से होगी, ऐसे होता है, तो वो सभी hanging में नहीं हो सकता है, तो यह गलत होगा, पहला true, दूसरा false हो जाएगा, B answer correct होगा, अगला, which of the following statement is about, MS word table is false, बोलना, which of the following statement about MS word is false, कौन सा false है, two or more consecutive cell, of a column can be merge, merge कर सकते हैं, हाग कर सकते हो, दो को उठाओ, आउसमें माता है, right click करोगे, merge cell हो जाएगा, two or more consecutive cell of row, merge कर सकते हो, column को भी कर सकते हो, row को भी कर सकते हो, alternate cell of a row, और column cannot be merge, alternate cell or, जो column होगा, वो merge नहीं हो सकता, जाहिज सी बात है, एक column यहाँ पर है, और एक छोड़के, दूसरा इसको कैसे merge करोगे, जब select करोगे, तो आपका पूरा select हो जाता है, तो यह चीज आप नहीं कर सकते हो, यह भी सही ही बोला है, the first and last cell of a table can be merge, नहीं, first और last cell भी हम merge नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब select करेंगे, तो पूरा row select हो जाएगा, पूरा column select हो जाएगा, तो D answer false होगा, merge नहीं हो सकता है, अगला 47 नमबर, निमलिकित में से कौन सा MS Excel में, वोक्षीट से इस पर दिखाई देता है, मतलब which of the following appeared, top of the worksheat of MS Excel, अब बताओ, इसमें तो वो गायव हो गया, top of the worksheat in MS Excel, MS Excel में सबसे टॉप पर क्या दिखाई देगा, अभी option change हो गया इसमें, अब इसके हिसाब से बताओ, दोखो status बार नीचे होता है, जहां पर आपके number of seats से दिखाते हैं, यह सब status बार में होता है, horizontal और vertical scroll, जब आपका यह सब menu वाला होता है, तो यहां पर आपका horizontal होता है, और इधर vertical होता है, लेकिन उपर सब menu होता है न, तो उसके उपर formula बार होगा, option के recording क्या जाओगे, D answer सही होगा, A नहीं होगा सुरज, status बार नीचे होता है हमेशा, ध्यान दखना, horizontal और scroll बार जब आपका page होता है, यहां देखो, यहां title बार होता है, यहां menu होता है, command group होता है, ठीक है, उसके बार formula होता है, उसके बार से यहां पर आपके page में, आपका यहां पर scale लगा रहता है, ruler, जो यह scroll बार है, वो यहां होता है, ऐसे ऐसे, तो formula बार होगा इसका answer, अगला प्रस्न, which of the following key is used to select a range of continuous sales, in MS Excel worksheet, ठीक है, continuous आपको अगर sales चूज़ करना है, तो इसमें से कौन सा shortcut key use करोगे, हाँ, बहुत बढ़िया shift से आप continuous कर सकते हो, पूरा का पूरा, save क्या कर सकते हो, select कर सकते हो, ceiling function मैंने पढ़ाया है, बताओ, ceiling function की value क्या होगी बच्चो, ceiling function की value क्या होगी चल्दी से बताओ, 7 होगा, क्यूँ, ceiling में क्या होता है, जो यह दिया है, इसका nearest value, इससे उपर होनी चाहिए, ceiling मतलब, ceiling मतलब च्छत होता न, तो इसकी nearest value, जो इससे उपर हो, जाके देखना, मैंने ceiling function पढ़ाया है, आप लोग हो, पाँच का multiple, जो यह ceiling होता है, इसका कौन सा value multiple होगा, जो इसकी cell, इससे उपर value होगा, repeat कर दे, हाँ, एप में class complete हो गया है, एप में class complete हो गया है आपका, किसी ने answer दिया, पाँच का multiple क्या होगा, जो 7 के, आसपास गिरेगा, 8 7 का multiple है, यह बताओ, 8 जो है आपका, वो 7 का multiple है क्या, ए मतलब 5 का multiple है, नहीं है ना भाई, तब कैसे का सकते हो, ठीक है, यह significance value होती है, 5 का multiple, जो 7 से उपर हो, 5 कम 5, तो कम है, एक वाला multiple, 5 दूनी करोगे, तो 10 हो जाएगा, तो 10 ही आपका, उसका जो 7 के उपर value आ रही है, बाकी तो यह कम है, यह आपका, लेना नहीं क्योंकि, यह भी 5 का multiple नहीं है, यह भी नहीं है, तो answer B आपका होगा, ceiling, अगर यहाँ पर floor होता, अगर floor होता, तो अगर यहाँ पर कोई और value होती, तो उसके नीचे, उसका multiple देखते हैं, floor का मतलब होता है, नीचे, अगला, 50 number और last question आपका, जल्दी से बताओ, इसका सही answer क्या होगा, टाइपिंग और पेपर एक ही दिन होगा, state whether the following statement related to MS Word are true or false, a document file can have both, bullet and number, जाहर सी बात है, page margin in MS Word document can be customized, एकदम, एकदम customize कर सकते हो, ठीक है, margin जो है, आप जब drop down करोगे, तो customize margin आता है, तो आप page की margin को customize भी कर सकते हो, और bullet और number दोलो हो सकता है, तो बोथ true होगा, D answer correct हो जाएगा इसका, तो 50 question आपके हो गएं, पूरे इतना समय तक आप लोग हैं, लेकिन हाँ, तुम लोग लग नहीं राए exam है, इतने admission लियो, लेकिन पढ़ने कोई नहीं आ रहा, ऐसा क्यों है भाई, एक कहावत है, मन के हारे हार है, और मन के जीते जीत, अगर पहले ही हार मान जाओगे, भूमी छोड़के भाग जाओगे, तो already जो लोग हैं, वो तो सरी, maximum बच्चे यही mood बना लिये हैं, कि हम नहीं जाएंगे एक्जाम दे ले, यह अच्छी बात है, आप दो महिने से तैयारी कर रहे हो, तो आप जाओ, लेकिन स्टेटेजिक तरीके से खेल कर आओ, GS नहीं पढ़ोगे, तबी भी 10 questions करके आओगे, guarantee है, लेकिन यह सब पढ़ लोगे, तो 23-25 तक भी हो सकता है, इंगलिस अच्छे से पढ़ो, दो ही चीज़ तो मैं बोल लाओ पढ़ने के लिए, देखो, descriptive के बारे में कुछ का नहीं सकते हैं, थोड़ा clear हो जाए, क्यूंकि 26-27 सबके एडमिन, जो आपका exam CT वाला आया है, आपका mail, उस सम्मे 26-27 लिखा है, लेकिन most of the chance है, कि descriptive आपका बाद हो में होगा, number of candidate जादे हैं, इसलिए दो दिन exam हो रहा है, जेसी ये वाले, याँ यूपी PCL वाले ना, जेसी ये वालों की tapping, उसी दिन होगी, इंगलिस टैपिंग इंकी है, एकदम हाई code की तरह, 50 में 42 से ही बहुत बढ़िया, देखो भाई, computer का एक ही है tips, computer में आप का पढ़ो, Microsoft Office Suite के, जितने भी मैंने आपको, paid class में, MCQ दिया है, सब कर डालो, अभी मैं जितना कराऊंगे, last के 10 दिन, वो सब पर डालो, और मोका मिले, तो जाओ, ASI के लिए question कराया हूँ, देर सारा, उसको भी पर डालो, मैं बता रहा हूँ, कि वहाँ एक भी धर उधर आज़े, तो बताना, इसके question को हम discuss करेंगे, आवाज clear आ रही है, एक बार आप लोग बता दें, ठीके, एक बार सभी लोग बता दें, कि आवाज clear आ रही है, एक बार सभी लोग session को share करिये, जुरदार तरीके से, सब कुछ clear है, audio video तो एक बार share करिये, और बोलिये भोले नात कीज़े, क्यों, सुरद जी, गुड इवनिंग, सुरद जी, शोनी जी, सभी का स्वागत है, वेरी वेरी गुड इवनिंग, PDF जो है, मेरा target था, 100 question, ठीक है, तो 100 question हो जाने दो, PDF मिल जाएगी आपको, सभी का स्वागत है, वेरी वेरी गुड इवनिंग, सभी लोग एक बार session को share करिये, फिर question को हम start करते हैं, सिमरन जी, गुड इवनिंग, आयूस जी, रूचिका जी, दीपक कुमार जी, वेरी वेरी गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है, सभी लोग एक बार session को share करो, बिंदिया जी, गुड इवनिंग, पापा जी आ चुके हैं वही, यहाँ पर, गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है, हाँ तो चलिए, भोले नात का नाम लेते हैं, हर हर महा दे, और question को start करते हैं, 50 question कल हो चुके थे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 51 question आपके screen पर आ चुका है, 51 question जो है आपका, यह सभी MS office से ही question बने रहे हैं, चलिए, MS office से ही question बने हैं, तो इसको एक बार सभी लोग answer comment करिए, क्या इसका सही जबाब होगा, शिवांगी जी, वेरी वेरी गुड इबनिंग, आरून अरेन जी, गुड इबनिंग, कामनी जी, इसका सभी लोग सेशन को सेयर करिए, आसी जी, नॉर्मल, Mr. Nick, B answer दे रहे हैं, हिमानसू जी, गुड इबनिंग, आसी जी, नॉर्मल, बोले हर-हर महादे, चलिए, when you open a new file, क्या बोला है, हाँ, when you open a new file, in the newer version of MS Word, such as Word 2016, the default page margin is set as, तो आपका चाहे new version हो, चाहे old version हो, जो भी आप file open करते हो, MS Word में, तो आपका जो margin होता है, पेज का, वो margin कौन सा होता है, वो normal margin होता है, आप जाके चेक करना, वो कौन सा margin होता है, normal margin होता है, ठीक है, तो answer क्या दोगे, normal दोगे, ठीक है, narrow bar में उपको set कर सकते हो, customize कर सकते हो, page के margin को, तो B answer देने वाले, सभी लोग सही होते हैं, ठीक है, चलो, अगले प्रस्षिल पर बढ़ते हैं, which of the following, appears at the extreme right position, of a walk seat in MS Excel, MS Excel की जो walk seat होती है, ठीक है, MS Excel की जो walk seat होती है, इस walk seat में क्या आप से पूछ रहा है, कि at the extreme position of a, किस extreme, extreme right में, तो right side यह एगा, extreme right position पे क्या होता है, status bar, नहीं यह bottom पे होता है, vertical score bar, horizontal score bar, horizontal जो होता है, वो base, status की थोड़ा सा उपर होता है, menu bar, उपर होता है, यहाँ पर होता है, menu bar, ठीक है, और जो आपका vertical score bar है, ऐसे vertically scroll करने के लिए, up down करने के लिए, यहाँ पे होता है, extreme right में होता है, तो answer क्या दोगे, be correct answer होगा, be correct होगा, vertical score bar होगा, सभी लोग कहां चले गए भाई, एक बर सभी लोग, session को share करो, जुरदार तरीके से, अगला question है, consider a formula, dollar, D dollar 3, plus dollar, C dollar 5, in a sale before, if the sale before is copy, and pasted to F10, F10 वाले sale में, F10 जैसे लिखा रहाता है न, B और 4, B4 का मतलब, B क्या दरसाता है आपको, B आपको दरसाता है, column, column, क्यूंकि, ABCD से लेकर, XFB थद, आपका क्या होता है, column होता है, XFB थद क्या होता है, column होता है, अब उसी के बाद, अगर हम बात करें, तो ऐसे ही ये क्या दरसाता है, ये row दरसाता है, तो वही आपसे पूछ रहा है, कि अगर इस formula को, हम F10 वाले sale में, F10 क्या ये sale address होता है, जो भी ये ऐसे लिखा रहाता है न, B4, इसको क्या बोले जाता है, sale address बोला जाता है, ये भी पूछ सकता है आपसे, ये क्या चीज़े हैं, तो ये sale address होता है, सभी के comments हो रहे हैं, क्या है एकदम बवाल मचाय हो, सभी के comments हो रहे हैं, सभी लोग एक बार share करो, क्लास अपने time पर चालू हुआ, 7 बजे, तो answer क्या होगा इसका, जल्दी से बताओ, F10 में paste करोगे तो, एक बात को ध्यान डखना है, यहाँ पर जो लिखा गया है आपका, ये dollar sign जो होता है, वो value को क्या करता है, fix करने के लिए होता है, row और column को, ये column को fix कर दिया, ये row को fix कर दिया, तो यहाँ पर आपका change नहीं होगा, जब आप F10 में भी paste करोगे, इस चीज़ को, तो आपका formula वही रहेगा, क्योंकि ये absolute cell reference है, क्या है, absolute cell reference होता है, ये पढ़ाया है, absolute, relative, or mixed, ये तीनो cell reference मैंने आपको बताया है, ठीक है, तो इसको ध्यान डखना है, ये पूछ रहा सकता है, absolute cell reference है ये, तो ये change नहीं होगा, हाँ, same as a question होगा, which of the following does not appear, as a part of the paragraph command group, within the whole menu, in a recent version of MS Word, ठीक है, बोला आपसे किसमें, कौन से command group की बात कर रहा है, paragraph command group, जब आपको मैंने पढ़ाया था menu, कि ये देखो, ये menu है, इन menu में अंदर command group होते हैं, और उस command group में command होती है, ठीक है, तो इसमें से कौन सा paragraph के अंदर नहीं आगा, bullet भी paragraph command group में आता है, multi-level list भी आता है, numbering भी आता है, alignment भी आते हैं, लेकिन change case जो होता है, वो font style वाले में आता है, change case जो होता है, वो font style वाले में आता है, तो ये आपका D answer क्या होगा, इसका correct होगा, चलिए, आकाजी सभी C बोल रहा है, C नहीं हो सकता है, numbering होती है, numbering नहीं करते हो, bullet के form में, वही चीज़े वो बोला रहा है, चलो, आज आओ, अगला प्रस्ण ही ये रहा, what will be the result of the following MS Excel formula, इस MS Excel formula का result क्या होगा, जल्दी से बताइए, yes जी, सस्त्रियकाल, PUS जी 1 बता रहा है, इसका answer 1 होगा, बहुत बढ़े हैं, राहूल 1 answer बता रहा है, और किसी का answer, D answer होगा इसका, इसका B होगा, हिमान सुजी B, इसका सही जवाब क्या होगा, प्रगती जी, 1 बता रहे है, रूचिका जी, सताक्षिश इनहा जी, चलिए, सभी लोग बता रहे हैं, 1 होगा, ये factorial 5-4 लिखा है, तो यहाँ पे जो factorial होगा, आपका 1 हो जाएगा, 1 factorial की value 1 ही आएगी, तो B answer आपका correct होगा, बोला है, which of the following keyword, shortcut equivalent to control S, to save an open file in MS Word, MS Word में, save file करने के लिए, और किस method से, control S से तो होता ही है, बाकि और किस method से, आपका control S होगा, save करोगे, जल्दी से बताईए, जल्दी से बताईए, और कैसे आप save करोगे, क्या answer दे रहे हैं सभी, D1 आ रहा है किसी का answer, B answer आ रहा है, और किसी के, शिवांगी जी, D answer दे रही है, देखो simple size में, जो control S काम करेगा, वही आपका shift F12 काम करेगा, shift F12 से भी save as कर सकते हो, save कर सकते हो, फाइल को आप, shift F12 भी आपका वही काम करेगा, ध्यान रखिएगा, अगला प्रशना आपका है, what is the keyboard shortcut, to perform paste operation, in MS Word, paste किसे होता है, control plus V से होता है, यह एकदम repeated question है, control V से होता है, अगला which of the following components, of work seat, display the address of the selected cell, cell address कहां दिखता है आपको, cell address जो होता है, work seat में आपको कहां दिखता है, एक बार जल्दी से बताओ, cell address आपको कहां दिखता है, सबसे बताओ, formula bar में दिखता है, या कहीं और दिखता है, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, चलिए, खुच रही है, यह formula bar में नहीं, formula से पहले, formula bar वाला तो आपको, यहां पर राता है, उससे पहले जो होता है, उसको कहा जाता है, name box, यह जो होता है, उसके बाद यहा formula वाला होता है, वहाँ formula bar start होता है, तो इसको क्या कहा जाता है, name box कहा जाता है क्या कहा जाता है name box कहा जाता है name box में होगा formula वाले में नहीं होता है समझ में आया हम चलो अगले पर आते हैं see answer correct होगा which of the following mouse click can be used to select a paragraph in ms word ms word में कौन से mouse click में पूरा paragraph select हो जागा triple कौन सा left click तीन बार left click करोगे ऐसे जो आपका mouse button होता है इस पर left click करोगे तीन बार तो आपका पूरा paragraph select हो जाएगा ये भी मैंने कल करा रखा था what is the smallest number of row that a table in ms word can be ms word में table की सबसे कम संख्या क्या होगी वो भी किस शिच की पूछा है आप से छोटी पंक्तियों की संख्या क्या होगी row की सबसे कम संख्या क्या होगी सबसे कम रोग क्या हो सकता है सबसे कम रोग क्या हो सकता है जल्दी से बताइए मिनिमम एक हो सकता है ठीक है मिनिमम क्या हो सकता है एक हो सकता है यहां आजाओ ms excel इसका solution क्या होगा इसका solution क्या होगा system मन्द हुए इसका answer बताइए क्या होगा इस वाले का answer बताइए क्या होगा ms excel आपके comment है में नहीं दिख रहे है क्योंकि आगे का हमारा जो यंत रहे वो बंद हो चुका है इसको आप left से right क्योंकि same priority है यहां पर solve करेंगे 84 को solve करोगे तो यहां आजाएगा 4 4 upon 2 करोगे यहां 2 upon 2 है तो यहां से आपका आ जाएगा 2 और यहां से आपका कितना आ जाएगा ठीक है यहां भी दो होगा ना दो चार दुनिया तो डू अपन टू हो जाएगा और यहां पर आ जाएगा और यहां पर वन और यहां पर वन माइनस वन कर दोगे तो जीरो हो जाएगा तो इसी में डिस्टर्ब करने हो जाएगा ठीक चलो तो आंसर क्या होगा इसका जीरो होगा अगले question पर बढ़ते हैं तब तक आपका on हो रहा है when you enter a value in a ms excel cell and paste the enter key what will happen by default अगर आप किसी में value इंटर कर रहे हो cell में और आपने इंटर दबा दिया तो अब आपका क्या होगा जल्दी से बताओ इंटर दबाने के बाद क्या हाँ पहुंच जाओगे इंटर दबाने के बाद आप कहां पहुंच जाओगे इसका answer बताओए क्या होगा देखो इंटर दबाने के बाद option पढ़ लो और answer बताओ बोला है the cursor selected box will move to the upper cell the cursor selection box के पास से will move to the lower cell the cursor selection box will move to the right cell left cell light left को कुछ नहीं जाएगा सीधे इंटर दबाएगे वहां से तो आपका लोवर वाले में चला जाएगा कहां चला जाएगा lower में चला जाएगा दो मिनिट का समय दू तब तक अगले question पर आते हैं which of the following statement is are true in MS word a word can have both lower case and upper case letter हाँ जाहिड सी बात है true है in MS word the first word of a paragraph cannot be made bold ऐसा कहां हो सकता है क्यों नहीं कर सकते हो bold आप जिसको चाहो तिसको bold कर सकते हो यह बोला नहीं कर सकते हैं इसलिए गलत हो जाएगा तो पहला सही है only first आपका क्या है true है आपका इसमें only first आपका क्या हो जाएगा true हो जाएगा चल अब अगले प्रस्ण पर आते हैं comment आपके दिख नहीं रहे इसलिए आपके नाम नहीं ले रहे यह formula जब हम excel में लगाएंगे event 3 plus odd 8 तो उसकी value क्या आएगी अब आए हो अब दिखे हो तुम लोग ते एक बार भोले नात का नाम लो और share करो इसका answer बताईए क्या सही होगा जल्दी से बताओ 11 होगा 11 तेरा आपके answer आ रहे हैं अच्छा event यहाँ पर जो दिया है जब भी यह function लगाओ गे तो event value इसके बाद इसके प्रोक्स event value क्या होगी इससे उपर तो 4 होगी event value 3 से उपर और odd value 8 से उपर कौन से होगी 9 होगी तो plus 9 plus 4 कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा तो 13 answer होगा इसका ठीक है 3 के बाद आपकी event value कौन से होगी और 8 के बाद odd value क्या होगी तो यह होगा सही 13 एकदम बहुत बने अस्सुभं अर्मान शोनी राहूल मिस्टर निक ठीक है सभी के आंसर क्या रहे हैं 13 तेरा आ रहे हैं अगला प्लस consider a formula b2 plus 4 in a cell a1 if cell 1 a1 is copy and pasted to d4 then what will the formula of d4 तो आग जैसा मैंने एक process में बताया था कि यहां कोई भी ऐसा row और column को static करने के लिए नहीं लगा हुआ है कि आप fix कर दो तो b24 लिखा है किसमें a1 cell address में cell address है a1 लिखा है यहां पर b2 अगर मुझे d4 में करना है चीज तो क्या करेंगे देखो यह a से एक बढ़ा है भी तो हम क्या करेंगे d से बढ़ा देंगे e और यहां से चार यहां एक था तो एक बढ़ गया था यहां चार है तो यहां एक बढ़ जाएगा 5 तो e5 plus 4 हो जाए जाएगा option c आपका correct हो जाएगा डी नहीं डी नहीं option c correct हो जाएगा चलो यहां आज़ो नेक्स क्वेश्चन इन MS Excel जूम option एपियर इंदा जूम option कहां होता है एक्सल में जूम option कहां पर होता है नीचे वाले में होता है यहां आपकी सीटे होती है और यहीं पर स्टेटेस ब होता है कि नहीं खोल के देखे हो कि नहीं Excel उकसल जब खोल के देखे होगे तो सब पता चल जाएगा जो आपका जहां स्टेटेस बार सीट देखो यहां पर सीट होता है 1,2,3 और यह आपका ready लिखा राता है यहां पर और यहीं पर आपका क्या होता है जूम वाला यहीं पर view होता है यहीं पर zoom होता है तो maximum zoom आपसे अगर मैं पूछ हूँ excel में maximum zoom कितना होगा excel में maximum zoom कितना होगा status bar जिक्दम 100% सही बोले हो यह होगा नहीं क्योंकि यह उपर होता है यह भी उपर होता है यह आपका horizontal इसके उपर होता है ठीक है तो ये भी नहीं होगा जो ये होता है कि maximum 400% होता है और minimum क्या होता है 10% होता है ठीक है इसमें कौन सा कमांड ग्रूप में दिखता है पर्मेट प्रेंटर एब बुलेट दिखता है बाकी सब किसमें दिखता है आपके क्लिप बोड़े में दिखता है ठीक है C answer इसका correct हो जाएगा अगला है whether the following statement related to MS word are true or false MS word के बारे में कौन सा true or false है In landscape orientation the height of the page is larger than width बोलना अगर landscape है आपका ऐसे है तो बोलना height जो होगी वो आपके width से जादे होगी नहीं आईसा कहा होता है यहाँ पर जो आपकी width height जो होती वो कम होती जादे नहीं होती है In portrait orientation the width of the page अगर portrait की बात किया जाए तो यहाँ पर जो चौड़ाई बोला है और larger than the height नहीं यहाँ पर कम होती है height जादे होती है तो यह भी गलत बोला है तो दोनों के दोनों गलत बोला है तो क्या answer हो जाएगा B option सही हो जाएगा B option सही हो जाएगा एक बर सभी लोग share कर यह बोलिए हर हर महा दे चलो false हाँ दोनों false हो जाएगा अगला है which of the following keyboard shortcut can be used to insert a hyperlink कई बार यह भी प्रस्णाब से examों में पूछा गया है hyperlink insert करने के लिए shortcut की क्या है तो क्या कहोगे control plus k से हम hyperlink link कर सकते हैं hyperlink जिसमें लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं जिस text में लगाओगे उसको hypertext बोला जाता है ठीक के आपका सही answer होगा अगला प्रस्ण while printing ms word एक मुझे और प्रस्ण का रवाग दो gutter margin क्या होता है यह भी कई बार examों में पूछा है gutter margin क्या होता है बताना मुझे while printing ms word document we can set the number of copy to be printed by default you will have copy of the document कितनी copy आऊंगी by default एक दो तीन या आठ क्या होगा अगर print करोगे तो by default कितनी copy आऊंगी चलो extra space for winding बहुत बढ़िया gutter margin extra space for binding page के लिए left side में ठोड़ा जाता है ठीक है बहुत बढ़िया बैतरीन है तुम लोग की knowledge यहाँ पे by default one page होगा एक प्रती जो है आपकी copies जो है वो निकलेगा प्रिंट में जब तक आप उसको set नहीं करोगे कितने चाहिए हमें यहाँ पर 71 number question देखो is a reusable sample file ठीक है एक simple file होती है जैसे बोला जैक डेमो फाइल जिसको कह सकते हो that include a background layout coordinate forms and other design elements that work together to create attractive finish slide so ठीक है यह एक तरह से जो पहले से predefined बना हुआ जिसमें आपका layout भी रहेगा font style भी रहेगा design भी रहेगा तो उसको क्या कहा जाता है watermark कहा जाता है animation कहा जाता है template कहा जाता है या thesis कहा जाता है यह तो dictionary का काम करता है animation हम किसमें लगाते है slide के text में लगाते है transition जो होता है slide to slide लगता है तो यहां आप लोग सही जवाब जो दे रहा है कौन सही जवाब दे रहा है जो C option चूज किया है template जो होता है template एक बना बना format होता है बस उसमें आप कुछ change किये बाकि उसका design उसके text, font, उसके color सब पहले से रहेंगे B वाले एकदम गलत है C answer correct होगा यहां पर C answer correct होगा उसको template काते है which shortcut key used to make a duplicate of a slide किसी slide का duplicate बनाना हो या कोई नई slide add करना हो दोनों का shortcut की मुझे बताओ अगर आपको कोई नई slide add करना हो तो कैसे add करोगे और duplicate बनाना हो slide को तो कैसे करोगे 72 का answer B दे रहे हैं सभी अच्छा control D से duplicate हो जाएगा एकदम सही लेकिन नई slide add करने के लिए क्या होगा वागी स्तिवारी जी बता रहे है control N नहीं control N से नया powerpoint presentation खुल जाएगा यसी गलती के हो जैसे मैंने पूछा था control M से एक slide बना जोडों के और उसमें तो slide जोडने के लिए होता है control N से नयाज खुल जाएगा ना कि आप slide जोड पाओगे सभी लोग ध्यान देना अर्मान जी control D होगा इसका अंसर तू सेट ए fix column width on the tab उसके बाद tab in the group selected your table click auto fit and select fix column width क्या होगा इसमें तू सेट ए fix column width on the tab in the किस group में select your table and click auto fit and select the fix column width इसका सही answer क्या होगा बोला यहाँ पर option design या sell size तू सेट ए fix column width on the किसमें layout में जब सेल के किसी भी layout में जाओगे तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा सेल साइज ग्रूप select your table click auto fit and select the fix column width तो यह सी answer होगा ले आउट में जाओ फिर सेल साइज ग्रूप में जाओ फिर वहाँ पर auto fit कर दोगे तो आपका हो जाएगा c answer इसका correct होगा अगला प्रस्ण है ms power point view date display only text and bullet यह आपको word में भी मैंने बताया था और power point में भी जब आपका slide open करते हो यहाँ slide दिखता है और यहाँ पर आपके slide होता है और यहाँ पर एक आपका outline होता है क्या होता है जब outline पर करोगे तो सिर्फ text और bullet दिखता है तो इसी को क्या कहा जाता है outline view कहा जाता है outline view खाली बोला है title and bullet बोला है आपसे slide कहा से हो जाब एक कली पढ़ाया हूं और आज ही करबर दिखर रहे हो word में यही चीज़ बताया हूं चलो d answer correct होगा 75 नमबर पर आ जाओ what is the correct way to refer a bracket A10 from the seat 1 on seat 3 अगर आपको seat 1 के ठीक है A10 को represent करना है A10 Excel address हो गया किसमें seat 3 में ठीक है आपको अगर जैसे 3 seat होती है seat 1, seat 2, seat 3 तो वही बोला है what is the correct way to refer to a bracket A10 from the seat 1 to seat 3 अगर आपका कोई A10 पे कोई चीज है ठीक है उसको आप refer करना चाहते हो seat 3 में तो वह कैसे refer करोगे कि यहाँ पर कोई क्लिक करें तो seat 3 पे पहुंच जाए ठीक है उसके लिए क्या सही होगा उसके लिए होगा लिखो के cash seat 3 यह marks आपका दोगे और यहाँ पर लिख दोगे A10 तो यह A10 seat 3 से क्या हो जाएगा connect हो जाएगा refer कर दोगे ठीक है इसको answer D आपका सही हो जाएगा connection इससे बनता है आपका अगला प्रशन है आपका which shortcut key is used to find replace in notepad replace हो कुछ भी हो find or find or replace के लिए चाहे word हो चाहे notepad का आपसे पूछ रहा है तो shortcut की हमेशा क्या होगा वही होगा find replace का control H control H से हम क्या करेंगे find and replace दोनों आपको आपर मिल जाएगा हाँ चलो 77 आपका in MS Excel formula which symbol specify the fix column and row row और column को fix करने के लिए कौन सा symbol यूज किया जाता है आपसे ये भी पूछा जाता है formula को शुरू करने के लिए कौन सा symbol यूज किया जाता है तो equal to का sign अगर किसी row और column को fix करने के लिए जो आपका sign होगा वो आपका dollar sign होता है कौन सा होता है B answer एकदम सही जवाब होगा ठीक चलो next प्रस्न आपका in MS Excel which command is used to display only the current date कौन सा command आपको current date के बारे में बताएगा पौने जी खुछ रहो मस्त रहो स्वस्त रहो जबरदस्त रहो एक बार बोलिए सभी लोग हर हर महा देओ और session को share करो जबरदस्त तरीके से बताओ तुरंत का आपका अगर current आपको समय और क्या दिखाना है current date दिखाना है ना used to display only the current date तो वो आपको कौन दिखाता है जल्दी से बताइए गलत बता रहे हो गलत बता रहे हो भाई सब के सब गलत बता रहे हो कोई काराट date होगा formula अला पड़े नहीं हो time होगा कोई now बता रहा है कोई today बता रहा है क्या इसमें होगा सही जबाब बताओ सिर्फ date बताना है now में time और date दोनों आ जाता है और today जब करोगे न तो today में आपका क्या आएगा सिर्फ आज का क्या बोला command use to display only the current date आज का चाहिए तो today यूज करो बाकितों के लिए date और time तो आई है और now में करोगे तो now में date और time दोनों आता है today होगा ना की date होगा चलो in ms word automatically move the text to the next when it reaches the right edge of the screen it is called ms word में जब हम automatically क्या करते हैं move कर देते हैं text को to the next when it reaches right edge of the screen it is called उसको क्या काहेंगे carriage return, text wrapping, inter या text forming जब हम लिखते लिखते जाते हैं तो फिर अगला letter फिर यहां से लिखना start कर देता ना जैसे edge पर पहुंचते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको text wrapping कहा जाता है वो पूरा एकदम wrap करके यहां से फिर अगले से start हो जाते हैं इसी को text wrapping कहते हैं in ms excel macros can be inserted using the क्या कौन से time में macros होता है design में, view में, layout में या developer में बताओ, macros किस में होता है क्या answer दोगे इसका ms excel में macros किस में होता है view tape में होता है एकदम सही जबाब दिये हो किस में होता है view tape में होता है आजाओ अगला in ms word 2010 control shift f1 is used for 2010 में control shift f1 से हम क्या करते है to print a paragraph to exit a word to choose a print command to unlock area इसका सही answer क्या होगा print जल्दी से बताओ क्या होगा इसका control shift f1 control के साथ shift f1 दबाओगे क्या करोगे क्या करोगे control shift f1 में d बता रहे हैं अच्छे अच्छा d होगा a होगा दो को बोला इसमें to print a paragraph किसी अनुछेद को मुद्रित या करने के to exit word to choose print command to unlock area अगर आप control shift f1 दबाओगे d होगा सभी बोलें d होगा to unlock area कौन सा unlock area करने के लिए होता है कुछ a बता रहे हैं कुछ d बता रहे हैं कर दो कर दो कंट्रोल शिफ्ट जो f1 होता है यह आपका प्रिंट का अल्टर्नेट कमांड होता है कंट्रोल पी का ठीक है अल्टर्नेट कमांड क्या होगा कंट्रोल शिफ्ट f1 होगा ठीक है प्रिंट का अल्टर्नेट कमांड होता है एक तरह से बोला जाए चलो दो मिनट रुको ठीक आजाओ उस पर करोगे तो वहां पर आ जाता है आपका एक सर्च वाला इधर जब कंट्रोल शिफ्ट करोगे नहीं यहाँ पर तो यह आपका यह वाला जो पॉरसन यहां पर खुल जाता हो डॉकुमेंट के बारे इम बताने लगता है देखो एक बार करके एक बार करके देखो मुझे भी कुछ लेकिन होता है कंट्रोल शिफ्ट f1 होता है या f2 होता है print के लिए होता है ठीक है देखो प्रिंट हो रहा है कि नहीं जल्दी से बताओ कंट्रोल शिफ्ट एफ वन प्रिंट हो रहा है कि नहीं अच्छ पर जो पर कंट्रोल से प्याद और कूश्क से अच्छछ से में गलबल भलाई आप एफ वन नहीं होना चाहिए इसका हो पर संदेखना पड़ेगा इसको क्योंकि F1 के साथ नहीं हो रहा मैंने भी सिस्टम पे देखा ठीक है या तो यहां पर हाइड जो होगा हाइड वाला होगा कुछ हाइड हो जाएगा इससे कंट्रोल सिफ्ट एफ़न से इसका प्रिंट वाला नहीं होगा इसको एक बार देखेंगे एफ़न नहीं होगा वहाँ पर चाहे उप्षन उसके कॉर्डिंग नहीं होगा इसको देख लेंगे बाद में तु स्प्लिट एट टेबल मतलब जहां से आप स्प्लिट करना साथ लत चाहते हो किस पर टेबल क किस पर टेब करोगे किस पर टेब करोगे क्लिक ओंदा कौन सा टेब टेब वेन धन क्लिक ओंदा जल्दी से बताओ इसमें तो यहाँ पर क्या करोगे जब आपको split करना है table को और split तो करना है तो split तो होगा ही break होगा नहीं तो layout split table होगा page layout नहीं होगा इंसर्ट या split table होगा यहाँ पर क्या करोगे layout करोगे फिर split table करोगे बी answer करेक्ट होगा ठीक है यहाँ पर click on the layout tab and then click on the split table ठीक है C आपका B answer करेक्ट होगा इसका the object on the slide holding the text is card मतलब अब यह बोलना चाहिए था कहाँ पर power point में power point में power point में जो आपका slide होता है इसे लिख दिया slide तो बात बराबर होई जो slide holding जो text आपका hold करता है slide उसको क्या कहा जाता है ठीक है उसको कहा जाता है place holder क्या कहा जाता है place holder कहा जाता है d इसका कैसे दे रहे हो image holder नहीं होगा आपका place holder होगा अगला प्रशन यहां देखो What is the shortcut key to start presentation from current slide in MS PowerPoint current के slide से अगर आपको presentation करना होगा slide सो करना होगा तो कौन सा shortcut कुझी अपनाओगे जल्दी से बताओ कुछ लोगों का B आ रहा है presentation में current slide से अगर करना होगा तो वैसे तो आप क्या करोगे F5 से कर सकते हो slide सो लेकिन आपको किसी current position पर बैठे हो तो वहाँ से shift F5 से करोगे किस से करोगे shift F5 से करोगे अब यह किस का आगया dash is a system of transmitting information between electronics musical instrument यह अलग से आपका है musical instrument digital interchange is a system of transmitting information between electronics musical instrument इसमें से क्या सही होगा देखो यहाँ होगा musical instrument digital interface musical instrument digital interface is a system for transmitting information between electronics and musical instrument ठीक है जो musical instrument digital interface है वो क्या करता है वो आपका information को transmit करता है electronic से musical instrument में जो पियानो आणो टाइप के होते हैं वो सब इसी के डिगरी में आएंगे 86 number question the following step are used to add or border to a paragraph in a document created using MSWord 2010 कौन सा step जो हैं यूज करेंगे to add a border to a paragraph paragraph में border add करने के लिए देखो select the paragraph text that you want to format click on the home tag click the border and setting button border command to add and remove border ठीक है कौन सा option इसमें किस sequence में चलेंगे select the option give the correct sequence of the step बताओ paragraph में अगर border लगाना हो तो कैसे चलेंगे जो भी दिया एकदम सही दिया है क्या बोला है select the paragraph text you want to format जिस भी paragraph को आपको border लगाना उसको select कर लो फिर आप home tab पर जाओ और फिर क्या करो border and setting button border command to add and remove border आपको add और remove वाले पर करना है फिर वो आपका खुलके आ जाएगा border लगा देना तो 1,2,3 आपका जो sequence है वही होगा 1,2,3 जो sequence है वही होगा in not paid which shortcut key used to access the help option help option ऐसे question mark बना रहता है ना किस shortcut की से आप use कर सकते हो help option को help option किस से आता है जल्दी से बता हो F1 से आता है या F2 से आता है help वाला F1 से आता है या F2 से आता है हां तो answer क्या दोगे F1 से आता है help help का जो आता है एक dialogue box खुल के आ जाता है और यहां लिखा रहता है help ठीक है जो भी आपको help ले ना जो color है सेम चीज आपका paste हो तो उसके लिए आपका shortcut की क्या होगा formating के साथ करना है तो shift आ जाता है बस control shift c से copy होगा अब control shift v से वही चीज पेस्ट हो जाएगा बस a option answer हो जाएगा इसका a option answer हो जाएगा the part of chart like legend title data table data label are known chart में जब जाते हो तो बार ग्राफ चार्ड पाई बनाते हो तो उसका आपका data table होता है title होता है ठीक है उसके बास उसका legend होता है यह सभी चीजे होती है वो किसमे होती है उसको क्या कहा जाता है chart figure कहा जाता है chart element कहा जाता है section कहा जाता है या tight बोला जाता है तो वो सब chart के क्या होते है बार गोलो चाहए पाई खोलो वो सब element होते है चो data वाला हो गया चाहए कुछ भी हो गया तो b answer आपका सही होगा क्या लिख रहे है यार भारती जी एक्सेल फिल्ड के नाम की अधिक्तम लंबाई क्या है 16 32 64 128 करेक्टर जल्दी से बताओ एक question पूछें यार भारती जी ने एक्सेल फिल्ड में एक नाम की अधिक्तम लंबाई कितनी हो सकती करेक्टर एक कितना हो सकता है बताओ कोई चलो यहाँ पर आजाओ अच्छा एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे एक्सेल के चलो एक नोने पूछ दिया मुझे याद आ गया वही चीज़ है एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे कैसे पता करोगे इसको जल्दी से बताईए बताईए फिर हम आगे बढ़ते हैं दो सो चपन होंगे दो सो चपन तुम लोग अलग दे रहे हों सर अभी एक्सल खोलो उस पे लगाओ क्या ल, य, य, और ये लगा दो सेल तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि इसकी लेंट कितनी हो सकती है सेल की दो सो चपन वो फाइल का नाम है वो क्या होगा आपका फाइल का नाम होगा चलो 32 सही है ये होगा 32,767 जो होगा ये सही है इतने नंबर आफ करेक्टर इसमें हो सकता है वो बड़ता बड़ता चला जाएगा और जो 255 आप बोल लाए हो ये किसी भी फाइल का नाम आप जो है कितने करेक्टर में लिख सकते हो सेव करने के लिए 255 में लिख सकते हो ठीक है और रही बात जो ये कुछ लोग 16,384 बोल लाए है ये 16,384 क्या है कोई बताएगा मुझे 16,384 क्या है ये MX Excel 2003 कौनसा? तीन में रो की संख्या है क्यों? तो कॉलम की संख्या कितनी होगी? तीन में कॉलम की संख्या कितनी होती है तीन में? 2003 की बात कर रहा हो रो की वैलू या कॉलम की वैलू है? रो की वैलू है या कॉलम की वैलू है? बल्दी बताओ रो इन एक्सल कितना होता है? 2003 में बताओ और 2003 के बात बताओ ये पढ़ाया पेड़ क्लास देखना मेरी पेड़ क्लास देखना ये क्या है? 16384 जो है आपका ये आपका कॉलम है ये साथ कॉलम है आपका और जो रो है दस लाक अर्टालिस अजार पांसो चीएत्तर है देख लेना इस फिगर को दस लाक अर्टालिस अजार पांसो चीएत्तर है और अगर ये 2003 के बार है ये 2007 वाले में है ये चीज 2007 में है और जब 2003 में जाओगे तो 55536 आपका क्या होगा? रो होगा इसमें रोज होगा वो 55536 है और जो कॉलम होगा वो बहुत कम होता है कॉलम कितना होता है? कॉलम कितना होता है? दोसो चप्पन जो कॉलम होता है वो आपका वो दो सो चप्पन होता है 65536 नहीं 65536 रो जो है वो आपका किसमे है वो आपका 2003 वाले में है और उसके बाद आओगे तो 10,44,576 और कॉलम 16,384 और 2003 में कॉलम की संख्या साथ 256 होता है देख लेना हाँ यह याद कर लेना पूच्ता भी है वाट इस दा मैक्स मिनिमम और मैक्सिमम जूम MS वर्ड में मिनिमम और मैक्सिमम जूम क्या होता है 255 होता है 256 होता है एक बर क्लियर करो 255 होता है 256 होता है मुझे तो लग रहा है 256 होता है 256 होता है आप लोग क्या है देख लेना उसको 256 ही होता है यहाँ देखो अगर मैं बात करूँ मिनिमम और मैक्सिमम जूम वर्ड की बात कर रहा है तो वर्ड में 10 और 500 परसेंट होता है और PowerPoint और Excel में 400% होता है तो ये B answer आपका क्या होगा? Correct होगा इसका B answer correct होगा 256 नहीं होता है तो तुम्हीं लोगों में से कुछ लोग बोल लाएं 256 होता है चेक कर लो 256 होता है 256 होता है चेक कर लो तो उसको क्या बोलते हैं बता हो वो feature Microsoft PowerPoint का क्या काल आएगा? जब हम किसी animation जो already exist है किसी में उसको हम copy करके दूसरे object में paste कर दें वो क्या काल आता? animation repeater, animation copier, animation selector या animation painter ये मैंने question भी करा है आप लोगों को कहां चेक की हो? आसीस, कहां चेक की हो? किस पे देखे हो? कि 255 होता है 256 होता है authentic जो होता है 256 होता है Microsoft की site खोल लो Microsoft की site खोल लो वहां देख लो Microsoft की जो site होती है वहां पर आपको देखेगा पूरे version का दिया हुआ है 256 होगा ठीक, animation printer होगा इसका which shortcut key is used to enter the current time and date in a document created using notepad और नही होता किसी की पास 2003 होता देख लो scroll करके यहां आजाओ notepad which shortcut key used to enter the current time and date document created using notepad notepad में current और date और time आपको बताना हो तो किस shortcut की से होगा Microsoft की देखो site में जो भी authentication information लेना खास कर यह सब road, table, column ठीक है कैसे कैसे change होएं 16 तक तो यही है और nis में क्या change हुआ अभी उतना नहीं पता है लेकिन मुझे लग रहा जितना इधर है उतना है उधर भी होगा इसका क्या answer होगा इसमें answer बता which shortcut की is used to enter the current time and date in a document in notepad notepad में आपको अगर current document आपको date or time करना हो तो कौन सा shortcut की अपना होगे or f5 चलो ठीक है तो answer क्या होगा f5 से आप क्या करोगे note which shortcut key is used to enter the current time and date in a document created using notepad ठीक है तो F5 से होगा अगला क्या है when a typing text the right margin is faced to the insertion point will automatically return to the beginning the text this frame is called बोला जब हम type करते हैं text को right margin is faced to insertion point will automatically return to the beginning the text this frame is called drop cat word wrap word art और या clip art वो क्या कल आएगा word wrap कल आएगा जो आपका right side में जो margin छूटता है वो wrapping ही कल आती है तो उसको word wrap ही कहा जाता है art और clip art तो यह नहीं होगा drop cat क्या होता है जब किसी का पहला लेटर बड़ा होता है जैसे ऐसे newspaper में देखे होगे तो उसी को drop cat कहते है तीन होता है by default the meaning of character operator in ms excel इसका क्या meaning होता है operator का इस operator का तो इसका meaning होता है exponential ठीक है exponential यह power होता है अगला है यह प्रस्ट 96 अपर clean में लिखा है तो यह क्या हो जाएगा अपर clean में यहाँ पर यह type करने वाले ने गलत लिख दिया यहाँ यहाँ पर ऐसे होना चाहिए ऐसे था अपर clean में ऐसे होगा तो इसको upper case में बदल देगा किस में बदल देगा अपर case में बदल देगा तो यह clean में हो जाएगा option क्या कहा जाता है पावर पॉइंट में विच आप दा फॉलॉइंग इफेक्ट उड भी यूज़ फॉर डॉटेड अपियरेंस अफ न्यू स्लाइड थ्रो ओल्ड स्लाइड तो जब डॉटेड करके एक आता ना जब एक स्लाइड सो से दूसरे स्लाइड सो में जाते हैं तो वह अजीब साथ डॉटेड डॉटेड करके जब आता डॉटेड अपियरेंस दिखता है ट्रांजिशन दिखता है उसको क्या करते हैं उसको डिजॉल्व करते हैं क्या करते हैं डि मिनिमम आठ मैक्सिमम भागतर बोलोगे 99 the style of drawing horizontal line through each word is card ठीक है हर एक word पर मालने यहां पर मैंने name लिखा और यहां पर एक horizontal line खीच दिया तो इसको क्या काते है इस सीज को क्या कहा जाता है strike throw कहा जाता है the bullet style can be selected from the menu ठीक है the bullet style can be selected from the menu किस menu से करते हो view, edit, insert या format जल्दी से बताओ जो bullet होता है आप कहा वो किस menu से करते हो जो bullet क्या बोला the bullet style can be selected from the menu view, edit, insert या format क्या answer दोगे इसका देखो bullet का आपका home वाले में होता है और कहा होता है और कहां होता है और कहीं होता है the bullet style can be selected from the format menu कहां से format menu से आप क्या करोगे select करोगे format menu से select करोगे आप चलो तो यह 100 question आप के रहे ठीक है इसमें क्या करोगे format menu से आप select करोगे format menu आपको दिखता नहीं है जब आप dialogue box खोलोगे ना format वाला तो उसमें आपको आएगा dialogue box जो होता है font वाला उसमें आपको format menu आता है ठीक आजाओ तो यह आपके 100 question नहीं बाकी कोई दिक्कत कोई समस्या हो कल और भी इससे question करेंगे चुरुआत करते हैं हम लोग यहाँ पर देखिए पहला आपका question आ चुका है आपके screen पर इसका answer comment करिए क्या सही जबाब होगा इसका answer comment करिए क्या जबाब होगा which of the following is not a type of section break section break का कौन सा इट प्रकार नहीं है odd page, next page column या event page section break का कौन सा आपका नहीं है बोला है कौन सा type नहीं है section break का एक पर बता हिए अमिज जी बता रहें भी होगा और भारति जी बता रहें निर्मल जी देखिए सौरप जी भी बता रहें आमिज जी भी बता रहें राहुल्ट जी सब्सक्राइब को नए चलिए देदते हैं सेक्षंट भ्येक जो आपका जहां पेज भ्येक उता उसी हम होता है। event page next page old page होता है break का लेकिन column break नहीं होता है तो C answer आपका क्या हो जाएगा सही जबाब हो जाएगा section break ठीकि जहाँ आपका क्या होगा break page आता है जहाँ पर उसको जब open करोगे तो वही में आपका section break आता है उसी में ही पर लिखा रहता है section break और यहां पर आपके option रहते हैं तो उसको जब देखोगे तो आपको पता चल जाएगा there are two type of page orientation portrait and एक portrait होता है और एक आपको कैसा होता है land escape उसको क्या बोलते है land escape mode कहते हैं तो दो प्रकार के आपके page का orientation होता है सभी लोग एक बार सेहर कर यह बहुत बढ़िया a answer निर्मल जी, सौरब जी, राहुल जी प्रगती जी, अमिज जी सभी लोग a के साथ जा रहे हैं एकदम सही जवाब है तीन नंबर question आपके screen पहे the status bar is display on the Microsoft word window ठीक है status bar कहा होता है टॉप में, लेफ्ट में, बॉटम में या राइट में यह question कराए गया है तो यह बॉटम पे ही होता है जो status bar होता है yes जी सस्त्रियकाल आसीज जी का answer A है भारती जी का B, सोनी जी का C है प्रेम जी का C है, सभी लोग इसमें C के साथ सही जा रहे हैं बोला MS Excel, what is the use of आटो सम फीचर आटो सम फीचर का क्या यूज होता है to get the total sum value of a value in the range of numeric say to get the total count of row to get the total count of say to get the total count of column जल्दी से बताए इसमें क्या सही जवाब होगा इसका सही जवाब क्या होगा to get the total sum value of a value in the range of numerical cell जो भी cell आपका दिया होगा जो भी आप मालो यहाँ पर आपका cell बना है यह ठीक है और यहाँ पर आपने आटो सम लगाया है तो जो भी range का यह सम होगा वो यहाँ पर आपको क्या करेगा वो 100 करेगा तो a answer आपका क्या हो जाएगा सही जवाब हो जाएगा जितने लोग a के साथ जा रहे है सभी लोग एक बार session को share करिए कामनी जी, सिमरन जी, आसीज जी अमित जी, निशु जी a answer होगा d वाले नहीं होंगे column को नहीं count करता है चाहे वो row हो, चाहे column हो जो भी range आप select करोगे उसका आपका answer देगा वाट इस दा following reference type ये कैसा reference है mix reference, absolute, column या relative, कैसा reference है ये बताओ अरे या एक class तो हो रही आप कौन सी class होगी आपकी maximum तो हो चुकी है आपकी अप practice करो ये एकदम absolute है क्योंकि dollar sign, column के बाद भी लगा हुआ है, और row के बाद भी लगा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे two होगा, ठीक है B2 होगा, ये mix हो गया है तो ये absolute होगा, क्या होगा absolute reference होगा absolute reference होगा, ध्यान रखिएगा ठीक है, absolute reference टू या थ्री होगा यहां पर यह आपका छूड गया है यहां बोला है कि आउपट क्या होगा इस एक्सल फार्मूले का आउपट क्या होगा जल्दी से बताइए इसका सही जवाब क्या होगा इपबर सभी लोग सेयर करिए प्रगती जी निर्मल जी अमित जी इसका सही जवा यहां पर नेम में कितने करेक्टर है एक दो तीन चार करेक्टर है ना तो इसका आंसर क्या हो जाएगा जिसने दिया है कैसे होगा एमेस पावर क्योंट प्रेजंटेशन है यू थे और प्रिजंटेशन आप क्या क्या हो ंज़न सब्सार फॉंट नहीं होगा शिमरेंजी यह बोला MS PowerPoint presentation help you through the presentation of caption का presentation करता है wizard, wizard का मतलब होता है जो predefined आपके text होते हैं as a template मान सकते हो wizard में auto content होता है उसी का क्या करता है प्रिजेंट करता है जो आपके wizard बना उसी को करता है b answer सही होगा अगला प्रस्न है MS Word allow to user to type a text directly inside it जो MS Word होता है वो आपका किसमे जो है text को जो है लिखने के लिए आजादी देता है केबल में, print में, callouts में या number only में देखो यहां पे जो option होगा वो callout होगा callout का मतलब ऐसे जो आपका बनता है ना कभी देखे होगे कि यहां पे कोई है और कुछ बोलना चाह रहा है ठीक है तो वो उसको donate करके यह वाले जो आपका symbol बनता है callout बोलते हैं इसको ठीक है इतनी इसमें आप direct text लिख सकते हो तो वही बोला callout में आपका क्या होता है text आप इंटर कर सकते हो callout see answer होगा इसको मैंने आपको उस वाले में भी कराया हुआ है which of the following is not a page margin इसमें से कौन सा page margin नहीं है हाँ जैसे comic में होता है जैसे comic में होता था ऐसे वाला symbol किसी को बुलाने के लिए कुछ कुछ बोलता है तो आप newspaper में देखे होगे तो उसी को बोला जाता है which of the following is not a page margin page margin क्या नहीं है top left right center center का margin नहीं होता है center जो होता है वो margin में नहीं होता है भाई साथ center का top में left में right में margin आपका क्या page है यह और page का margin क्या होगा यह होगा उपर चुटा रहता है इधर चुटा रहता और इधर चुटा रहता यही तो margin होता है आपके चारो साइड में तो center में कोई margin नहीं होता है D answer हो जाएगा आजा अगला question what is the minimum number of row and column in what table can be जो word में आप table बनाते हो इसमें row और column की number of संख्या minimum क्या हो सकता है minimum एक और row भी एक हो सकता है minimum row और column एक एक हो सकता है सोनी जी इसकी PDF आपके paid class में लगा दी गई है ठीक है आपी free class आपको YouTube पे इसकी जो PDF है वो paid वाले बच्चों को मिले कुछ तो हमें difference करना पड़ेगा न our spread seat consist of जो spread seat है आपका वो क्या consist कितने column रहते हैं बताओ 257,254,256,255 जब option में आपका ऐसे है तो समझ लो किसके बारे में पूछ रहा है 2003 के बारे में पूछ रहा है ना कि 2007 से उपर पूछ रहा है ठीक है क्या answer दोगे देखो इसमें extension भी जो 2003 की file होती थी उसमें excel का extension xls होता था लेकिन अब क्या है xlx है ठीक है यह है 2007 के बाद से ठीक तो यहाँ पर 256 अभी कल ही हमने जिकर किया था तो c होगा इसका answer 256 करेट होगा ठीक है यह ध्यान रखिएगा यह 256 होगा आजओ बोला यहाँ पर 12 नमबर is used to expand the first letter of a paragraph into one or more line बताओ एक paragraph को एक से जाधे line में expand करने के लिए इसमें से क्या use किया जाता है table यह तो नहीं हो सकता pareegraaf को जैसे newspaper में देखे से जाधे line में लिखा रहता है ऐसे एक paragraph तो यह तीन line ले लिया नो यह पूरा paragraph जब लिखा रहता थो ठीक है तो डॉप cap के वजह से होता है किसके वजह से होता है drop cap के वजह से होता हैasion एक बार सभी लोग सेयर करो वाई से समको जोरदार तरीके से ऐसे कैसे काम चलेगा Microsoft Excel इस विंडो बेस्ट पैकेज जो Microsoft Excel विंडो बेस्ट पैकेज है क्या होता है Spreadset, Print, Style, City, Appresentation तो इसमें आपके Spreadset होती है ठीक है Answer क्या हो जाएगा? A correct हो जाएगा A आपका एक दम सही है, जब असदर्स्त Microsoft Windows allow user to type a file name up to a character including spaces Spaces को लेकर कितने character तक किसी file का नाम हम रख सकते हैं अभी कली हमने जिक्र किया था कली जिक्र किया था file का नाम कितने character तक हो सकता है maximum Minimum एक और Maximum कितना होगा? Minimum आपका एक हो सकता है और Maximum 255 character हो सकता है 255 character हो सकता है एक answer आपका सही हो जाएगा किसी भी file का जो नाम होगा save करने के लिए वो अगला है the special effect used to introduce slide in a presentation archive किसी कोई भी special effect हम जब slide में डालते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको क्या कहा जाता है जब slide to slide डालोगे किसी टेक्स में नहीं डाल ले हो तो वो कहा लाएगा आपका क्या shortcut की लिए थे हैं कल एक question थाम लोका control shift f1 वो f1 नहीं f12 होगा control shift f12 टाइप राइटर ने गरबर कर दिया था तो यह आपका print के लिए होता है किसके लिए होता है प्रिंट के लिए होता है और जो कुछ लोग का रहे थे control f1 जो होता है न यह आपका hide करने के लिए होता है वहाँ पर excel में रिबन को तो answer इसका क्या होगा control shift p के साथ आपका font का dialogue box खुल जाएगा font का dialogue box control shift p के साथ open हो जाएगा आपका ms1 2013 sort by option is used for जो sort by option होता है वो किसलिए use होता है 2013 में to delete the content of the table नहीं to update the content of the table यह भी नहीं होता अपडेट के लिए नहीं to sort the content of the table to attend the content of the table नहीं to sort the sort वाला जो होता आप table को number से alphabet से sort कर सकते हो इसके लिए होता है sort के लिए होता है sort का मतलब होता है आप increasing order में या decreasing order में कोई data upset कर रहे हो तो इसके लिए sorting वाला जो option होता है वो दिया जाता है आजा बोलना what is the shortcut key show and hide ribbon barring microsoft excel वही आ गया ना microsoft excel में ribbon को hide करने के लिए और show करने के लिए कौन सा shortcut की होगा सी में पढ़ा था ना sorting bubble sort hip sort merge sort क्यों पढ़ाएं की नहीं है सब हाँ तो यहां क्या होगा जल्दी से बताओ यहां control f1 अभी मैं बताया हूं control function से ribbon जो होता है आपका excel में वो hide और show होने लगता है अगला प्रस्न देखो यहां पर क्या होगा what में अगली वैलू और क्या होगी इससे अगली वैलू और क्या होगी जल्दी से बताओ 45 के बाद 46 और नहीं होता है 47 और होगा क्या होगा 47 और होगा 347 होगा नहीं false क्यों आएगा false क्यों आएगी वैलू नहीं point में तो इससे थोड़ी मतलब की false आएगा बोला which of the following is a correct formula to check whether the value is cell A1 is event और odd whether the next display the according to if mod is close to event पे क्या होगी दो सो चिया तीन सो चियालेस जल्दी से बताओ इसको लो हट गए इसका क्या होगा which of the following is a correct formula to check whether the value is cell A1 is event or odd and whether the next is display according to बता कौन सा होगा if mod A1 is 2 is close to 0 odd या event यह तो नहीं होगा ना अगर 2 equal to 0 होगा अगर इसकी value 2 से divide करने पर 0 आ जाएगा तो वो अगर थोड़ी होगा यह formula तो गलत हो गया अगर 0 होता है तो इवेंट प्रिंट करेगा नहीं जीन होता है तो और प्रिंट करेगा ठीक है देखो थोड़ा मुला कर लो तो यह B वाला option सही होगा अगर mod A1 की value 0 होती है तो event otherwise odd यह formula गलत है क्योंकि 0 होगया तो पहले true क्योंकि यह true condition होती है तो यह true होगा यह false condition होगा तो अगर यह condition true होई तो true वाला value निकालेगा तो 0 तभी होगा ना जब even होगा तब यह print होना चा हुआ हां करके देख लो भया नहीं भी स्वास है हमारे परता पावर पॉइंट विंडो विद आउट तो यू सीचिंग फुल स्क्रीन मैंक्रोफ पावर पॉइंट वाजर सोला एलाओ यू तो प्ले आश्लाइड जल्दी से बताओ पावर पॉइंड विंडो विदाओ तो यू स्वीचिंग फुल स्क्रीन इन मैक्रोफ पावर पॉइंट वाजर सोला एलाओ तो प्ले एश्लाइड विंडो विदाओ तो यू सीचिंग फुल स्क्रीन इन मैक्रोफ पावर पॉइंट विंडो विदाओ तो यू स्वीचिंग फुल स्क्रीन इन मैक्रोफ पॉइंट 2016 allow you to play slide show तो क्या हो जाएगा कौन सा reading view without reading view to you switching the full screen बिना reading view पे जाए हम slide show नहीं कर सकते हैं तो यह आपका option A हो जाएगा A हो जाएगा ठीक है बिना उसके slide show की सुविधा कौन देता है यहीं देता out of the following graphic list limit MS Word 2016 process range of the process diagram to more complex graph organization diagram such as when diagram यह किस में होता है जैसे क्या हो गया मैंने कहा कि आपको और भी complex diagram हो गया when diagram हो गया कुछ आपके hierarchical type के हो गया entry type वो किस में होता है 3D model में set में smart art में या uations में हाँ smart art में होता है when diagram किस में होता है smart art में होता है एकदम सही जवाब smart art में होता है यह जितने भी चीज़े होती है what is one thing that all formula in MS Excel have in common क्या इस में से एक चीज़ होता है MS Excel के formula में common they all give the text in the result नहीं they all give integer in the result नहीं they all start with an at the rate sign नहीं they all start with equal sign यह आपका सम में common होता है कि जितने भी formula होंगे वो किस से start होगा equal to sign से होगा लगरा आप लोग को अब exam देना नहीं है इसलिए पहले जिन class में अच्छे खासे लोग थे लेकिन अब आप लोग के जो पढ़ने का मन है वो हट रहा है तो अगर आपके पढ़ने का मन हट जाएगा तो हम भी हट जाएगे आपके पीछे से महनत करने में तो ऐसा ना करो आपके लिए इतनी महनत की जाती है कि questions को ढूड़ा जाता है previous year फिर आपको कराया जाता है तो फिर क्यों एडमीशन लेते हो तुम लोग courses में दा प्लेस इन MS Excel देट डिस्पले दा कंटेंट अफ दा करेंट सेल अलोंग विद दा कंटेंट अफ सेम सेल इस काल बोला है कि MS Excel का वो अस्थान जो वर्तमान सेल के विशेवस्थू को उसी प्रकार प्रदर्सित करता है एक तरह से बताओ किसमें देट प्लेस ऑफ MS Excel देट डिस्पले दा कंटेंट अफ दा करेंट सेल अलोंग विद दा कंटेंट अफ दा सेम सेल इस काल दा उसको क्या कहा जाएगा जोगे फ़ार्मूला बार में जाओगी तो जो सेल का एड्रेस रहा抗ा वही सीज फार्मूला में भी दिखाता है तो वह अंतरहोग होगा फ़ोcular बार इंदा रन कमान डायलोग बॉस्ट रन कमान जब आप विंडाल साथ विंडो बटन के साथ क्या दबातए और दबाते हो तो ऐसे कमांड कुल के आता विंडो ठीक है रन कमांड अब इसमें आप क्या लिखोगे कि आपका Microsoft Word खुल जाए तो इसमें लिखोगे Win Word क्या लिखोगे Win Word यहाँ पर Win Word भी लिख दोगे तभी खुल जाएगा यह Win Word.exe भी लिख दोगे तभी भी खुल जाएगा चीक है? Answer आपका B correct होगा 26 नंबर प्रशना आप आजएगे प्रगती जी निक जी आसी जी अच्छा इसका अंसर बताओ Which of the following is a correct way to represent a cell C1 So that both the column and the row are absolute बताओ C1 को कैसे किया जाए कि row और column absolute हो इसमें से बताओ कौन सा सही होगा Absolute बनाने के लिए इसमें से कौन सा सही होगा देखो अगर आपको column को absolute बनाना है तो ये column होगा इसके आगे dollar लगा दो row को लग बनाना है तो row के आगे dollar लगा दो तो ये sign जहां होगा वही absolute होगा ये d answer correct होगा d answer correct होगा So the shortcut key to enter auto sum function auto sum function 2000 मलब excel में लगाने के लिए क्या shortcut key है हाँ dollar आगे होगा auto sum लगाने के लिए कौन सा shortcut key है auto sum हाँ एकदम सही जब आप कौन दिया है एक बड़ देख लें I use the art plus equal to से auto sum formula लग जाता है ये आपका c answer सही होगा 28 number question आजाओ to underline only word in a sentence leaving space between the word you can press मतलब जान लो जैसे ये लिखा हुआ Microsoft word तो इसको underline करें इसको underline करें इसको underline करें इस पेस को छोड़कर जो word है उसको underline करने के लिए कौन सा shortcut की use करेंगे ये पढ़ाया है मैंने class में आप सभी को जल्दी से बताओ क्या होगा हाँ सभी लोग you को देखे नहीं तो you का मतलब underline होता है और मैंने ये ही बताया था class अच्छे से देखना है कि mcq भी जो कराया हूँगा उसमें भी ये question मैं कराया हूँ सब के सब d के साथ जा रहे है लेकिन सिमरन ने अपना answer बदल दिया c के साथ जा रही है d पग जी b के साथ जा रहे है भारती जी c तो c वाले सही है control shift w होगा u के साथ मत जाओ control u से underline होता है लेकिन वो पूरा underline होता है आ जाओ control shift u नहीं होगा control shift w होगा करके देखो ठीक है control u से underline होता है आ जाओ in MS Word 2010 which tape consists of the option of changing background color of a page page का background color करने के लिए किस option में जाओगे बताओ इसमें क्या सही answer होगा बहुत बढ़िया page layout में जाओगे तो वही पर page layout के बाद आपका क्या होता है एक command group होता है कौन सा होता है page layout में जहां आपका page का color दिया होता है page background command group होता है उसी में page color होता है उसी में आपका ऐसे page बना होता है और ऐसे आपकी बाल्टी है से लटकी राती है ठीक है तो वही पेज कलर होता है यह द्यां रखना कि चलो अगले कुश्चन पर आते हैं इसका बता हो अब फाइल विद्दा file extension is a word open in xml macro enabled document file macro enabled document file का extension क्या होता है जो macro होता ना recording वाली फाइल उसका extension बोला अगर enable हो तो उसका document file क्या होगा । जल्दि से बताईए अ क्या होगा locks."delocm이ंb गुकिमेंट जो करसे है । उसको सुरुवाज से करने के लिए या move the cursor to the beginning of line या paragraph of line या all of the above control plus home से क्या होगा चलो ए आंसर दे रग्जम सही move the cursor to the beginning of the document होगा ए आंसर आपका सही होगा इसका इससे क्या होता है इससे क्या हो जाएगा यह भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था और question भी कराया है भी एकदम सही super script लगेगा क्या लगेगा मालो x की power square लिखना है तो super script लगे लगा to update the formula in a table प्रेस कोई भी formula अपडेट करना है टेबल में तो क्या प्रेस करोगे कहां design टेब में है option कहां है वहां पे design है option के साथ जाओ ना भाई कहां गया एक ही चीज़ लगा के बैठे हो यहां design टेब कहां है बताओ कहां design है option में जो क्या wrong information दे रहा हूं यह बताओ जाओ 2010 खोल के देखो 2010 खोले एक बार यह option में क्या दिख रहा है तुम्हें design दिख रहा है साथ साथ page layout में जाओगे theme होता है page setup होता है और page ground होता है जादे चलाक ना बना करो जैसा option हो ऐसा किया करो फिर जाब बहुत जादे ग्यानी हो तो आते हूं क्यों class में एच के भक्ति शागर जी क्या है बताई क्या रॉंग information है बताओ बताओ क्या है क्या जानते हो कोई यहां पर टीजे चीजे मेंसन किया गया है कि कौन से वर्जन से पूछा गया है दिमाग घांच चरने गई है तुमारा आता जाता कुछ नहीं है बस कहदो करने के लिए जाना ऐसे करना वहां पर फिर examiner तुम्हें बताएगा अच्छे से मिलेगा number चलो इनको लगता है कभी वर्ड खोल के देखे नहीं होंगे एमस वर्ड कैसा दिखता है लेटेस्ट बर्जन की बात करें वहांना बर्जन लिखा मैं कुछ लिखा आप्शन के अकॉर्डिंग आंसर दोगे कि अपने अकॉर्डिंग आंसर दोगे आजाओ एक एक टाइम से मैं कुछ खूच के लाता हूँ कि आपको एक्स्प्लेंट ना करना पड़े कहां कहां से कुछ बन सकता है तो अब बेट एक फर्मूला इने टेबल प्रेस दा कौन से बड़ेनाम प्रेस करेंगे F9 कीज के हम अप फर्मूला टेब पर दबाएंगे तो हम फर्मूला को क्या करेंगे बोला अपडेट या फर्मूला अटेबल प्रेस दा F9 किसी भी टेबल में हमें अपडेट करना होगा फर्मूला को आच्छा फर्मूला ऐसा नहीं है कि आप एक्सल में ही लगा सकते हो आप वर्ड के टेबल में भी फर्मूला लगा सकते हो लेकिन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है क्या गलत है भाई साब तनी हमें भी बता दो क्या गलत है क्या गलत है तुम जाओ एक बार देखके आओ अगर गलत प्रूफ कर दो तो बताओ जाओ देखके आओ एक बार और यह आया हुआ कोश्चन है यह भी बता दे रहा हूँ काँ आया हुआ है देली पुलिस कॉंस्टेबल दस कोश्चन आता है एससी के द्वारा वो कोश्चन है और जाओ आंसर की तुम्हें मिल जाओ अगर मुफट में तो ले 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 ना उनसे नेक्स कुश्चन दफोलोईंग टूल बार डिस्प्ले इंद वर्ड एप्लिकेशन विंडो बाई डिफॉर्ट वही तो बोलना हूँ कुछ लोग बिना देखें आ जाते हैं तीर मारने उनको और कुछ नहीं होता है दो फॉलोईंग टूल बार डिस्प्ले इंद वर्ड एप्लिकेशन विंडो बाई डिफॉर्ट इसमें से कौन सा टूल्बार डिस्प्ले करता वर्ड में अप्लिकेशन के बाई-डिफॉर्ट form टूल बार, formatting टूल बार, drawing टूल बार और अब देखो कुछ चीज़े हैं आपर 2003 case अपेक्ष में पूछता है अभी आपको अगर मैं बता हूँ तो यहां से कोई भी आपका जो टूल बार होगा जो भी देख रहे हैं form टूल बार, drawing टूल बार अभी के version में आप नहीं पाओगे ठीक है अभी के version में आप नहीं पाओगे यह question old version से है क्यों है, क्योंकि अगर आपको option पता रहेगा कि आज के समय में कोई भी window में आपको by default यहां से नहीं दिखता है application window by default नहीं दिखता है यह 2003 में दिखता था किसमें? 2003 में जब जाओगे तो उसमें आपको formatting toolbar दिखता है वहाँ पे tools option भी होता था 2003 में जब जाओगे न, tools option भी होता था word 2003 में by default आपको जो बार दिखता है formatting toolbar एक होता था ठीक है और उसमें tools option भी होता था जो 2007 के बाद चीज़े हट गए तो 2003 का version होगा जो 2003 का version जिसके पास होगा वह देख लेगा भी आंसर होगा यह option भी 2003 के सापेक्ष में सेट किया गया इसलिए 2007 के कोई भी option नहीं है मतलब 2007 के बाद जो भी आपके बार है टैप बार उसका कोई भी option यह नहीं दिया गया है कम chances हैं पूछने का बस the fourth type of mail merger main document are चार प्रकार के mail merger होते हैं जो mail merger होता है आपका कहा होता है यह पहले बताओ किसमें होता है mail merger mailing होता है page layout के बाद जाओगे reference होगा reference के बाद mailing होगा mailing में जब जाओगे तो वहाँ पे आपका merger होता है merger mail merger मतलब आप mail बना के mail merger का काम होता ही है जैसे क्या होता है एक ही document है suppose करो आपको किसी को आप पहले से बनाए हो excel में तो उसको आप क्या कर सकते हो upload कर सकते हो उसमें ठीक है तो उसमें आपका नाम content number address उसके थ्रू क्या रहेगा by default जितने भी आपके यह template बनाए रहोगे अपने यहाँ चेंज हो जाएगा जिसका जिसका नाम रहेगा phone number address अपने आप चेंज होता रहेगा उसका एक format होता है ठीक है तो यह किस किस form में होता है लेटर के form में भी होता है envelope के form में mailing label and catalog के form में होता है यह चार चीजे होती है डी answer इसका correct होगा डी answer correct होगा ठीक है और उसके बाद से आप outlook के through इसको mail कर सकते हो इसका जो mailing होता है वो outlook से connect होता है आप उसके through mail कर सकते हो यह mail merger यह आपका देखो क्या है कि यह आपका word का सवाल है we can insert a maximum number of column in ms word ms word में कितने column हो सकते हैं column मतलब आपके table में column table में कितने column हो सकते है maximum maximum कितने column हो सकते हैं 63 अगला है which of the following is not of the merge process इसमें से कौन सा merge process नहीं है जल्दी से प्रिव्यू दा मर्ज रिजल्ट फॉर्मेट में डॉकुमेंट एडिक डाटा सोर्स आइटेंटिफाई दा में डॉकुमेंट देखो यहां पर जो बोला प्रिव्यू दा मर्ज रिजल्ट है मर्ज रिजल्ट जो आएगा आप जब मर्जिंग करोगे मेल मर्जी तो उसको प्रिव्यू देख सकते होगी क्या क्या है किसका लेटर कैसे कैसे है कैसे अड्रेस चेंज हुआ जैसे मैंने बताया एक फॉर्मेट आप बनाओगे लेटर का आप इनिविटेशन कार्ड का कि यहां नेम लिख दोगे छोड़ दोगे ऐड्रेस लिख के छोड़ दोगे ठीक है तो मुबाइल नंबर लिख के छोड़ दोगे बाकी आप पूरा लिख दो जो भी इनिविटे फॉर्मट को सिंसे इनिविटे इनिविटेशन कार आप देख सकते हो ठीक है तो यह सकता है Introduction को अभामेट को हम फॉर्मेट नहीं लों कर सकते हैं डिज़ घृच और संथ कर सकते हैं देता हैं अ कर सकते हैं कि आवाज बूज रही है अभी देखो ठीक है तो भी आंसर आपका यह नहीं हो सकता है जो होता है कि बहुता है clearly in French जो होता है मसवर्ड में किसले यूज कही आया था सपेलिंग सेजेसं के लिए सिनोम्र कीया या एंटोनियम्स वर्ड के लिए ट्रांसलेड की आर्न थिज्ट तो यह जो दिग्सनली होता है इसमें synonyms और antonyms का word होता है क्या होता है आपके विलोम या परिवाची जो होता है वो चीजे इसमें होती है B होगा translate के लिए नहीं use होता है MS word for what does ruler ruler मतलब जो उपर ruler आता है ruler एक आपका यहाँ पे ruler होता है यह suppose करो यह आपके उपर के tag हो गया यह ribbon हो गया और यहीं पे आपका ruler आता है यह ruler आता है और एक ruler आता है horizontal और vertical ruler होते है तो वहीं बोला है कि यह ruler जो होता है वो किसलिए होता है to set a tab, to set a indent, to change page margin all of the above देखो tab को भी आप set कर सकते है tab की space कहा हो तो ऐसे इसको margin से indent भी set कर सकते हो indent मतलब left या right बात होता है page के margin को भी ruler से set कर सकते हो सब कुछ कर सकते हो all of the above कर सकते हो d answer इसका सही होगा चालिस नमबर प्रस which menu in MS word can be used change character size and type face यह भी आपको नहीं मिलेगा यह भी आपके जो हैंगे को view, tools, format, data यह जितना भी है आपका यह आपका 2007 का नहीं है यह 2003 से जो पिछले version है उनका menu दिया हुआ है क्यूंकि अभी के menu में सिर्फ आपको view मिलेगा बाकी और नहीं मिलेगा tools भी नहीं मिलेगा अभी के menu में जाओगे तो आपको tools भी नहीं मिलेगा हाँ उसके बाद excel में जब जाओगे excel में जाओगे तो आपको data तो मिल जाता है लेकिन format और tools नहीं मिलेगा excel में जाओगे तो data तो मिल जाता लेकिन format और tools नहीं मिलता है कान फटे जा रहे हैं अब आज कम कर लो आसुतोस तो यहां पर क्या हो जाएगा विच मैंनो इनमेस वर्ड केन बी यूजड वर्ड की बात किया है तो वर्ड में ना डेटा अभी हमें देखने को मिलता है ना टूल्स ना फॉर्मेट से व्यू देखने मिलता है तो 2003 में जो हमारा था वो आपको क्या मिलेगी साव मिलता था जहांपर आपका क्या है चेंज करेक्टर साइज के और उसके फेस को हम चेंज करते थे किसमें फॉर्मेट में जाके format में जाके ठीक है format में जाके हम size जो अभी हम लोग home में करते हैं text की size उसको what is the extension of file in MS Word 1907 से लेकर 2003 तक कौन से extension होता था 2003 तक document का extension DOC होता है क्या होता है DOC और .docx जो होता है वो किसका होता है वो आपका 2007 के बाद से होता है 2007 के बाद जितने वर्जन आए और अगर आप कहें DOC क्या होता है तो macros macros enable होता है अगर इनेबल है आपके file में और save कर रहे हो तो यह हो जाएगा तो अभी answer क्या हो जाएगा DOC हो जाएगा ठीक अगला प्रस्न why header and footer use in MS Word क्यों header footer MS Word में use करते हैं to enhance the overall appearance of the document document के appear को enhance करने के लिए to mark the starting of the page to make a large document more readable to allow a page header and footer to appear on a document when it is printed किसलिए header footer हम लोग इस्तमाल करते हैं बताओ यहां देखो to allow a page headers and footers to appear on the document when it is printed भाई हम header footer इसलिए तो लगाते हैं कि जब भी हम print कराएं तो header footer है जब मालो किताब है किताब में header और footer लगा रहता है footer में आपकी information दी रहती है यहां पर page number होता है header में आपका topic नाम दिया रहता है फिर बीच में content होता है तो वो उस purpose से लिए लिए रहाए गाता है कि यह print हो ऐसा हो कि नहीं प्रिंट ही ना हो ठीक है तो D answer इसका सटीक होगा In MS Word shortcut की shift or delete is used to delete the selected item permanently without placing the item in the recycle bin या copy the selected item rename the selected item नहीं नहीं यह होगा create a shortcut to the selected item यह भी नहीं होगा यह क्या होता है shift or delete जब दबाओगे आप तो permanently बिना recycle bin में जाए कोई चीड डिलीट हो जाती है ठीक है answer A आपका सही जबाब होगा 44 नंबर प्रस्ण आपके screen पर है बोला what is the default number of line देखो आज word सबसे ज़्यादे word के question है word के पूरी तरह आपको maximum question में करा दिया इसके बाद वाले में excel जादे रहेगा ठीक है in the default number of line the drop और drop cap ठीक है इसमें बोला है कि जो number of line होती है जैसे drop cap जब हम लगाते है तो by default कितना number कितनी line लेता है लेटर वो ही भी लेटर by default कितनी line लेता है वो आपसे पूछ रहा है तो by default 3 line लेता है अब maximum इसका कितना होता है maximum आपके 10 line होती है drop cap में जब जाके देखोगे वहाँ पे और drop cap कहां होता है बताओगे कोई जो drop cap है आपका वो कहां होता है जल्दी से बताओ कोई drop cap कहां होता है जब आप insert में जाओगे और text command group में जाओगे जो header footer के बगल में text command group होता है उसमें आपका word art के बगल में जहां word art रहता है न ऐसे उसी के बगल में ऐसे drop cap लगा रहता है जब उसको आप उस पर click करोगे drop cap पर drop down करोगे तो वहाँ none drop paid margin आता है और जब drop cap option पर click करोगे तो वहाँ पर आपका आता है line to drop distance from text ठीक है text का distance कितना होगा minimum एक रहेगा और maximum 10 हो जाता है line ठीक तो यह ध्यान रखेगा यहाँ पर answer by default 3 होगा इसका सही अब 45 नमबर प्रशने का answer दीजिए अब bookmark is an item or location in a document that you identify name for future reference which of the following task is accomplished by using bookmark bookmark करने पर हम कौन सा काम कर सकते मताओ to mark the ending of a page of a document to quickly jump to a specified location in the document to add hyperlink इने web page none of the disk अगर आप किसी चीज को bookmark किये हो कहीं जाकर तो आप क्या करोगे जो भी bookmark किये हो document में उसी पर direct jump हो जाओ है ठीक है bookmark का मतलब आप उस चीज पर उस text पर direct पहुँच जाओगे to quickly jump to a specific location in the document जिसको भी bookmark किये हो page को किये हो किसी text को किये हो तो वहाँ आप पहुच जाओगे B answer एकदम सही होगा 46 number प्रस what is the maximum number of line you can set for a drop cap maximum number कितना कर सकते हो अभी हमने बात किया 10 हो सकता है maximum जो drop cap में line जो होगी वो maximum 10 हो सकता है how can you insert a sound file in your word document word document में अगर sound file insert करना हो तो किस process से insert करोगे जल्दी से बताओ word file में अगर sound आपको insert करना हो तो किस से करोगे बताओ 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 क्या होगा फां इनसर्ट sound मेंनू उप्शन फां इनसर्ड फाइल में अप्शन फां इनसर्ट मीनू अप्शन फांट अब जेक्ट मीनू अप्शन टेक है या none of these क्या होगा इसमें से answer बहुत बढ़ा object menu option ये text वाले command group में होता है from insert object menu option से आप कर सकते हो sound file को बोलां macros क्या होता है small program create in MS Word to automate a repetitive task by using VVA visual basic जो है array होते हैं उससे small added on a program data install after word if you needed them programming language that you can use the customized MS ये नहीं होता है large tools in word such as mail merger नहीं क्या होता है ये कोई भी आप repetitive task कर रहे हो उसको क्या करता है as a recording का काम करता है उसको record कर लिए जहां जहां यूज पड़ा वो shortcut की बना है उसको paste करते चले गए तो ये small program होता है जो create किया जाता है MS word में जो क्या करता है repetitive task को handle करता है a answer correct हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका answer a correct हो जाएगा 49 template store template जो होता है store किया रहता है store करता है अगराफिक्स टेक्स टैल मेक्रोज कस्टमाइज वर्ड कमांड सेटिंग auto text entries आ जाओ ये क्या हो जागा all of the above हो जाएगा क्या हो जाएगा graphics भी होता है kस्टमाइज वर्ड भी होते है आप वर्ड को kस्टमाइज कर सकते हो template में ऐसा नहीं जो बना है उसको बना ही रहेगा उसको अपने इसाब से चेंज भी कर सकते हो आटो टेक्स इंट्रीज भी होती है उसमें ठीक है तो यह सब ही होता है आपके टेंप्लेट में पचास नंबर कोशन वाट डू यू मीन बाई वर्टिकल सेपरेशन विट्विन कॉलम वर्टिकल सेपरेशन जो होता है कॉलम के बीच में उसको क्या कहते है और इस पेज को अगर दो कॉलम में किया जाए तो यहां पर आपको इस पेज दिखता है यहां से यहीं तब तो आते हो यह स्पेस आपको इधर कॉलम में भी होता है तो उसको क्या कहा जाता है गटर मार्जीन आपके सिर्फ उसके लिए होता है printing जो आपका छोड़ा जाता है उसके लिए देखो जब column में जाते हैं जितना भी column करोगे तो ये जो space होता है ये भी margin ही कहलाता है ये भी क्या कहलाता है margin ही कहलाता है C answer होगा C answer होगा margin कहलाएगा ठीक है तो ये 50 प्रस्ण हुए अभी तक हम MS Word के maximum प्रस्ण आपको करा दिये है अब इससे जावे हमें नहीं रखता है कि आपको exam में मिलेगा ठीक है लेकिन last time एक और चीज़े मैं बोलके जा रहा हूँ आप लोग 2010 के जिसके पास 2007 के बाद जो भी word होगा उसके सभी menu bar को देख लेना एक बार open करके कि हर menu bar में कितने command group हैं क्या है कितने command group हैं कितने command group हैं और उस command group में कितने command हैं ये जरूर आप लोग देख लेना ये बहुत ही जरूरी है हो सकता है कुछ image से ही photo खीच के दे दे जैसे computer operator में word art word art होता है न ऐसे ये बना रहता है उसी का photo खीच के दे दिया था कि ये क्या होता है मालो आपसे एक photo खीच के ऐसे पूछ दे कि ये किस चीच का symbol है सपोस्करों ऐसे खीच के दे ये पूछे ये किस चीच का symbol है तो आप क्या कहोगे ये equation का है ऐसे करके दे दे तो यह किस रिच के लिए यूज होता है word में तो यह symbol के लिए यूज होता है तो यह at least visualize जब चीजे रहेंगी तो आप आसानी से प्रशन कर सकते हो तो visualization बहुत जरूरी है आपको word करने में ठीक है तो इन सबी को इस बात को मैंने जो बोला कि menu option खोल लेना उसके हर command group को अच्छे से देख लेना किसमें क्या क्या चीजे है ठीक है बाकी Monday कल भी class लेंगे तो कल हो सकता है हम लोग Excel को पढ़ाएंगे Excel की जितने question होगा वो जादे से जादे मैं कराऊंगा अभी तब mix ही करा रहा था लेकिन आप जो है थोड़ा-थोड़ा सभी के करा रहा हूँ जो बचे हुए question है ठीक है कुछ previous year है और कुछ बचे हुए question है इसमें चलिए लेकिन हाँ थोड़ी आप लोग share करो संक्या बल को बढ़ाओ ऐसे कैसे काम चलेगा बताओ अगर यही speed रहेगी कि आप लोग को पढ़ना नहीं है exam भाई आपके सर पे है और उसके बाद भी चलो जिसका UPPCL का एक महीने बाद भी है लेकिन है तो practice नहीं करोगे तो क्या ही एक महीना कोई time नहीं होता है भाई साब ठीक है और जो JCO वाले पहले हार मान के बैठ गए हो कि नहीं पढ़ेंगे exam में इतना जल्दी हो गया तो वही बात है कहा जा सकता है क्या कहा जा सकता है उसको कि पहले ही अगर आप हार मान गए हो तो मन के हारे हार है और मन के जीते जीत वही वाली बात है अगर मन से यहार मान गयो तो भाईया पहले यहार मान जाओगे चलिए तो एक बार ये काम जरूर कर लेना आपके पास लेपटॉप है तो ये चीज जरूर करना क्योंकि विजुलाइजेशन से question आज काल बनने लगे हैं नए trend में देखने को मिलते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं question को देखो यह रहा है पहला question आपके screen पर आ गया है इसका answer बटाई वाट इस दडिफॉल्ट लेफ्ट मार्जिन इन वर्ड सिर्फ ऑफिस से कितना करोगे मैक्सिमम हो गया भाई डेर्ष दोसो question हो जाएगा वाट इस दडिफॉल्ट लेफ्ट मार्जिन इन वर्ड दोहजार तीन डॉकुमेंट जो मार्जिन आप खोलोगे न पेज का तो यहां आपसे दोहजार तीन का पूछा है तो मैंने आपसे बता है 2007 के बाद आपको सवी वर्जन में common मिलेगा लेकिन 2003 संतानवे से लेकर 2003 तक जो है इसमें आपके सेम फीचर थे 2007 से लेकर 2019 तक की बात करें तो maximum फीचर इसमें सेम है पहला अंसर होगा 1 चलो 1 दे रहे हैं नई 2.5 बता रहे हैं योगेंद्र चलो हाँ थोड़ी सी गलबर कर रहे हो जो आपका left margin होता है default अगर जो होता है default आपका margin अगर जो खोलो गे word में तो default margin का अभी 2000 अगर हम 10 की बात करें तो सब 1111 होता है top, bottom, left, right लेकिन जब 2003 की बात करते हैं तो उस समय 1.25 होता था कितना होता था 1.25 होता था 2.5 नहीं 1.25 याद रखते हो ठीक है अगला question हम बढ़ते हैं you can apply for any character किसी character के लिए हम maximum कितना font size यूज कर सकते हैं इसका answer जल्दी से आप लोग comment के माध्यम से बताओ कि क्या सही जबाब होगा 16,38,72 कुछ लोगों का रहा है 72 देखो option में यह कहीं नहीं दिया है यह बोला maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए आप कितना font size यूज कर सकते हो आपको कहीं यह नहीं दिया है कि जो font style का drop down होता है उसकी बात नहीं किया है question incomplete नहीं है आयूज जी साफ साफ लिखा है कि what is the maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए maximum font size कितना आप apply कर सकते हो ठीक है अगर question 72 के भी हाग पे पूछा तो वो formatting toolbar जरूर पूछता ठीक है 163 नहीं होता है 1639 होता है option B होगा आप उस पे मारना search करना 1639 होगा चलो हिंदी इंगलिस से क्या लेना देना है question तो बहुत आसानी है na question तो हिंदी इंगलिस से सेमी है to get a symbol dialogue box which one of the menu can choose symbol अगर आपको symbol लेना है तो आप इसमें से कौन सा menu जो है चूज करोगे अभी बताओ इसका सही जब आप क्या होगा अगर आपको symbol लेना है तो कौन सा menu आप चूज करोगे format अरे format में कहां होता है योगेंद्र कामनी जी insert बता रहे है शोनी जी सी बता रहे है सौरब जी insert बता रहे है बिंदिया जी insert एकदम सही जो insert के साथ जा रहा है insert में जब जाओगे तो सबसे last command group जो आपको मिलेगा वो symbol का मिलेगा उसी में आपका symbol का sign यह रहता है ठीक है उसी में आपका रहेगा अगला प्रशना आपके screen पर आ गया है was originally designed to replace what as you type आटो करेक्ट में क्या होता है जैसे क्या होता कोई चीज लिखते हो तो वह गलत होता है तो उसको automatic correct हो जाता है तो वह क्या होता है grammatically incorrect होता है short and repetitive होता है या miss spelled होता है या none of devil होता है जो autocorrect है वह किस पर काम करता है जब आपकी miss spelled हाँ सही बात है grammatically error नहीं आपकी spelling जब mistake होती है एक बार सभी लोग शेयर कर दो हर हर महादयो का नाम लेकर जब आपकी spelling mistake होती ही तो वह आपका अलग दिखने लगता है आपके mobile के keyboard में भी जब आप typing करता हो तो वह ही feature काम करता है तो जब miss spell होता है तो वह अपने आप वहाँ पर आ जाता है spelling आप सही कर सकते हो किसी की spelling लिख रहे हो कुछ चीज भूल गया आपको कोई लेट है तो अपने आप वहाँ पर रेट बन जाएगा और आप वहाँ से क्या कर सकते हो चूज कर सकते हो कि इसका सही spelling क्या होगा राइट क्लिक करके आजाओ Inward the mailing list, merge mailing की जो list होती है उसको क्या कहा जाता है? DataSource जाता है? Seat कहा जाता है? Всеil या source कहा जाता है? जब मैंने कहा थी आपको mail merging करते हो तो mail merging के समय आपको एक database type का तयार करना पड़ता है तो उसमें आपको नाम, access, phone number यह सब लिखते हो उसी कЕ recording जो आपके merger envelope होता है जो भी होता है उसको आपको भेजना होता है तो उस चीज को क्या कहा जाता है A आ रहा है बहुत बढ़े है जिसका answer data source आ रहा है बैतरीन है data sheet तो आपका excel में होता है sheet जो होती है यह जो होता है वो data source होता है A answer सही होगा A answer correct होगा अगला question है What is the default font size of a new word document based on normal template ठीक है default अच्छा जहाँ पे कोई version न दिया हो आपको तो आप answer किसको मारोगे अगर option में दोनों चीज दिया हो अभी मैंने जैसे मैं बताऊंगा आप लोगो को कि ऐसे प्रस्ण में किस option को जादे prefer करोगे suppose करो जैसे यहाँ पे यहाँ पे बोला What is the default font size of a new word document based on normal template नॉर्मल template में अगर आपका font size क्या होता है तो सबके answer 11 point आ रहा है कुछ लोग लग रहा है नहीं laptop देखते हो चाहे वर कभी खोल के नहीं देखते हो कि आपका by default font क्या होता है और मैंने पढ़ाया भी है आप लोगों को class में मैंने आपको दिखाया है कि by default जो आपका font होता है वो calibrary ठीक है यह होता है और body यहाँ पे लिखा रहता है और इसका जो size होता है वो 11 होता है यह जो आपके 2007 है ना उसके बाद से जितने वर्जन है उसमें होता था लेकिन 97 से लेकर अगर हम 2003 की बात करें तो यहाँ पे times new roman होता था क्या होता था times new roman होता था और इसका by default जो size होता था वो 12 point होता था समझ गए मेरी बात को तो यहाँ अगर version आपको नहीं दिया है और option भी देखो 12 तो दिया नहीं है अगर दिया भी रहता तो आपको maximum 2010 को मार के करना है ठीक है मतलब recent को मानना है ठीक है recent को मानना मतलब 2007 के बारे मानना है तो यहाँ आप 11 देंगे 11 point by default हमारा font size होता है समझ में आगे सभी को चलो अगला को है what is the default font used in MS Word 2016 क्या होगा इसमें से Times New Roman, Arial, Algerian या none of the above क्या सही जबाब होगा जल्दी से बताओ एक बार सभी लोग मादेयों का नाम लीजिए और session को share करिये भाई कैसे कम exam लगा हुआ है यहीं पर UP PCL का भी है और JCA वालों की भी computer आनी है लेकिन कोई serious नहीं है ऐसे पढ़ाई करोगे चलो DDFD Arial होगा अभी मैं बता के गया हूँ और उसके बाद भी गलती कर रहे हो what is the default font used in MS Word 2016 2016 2016 पूछे 10 पूछे 19 पूछे बच्चो तो मैंने कहा 2007 से लेकर अभी तक जो वर्जन है और 97 से लेकर 2003 जो वर्जन है यह एक category के हैं और इधर वाले एक category के हैं तो कैसे आप लोग answer दे रहे हो की Arial होगा Arial नहीं होगा None of these होगा क्योंकि answer जो होगा वापका वो calibrary ही होगा यह वाला ठीके यही font आपका होगा by default इसमें समझ में आ रहा है चलो तो यह गलती मत करो भाई छोटी सी गलती है which indent marker control all the lines except first line ठीके first line को छोड़ कर बाकी में indent लगाने को क्या कहा जाता है ऐसे indent लगता है आपका तो उसको क्या कहा जाएगा left indent marker first line indent marker right indent marker hanging indent marker हाँ calibrary is the default font size बहुत बढ़िया है इसको क्या कहाता है जब भी आपका front line same हो बाकी line में आपके indent लगे हो तो ऐसे को hanging indent कहा जाता है hanging indent marker कहा जाता है बहुत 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 जबर दस how many different position can you see a drop cap drop cap मैंने बताया था उसकी line भी बता दिया maximum कितना होता है by default कितना होता है ठीक है लेकिन जब आप drop cap को choose करोगे उस पे click करोगे जो drop down बनके आता है तो वहाँ पे आपका एक normal करके होता है ठीक है और क्या होता एक जो होता आपका dropped होता है एक क्या होता dropped होता है और तीसरा जो position होता है वो margin होता है क्या होता है margin ठीक है margin होता है drop मतलब थोड़ा बीच में हो जाएगा margin मतलब थोड़ा margin के पास आपका drop cap लगेगा तो actual में आपके कितने position होते हैं position आपके पूछा है none कोई position नहीं होता है नहीं गलत जा रहो यह जो none होता है none मतलब होता कि कोई position नहीं तब drop cap लगेगा ही नहीं none का मतलब लगेगा नहीं लेकिन इन दोनों में drop cap लगता है तो इसलिए इसको position कहा जाएगा दो ही position होते हैं कितने होते हैं दो ही position होंगे हिंदी में मैं बोल दे रहा हूँ देखो drop cap को drop के बोलेंगे यहां बोला how many different position कितने position होंगे मतलब अस्थान होंगे किसके drop cap लगाने के आप word खोलना word में आप जब क्या करोगे word में किसमें होता है drop cap यह बताओ जब insert में जब जाओगे तो insert में ऐसा symbol आपको दिखता है drop cap का और यहां पे जब आप symbol को click करोगे तो आपके सामने ऐसे खुल के आता है लेकिन पहला यह होता है कि none का none का मतलब होता drop cap मत लगाओ ति वो कोई position नहीं होगा आपका क्या होगा वो कोई position नहीं कहलाता है उसके बाद से एक आपका बना रहता ऐसे और यह होता है इसको कहा जाता है आपका क्या dropped और एक आपका ऐसे बना रहता है और ऐसे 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 होता है ठीक है वो ध्यान रखिएगा एक मतलब आपका पूरा ऐसे होता है और एक आपका ऐसे ऐसे होता है इसको कहा जाता है dropped इसको कहा जाता है margin in margin ठीक है क्या बोला जाता है in margin in margin बोला जाता है तो position बेसिकली आपके लगाने के एक यह हुआ और एक यह हुआ दो ही position हुए answer 2 होगा इसलिए मैं बोलता हूँ आपको menu सभी open करके जरूर देखना है समझ गया नो तो देख लो समझ जाओगे which of the following is used to create newspaper style column इसमें से बताओ newspaper style column हम किसे use करते हैं कैसे create कर सकते हैं format column table insert table या format tab या insert test box देखो news computer नहीं है computer होना बहुत जरूरी है ms word powerpoint excel यह आपको सबसे अच्छा अगर कोई teacher पढ़ा सकता है वो मैं नहीं हूँ वो आपका computer है simple सी बात में बोल ला हूँ post की power कौन से post की power यहां बोला which of the following is used to create a newspaper style column newspaper हमेशा इस तरह लिखा जाता है column में तो उसमें क्या formatting formatting कॉलम में ही लिखा जाता है इसलिए आंसर ए होगा आपका उसाजी वेरी वेरी गूड इवनिंग सभी का स्वागत है कहां लेट लेट सो सो जग्के आ रहे हो क्या तुम लोग क्लास में आज अगला है प्राशन कि column dialogue box can be open for कैसे open करोगे जो column dialogue box होता है उसको open करने का बोला प्रेस आल्ट ओसी फार्मिट मेनू कॉलम सम मेनू डबल क्लिक आने कॉलम स्पेस इन रूलर आल आफ दा एवर्ब मैंने एक जॉब प्रोफाइल की वीडियो तो बनाई है वहाँ पे आप जाके देख लीजिए D answer होगा एकदम सही है और अब दा एवर्ब होगा आपका alt o c जब दबाओगे आप तो आप देखो alt o c दबाने पे क्या होगा ठीके alt o c दबाओगे तो कॉलम की पूरी फॉर्मेटिंग आपके सामने आ जाती 1,2,3,4 जो भी होता है आपके कॉलम जो होंगे किस तरह से करना वो भी होगा फॉर्मेट मेनू में यह फॉर्मेट मेनू ले लिया इसका मतलब 2003 की बात कर रहा क्योंकि फॉर्मेट मेनू अभी 2007 के बाद नहीं देखने को मिलता है फिर डबल क्लिक ओन कॉलम स्पेस इन रूलर जहां कॉलम स्पेस रूलर में वहां पे जाके आप कर सकते हैं यह पूरा डी सही है इसका which of the following is not the part of standard office suit standard office suit का कौन सा part नहीं है डेटाबेस, फाइल मनेजर, इमेज एडिटर, वर्ड प्रोसेसर बताओ MS office suit में पढ़ते तो आप लोग maximum 3 नहीं हो लेकिन और भी चीज़े होती है जैसे MS SS है का का थो, लालू की तरह बोली है अच्छा इस डाटाबेस जो है, आपका MS SS हो गया यह भी आपका किसमे होता है आपका Microsoft office suit के अंतरगत ही आता है लेकिन फाइल मनेजर जो पार्ट है वो ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट होता है इमेज एडिटर भी MS एडिटर आता है Microsoft का इमेज एडिटर आता है वर्ड प्रोसेसर भी office का ही पार्ट होता है तो B answer क्या होगा यह office का पार्ट नहीं है office suit का पार्ट नहीं है समझ गए MS office picture manager आता है कि नहीं देखो MS office picture manager यह हो गया ना वही चीज है तो इमेज एडिटर तो होई गया उसमें एडिट तो करी सकते हो इमेज को अब यहां बोलो where can you find the draw table tool button draw table tool button हम कहां पाएंगे formatting टूल बार में drawing टूल बार में standard टूल बार में यह tables and formatting टूल बार में क्या इसका सही जवाब दोगे आप लो हाँ अभी देखो जो answer क्या दे रहे है इसका डी लोग दे रहे हैं चलो इसका answer तेरा का डी एकदम सही है क्यों कि जो formatting टूल बार है यह आपको 2003 में मैंने कहां मिलता है लेकिन जब 2007 में आओगे तो वहाँ पर आपको insert में जो यह table and formatting टूल बार है यह 2003 में insert में जाओगे insert के table में जाओगे और table में जाओगे वहाँ पर आपको column में मिलेगा draw table वाला part ठीक है वहाँ पर draw वाला मिलेगा देखो कुछ नहीं आपको 2003 है 2003 को देखना है तो देख लो एक बार खोल के उसकी window अगर कहीं मिले तो बहुत ज़रूरी नहीं है लेकिन जब 2007 के बाद कोई भी आपके पास हो चाहे 2010 हो चाहे 2013 हो सम्मे सेम चीज है क्योंकि उसका base कौन है 2007 है ठीक यह आजाओ अगला है सिमर, स्पार्कल, टेक्स्ट, ब्लिंकिंग, बैक्ग्राउंड, एसेटरा आर नौन एज यह सब क्या है सिमर, स्पालकल, ब्लिंकिंग यह word art है font style है या text effect है या font effect है इसको आप क्या कहोगे यह चीज क्या है जल्दी से बताओ यह इसे आप क्या कहोगे word art नहीं है यह आपके text effect है blinking करके text color choose करते हो नए effect का यह text effect होते है word art नहीं होते है ठीक है यह कैसा है text का effect होता है कि आपको sparkling हो reflection वाला हो यह सब text effect है आप देखना हो आप text effect में जाके what is the shortcut key you can press to create a copyright symbol यह भी कई बार exam में पूछा गया है copyright symbol को लेने के लिए आप कौन सा shortcut key use करोगे copyright symbol कौन सा होता है यह symbol जो होता है copyright का symbol होता है तो वो आपका किस से आएगा alt ctrl c से करोगे तो copyright symbol आएगा अगला प्रशन बोला how can you assess the font size tool on formatting toolbar formatting toolbar font size जो होता है font size tool का एक dialogue box खुलता है वो dialogue box आप किस shortcut key से खोल सकते है साइद हमने पहले भी discuss कर लिया सुभम जी खुश रही है मस्त रही है स्वस्त रही है जबर्दस्त रही है चलो करा देंगे cushion उसके भी करा देंगे तो यहाँ हो जागा ctrl shift p के साथ जैसे ही दबाओगे तो एक dialogue box font का खुलाएगा वहाँ आपके font size सब कुछ उसके बाएस एक advance यहाँ आता है ठीक है उससे भी प्रशन कई बार दिखाता है तो वह सब dialogue box खोल के देख लेना एक बार किसमें क्या क्या होता है तो यह आपका answer होगा डी इसका बोला how can you make the selected characters super script super script बनाने के लिए आप कौन सा shortcut की use करोगे इसका सही answer बताईए क्या होगा अगला प्रशन हो इसका क्या हो जगा इसका सही जवाब क्या हो जगा सब बोलें control safety B option एकदम सही इसको तो कराया भी हूँ तो B answer एकदम सही होगा सब लोग सही हो बोला how can you increase the font size of the selected text by one point एक point अगर selected text का increase करना हो तो आप कैसे किस shortcut की से increase कर सकते हो आचा तुम लोगों में मैंने shortcut की का PDF, abbreviation का PDF वो रखवा दिया उसको जरूर एक बार देख लेना एक point increase करना हो कोई भी font size तो आप इस से करोगे ठीक है और decrease करना हो तो उससे उल्टो वाले से करोगे ठीक है अगर एक point decrease करना हो तो इस से होगा ठीक है तो answer यहाँ पर a answer correct होगा उननिस नंबर बोला है what is the smallest width of a column column का कोई भी आपका जिस से मालो यह column है इस column की smallest width क्या होगी सबसे ठीक है 0, 0.5 1 या 1.5 जल्दी से बताइए 0.5 वाले एकदम correct है 0.5 होता है how much space in minimum must be provided between columns column के बीच में column के बीच में कितना space आपका provide किया जाता है 0, 0.5 या 1 या 1.5 बीच में 0 होता है जो column का space होता है कि एक column आपका यह है फिर दूसरा column उसके बीच में कहाँ space होता है एक column आपकी यह हो गई ना दूसरा column यह हो गया तो इसके बीच में space कहां देखने को मिलता है जैसे मालो आप दुख यह column है ऐसे row चलता है तो यह column आपका यह है यह column यह है तो column यह वाला part हो गया इसके और इसके बीच में space कहां देखने को मिलता है तो वो zero होगा बुला which of the following position is not available for font on MS Word अब बताओ यह क्या है यह कभी खोल के देखे ही नहीं होगे normal, raised, lower or centered ठीक है यह कैसे यह बोल आए which of the following position is not available for font on MS Word MS Word के font के लिए कौन सा position आपका नहीं रहता है जल्दी से बताओ यह कैसे देखोगे ctrl shift p दबाओ जब ctrl shift p दबाते हो तो पूरा उसमें देख लो ctrl shift p जब दबाओगे तो dialogue box खुलता है यहां लिखता है font और यहां लिखता है advance ठीक है तो font वाले में आपका पूरा font से related चीज़े रहेगा ठीक है उसमें आपका complex script रहेगा effect के part रहेंगे ठीक है और जैसे ही advance वाले पर click करोगे तो advance वाले में आपके क्या रहेंगा advance में character spacing आता है ठीक है character spacing यहां पर लिखा रहता है character spacing इसी में एक होता है drop down position के नाम से इस position पर जब आप click करोगे drop down करोगे ऐसे तो उसमें आपके तीन चीज़े दिखेंगे by default normal होता है तो normal raised allowed यह होंगी लेकिन centered नहीं होता है देख लेना करके ठीक है तो यह answer क्या होगा कि centered नहीं होगा d answer correct होगा आपका यह करके देखना advance में जाना position होता है वहाँ drop down को करना सिर्फ तीन चीज़े मिलेगा आपको बोला what is the maximum scale percentage available in scale drop down box अब यह scale drop down box क्या होता है देखो scale drop down क्या होता है कि आपको menu आपको आगर कुछ जो है ribbon आपको extra लगाना हो जो menu होते हैं उसमें तो आप file में जाना ठीक है जब file वाला option होता है ठीक है practically done चलो बहुत बढ़िया practical भी done करते रहो file वाला जब आप होता है file में जाना file पर जब click करोगे तो आपका एक ऐसा खुलके आएगा यह वाला portion यहां से सब कुछ लिखा होता है तो यहीं पर एक option आता है उस option पर क्लिक करना help में help में option आएगा उस option पर click जब करोगे तो आपका क्या आता है उसी में उसी में आता है एडवांस या कस्टमाइज रीबन क्या आता है कस्टमाइज रीबन करके आता है रीबन को कस्टमाइज कर सकते हो रिबन के कस्टमाइज में आपका क्या होता है main tab करके यहाँ पर खुलेगा जब आपका तो दो पार्ट में रहेगा ऐसे ठीक है यहाँ पर आपका customize कर सकते हो जो भी tab में जोड़ना चाते हो तो यहाँ एक tab होता है design के नाम से design के नाम से ठीक है उसी में आपका एक होता developer के नाम से क्या होता developer drop-down box मतलब drop-down list होता ऐसे drop-down जैसे आप लोग कुछ select करते हो ना तो word में आप drop-down list बना सकते हो तो वही बोला कि इस list में कितने number of हो सकते हैं तो 200 हो सकते हैं drop-down में कितने हो सकते हैं 200 हो सकते हैं इसको याद रखना ठीक है 200 list आप उसको तयार कर सकते हो हाव डू यू रियारेंज देटा इन एसेंडिंग एन डिसेंडिंग और एसेंडिंग और अगर आपको डेटा मैंने का जब आप उसमें खोलना है उसमें रहेगा ठीक है जब आप developer वाला open करना developer पर कलिक करके ओके कर देना तो आपका menu में developer दिखने लगेगा और developer पर जब क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको एक छोटा सा control में ठीक है देखो उसके बाद से add on जो आपका है हाँ कौन सा control में कहां दिखेगा सिमरंज देखो control command group होगा control command group में आपको 3 चीज़े बनी रहेंगी ऐसे यहां image की size रहेगी और यहां वाली जो size रहे गी न यही आपका ऐसे ऐसे रहेगा और यहां drop down का बना रहेगा इस पर जब क्लिक करोगे तो ऐसे आपका drop down आ जाता है फिर उस पे जब क्लिक करोगे तो लिस्ट आपका बनेगा उस पर मौक लगवा देंगे ठीक है मौक लगवा देंगे भाई टेंशन काय लगवा रहे हूं अब बोला आप कैसे करोगे तो डेटा को सॉट करेंगे अगर किसी को सेंडिंग ये डिसेंडिंग ओर्डर में हमें रेंज करना हो उसको आप क्या करोगो डेटा को sort करोगे A answer correct हो जाएगा bullet to select an entire column in MS Excel MS Excel में अगर पूरे column को XFD होता ना पूरा last वाला ठीक है A से लेकर XFD तक अगर आपको select करना हो column को तो आप क्या यहां से दबाओगे shortcut की क्या होगा mock किसका computer के तरह है या पूरा जी मैं चाहता हूँ कि तुम लोग खुद visualize करो उसी जो को तो यहां क्या answer दोगे पूरा अगर select करना हो एक साथ entire column को MS Excel के तो आप कैसे select करोगे control arrow की से तो बहुत लंबा चला जाएगा ठीके इसका जो होता वो होता control plus space bar लेकिन space bar है नहीं आपे तो none of the above answer होगा बच्चो हाँ बहुत बढ़िया control और space bar जब आप दबाओगे तो पूरा का पूरा select कर लोगे अगला आजाओ बोले to return the remainder after a number is divided by divisor in Excel we use function ऐसा कौन सा इसमें function है जो आपको remainder return करता है चलो तो बहुत बढ़िया सब लोग जा रहे हैं कि mod जो आपका function होता है अगर हम 4 upon 3 करें तो यहाँ से जो remainder आएगा ना एक वो हमें यह return करता है यह value mod जो function है तो answer C होगा इसका 26 number question आप से बोला है concatenation of text concatenation का मतलब जैसे suppose करो क्या लिखा है यहाँ पर text लिखा है और can लिखा है तो concatenation एक function होता है जब हम उसको लगा देंगे equal to concatenate लगा देंगे जब यह लगाएंगे हम लोग तो क्या करेगा यह text और can को क्या करेगा एक साथ जोड़ देगा space खतम कर देगा तो बोला इससे भी वही चीज़ होता है लेकिन आप तो function है नहीं वही बोला concatenation of a text can be done by using apostrophe, explanation mark has या m% तो आप इसको ऐसे भी जोड़ सकते हो text m% marks लगा दो और can लिख दो तो जब इसको equal to लगाने के बाद जब करोगे यह चीज तो यह आपका जो output आएगा वह text can आएगा, ऐसे आएगा, जुड़ा हुआ आएगा तो m% भी concatenation का काम करता है हाँ, d answer होगा m% comment can be added to a cell using हम किसी भी cell में मैंने आपको बताया था, कोई एक cell है particular, इस पे comment कर सकते हो कि आपको उसके बारे में कुछ जानकारी अगर जाओ, कोई भी अगर data रखे हो यहाँ पर तो cell का data किस से related है, आप comment के तरफ से उस पे रख सकते हो, जब comment कर दोगे तो यहाँ red color में यह चीज दिखने लगता है और जब इस पर cursor ले जाओगे तो वह खुल के comment आ जाएगा ठीक है, तो वही आप से पूछ रहा है, कि आप comment कैसे add करोगे तो comment कहां होता है comment आपका review tab में जब जाओगे वहाँ पर एक comment section मिलेगा वहाँ से आप add कर सकते हो D answer correct होगा बहुत बढ़िया जबरदस्ट अगला प्रस्ण है which menu option can be used to split window in tools ठीक है, split window का एक option होता है आप सभी में चाय word हो, चाय Excel हो, चाय PowerPoint हो वह आपका कहां पर होता है जल्दी से बताओ, वह आपका तहां पर होता है बोला है, which menu option can be used to split window in two D, view split में होता है कहां पर पहले पूरा देखो पहले view में जाओगे फिर window में जाओगे फिर split का option होगा जाओ ऐसे करो पहले किसमें जाओ, view में जाओ window में जाओ window क्या हो गया तब, command group हो गया वहीं पर new window arrange all split आता एक option तो जब उस पर click करोगे तो एक आपका बार बन के आने दगता है कहां से split करना है आपको वहां से आप split कर दोगे तो पूरा पूरा page ही आपका एक तरह से बोला जाए ना इस page पर लेके आओगे split करने के बाद तो इधर का page का पूरा document ही अलग हो जाएगी window ही अलग हो जाएगी और ये window अलग हो जाएगी एक ही page में double window की तरह आपको दिखेगा ठीक है भी answer correct होगा बच्चो अगला a typical work seat has number of column कितने number of column होंगे 128, 256, 1024, 16, 1384 अब देखों यहां किसी version की बात नहीं किया ना आपसे तो आप जानते हो कि 256 column भी होता है किस में होता है 2003 में होता है हाँ वही मैं आप लोगों से बोला था कि जब वर्जन ना बोले तो आप किसको जादे वरियता दोगे तो जब आपका वर्जन ना बोले तो आप किसको दोगे बी वाले गलत जा रहे हो अटिपिकल वर्क सीट है जो नंबर अफ कॉलम 16384 होगा जब भी आपके पास कोई वर्जन पर्टिकुलर ना बोले तो आप रिसेंट में जो फ्यूचर लहा है उसको प्रिफरेंस दोगे मेरी बात को ध्यान रखना अगर आपका कोई भी वर्जन नहीं कुश्चन में दिया है तो आप प्रिजेंट वर्जन को लेकर आंसर देना है जब आपके आप्शन में दोनों जरूर हो यहां पर तो लेटेस्ट वर्जन के कॉर्डिंग काम करना डी आंसर 16384 कॉलम होंगे अगला पर्सन हाउ मैनी करेक्टर केन बी टाइप इने सिंगल सेल इन एक्सल है अभी साहर हमने डिस्कस कर लिया था कुश्चन नहीं डिस्कस किया था लेकिन किसी में डिस्कस कर लिया था एकजामिनर भी ले लिया तो बस ठोक देना क्या कि भाईया कई से भी ले लिये काँनें इसाफ से ले लिए हम कोट तक चले जाना भाई जब आपने वर्जन नहीं दिया तो आपके kauding क्यो curious से आपने ले लिया या तो दोनों सही करो simple सा logic या तो दोनों सही करो या recent remend अके बाकी दो जानते एक्जामिनर अपने अपने उपर अभी देखो कन्या विद्याधानियोजना वाला जो हाए जिसको इसना पुराना है अब कारी में आया हुआ है वीडियो में आया हुआ है वहां अंसर कुछ और यहां कुछ और मान रहा है हाव मेनी करेक्ट कितने करेक्टर आप सेल में दे सकते हो तो 32, 766 हो सकता है ना 32, 766 एकदम साइज C होगा अब वक्सीट केंन है रहाव मैक्सिमाम आफ ए नंबर अफ रो अब देखो मैक्सिमाम नंबर अफ रो क्या होगा मैक्सिमाम नंबर यहाँ पी वर्जन नहीं लिखा है तो 10,48,576 यही आंसर होगा D आंसर होगा बहुत बढ़िया 32 नंबर क्वेश्चन विच अप दा फॉलोंग इस नाट पावर पॉइंट व्यू इसमें से कौन सा पावर पॉइंट व्यू नहीं है Page View, Print View, Normal View, Outline View यह भी होता है यह भी होता है यह भी होता है लेकिन Page View नहीं होता है Page View नहीं होता है reading view होता है ञीक है एस आंसर इसका सही होगा 32 अब इसमें सही होगा कुछ लोग यह ना सोचने ना इसको गलत किये है To add a header footer, इने handout, handout में जाकर header footer add करने के लिए कौन सा option सही होगा, view में जाओ, page setup करो, view में जाओ, header footer करो, view में जाओ, handout master में जाओ, क्या होगा इसका सही जबाब, जब handout में आपको header footer लगाना है, तो आप view में जाओगे, और handout master में जाओगे, अच्छा handout master जब करते हो, तो कुछ आपको ऐसा दिखता है, page, ठीक है, और उपर ऐसे header footer type का दिखेगा, तो आपसे पूस्ता by default, ठीक है, by default handout tool में, handout master में, आपके कितने slide होते हैं, बताओ, by default handout में, कितने slide होते हैं, कोई बताए न मुझे, जल्दी से बताओ, जब view में जाना, और handout में click करो, handout master करके, उस पे जब click करोगे, तो आपके सामने जो है, इधार ऐसे कुछ बन के आ जाता है, इस ऐसे इधार बन के आ जाता है, ठीक है, औ एक आपका ऐसे बन के आता, और यहाँ पर आपके slide ऐसे होती है, तो by default कितनी slide होती है, तो by default एक page पर आपके 6 slide होगी, एक page पर maximum कितनी slide हो सकती है, maximum pushता है, यह तो default हो गया, maximum 9 हो सकती है, बच्चों, कितना हो सकता है, 9 हो सकता है, अरे होगा, आईसे कईसे नहीं होगा, handout master नहीं है, word का नहीं है, power point है यह, mix है, यह power point है, power point है, power point में होता है, handout master, handout master power point में होता है, तुम लोग word खोलोगे, तो कहां दिखेगा, c answer correct होगा इसका, to add header footer अच्छा, same question हो गया है, holding down the shift key and rotate the image, will rotate in an increment of, ठीक है, अगर आप shift key को hold करते हो, और image को rotate करते हो, तो कितने से increment rotate करेगा वो, हाँ, maximum 9 होगा, by default 6 होगा, उस पे आता है slide per page, तो slide per page by default 6 होता है, आप maximum 9 तक ले जा सकते हो, minimum आपका 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, 6 होता है, हाँ, बहुत बढ़िया, 15 जो दे रहा है, 80, 15 डिगरी दे रहे हैं, एकदम जबर्दस्त आंसर है, भी आपका सही जबाब होगा, अब बोला, powerpoint design template, और store in a file with this extension, अगर powerpoint design template को आपको store करना है, तो उसका extension क्या होगा, अब यह कैसे करोगे, गलत जब आप extension की बात कर रहा है, वो भी design template की बात कर रहा है, ठीक है, अभी हम तुम लोग को practical बताते हैं, जब आप उसको क्या करोगे, save as करोगे न किसी भी slide को, कोई भी powerpoint presentation आप save as करोगे, तो आपसे वहाँ पे मांगता है क्या, कि आप किस format में आप save करना चाहते हो file, वहाँ पे presentation 1970 से लेकर 2003 का भी extension होता है, XPS government भी होता है, और powerpoint template का भी एक extension होता है, तो जब powerpoint template पे कर दोगे, जब save में जाते हो, वहाँ नाम लिखते हो, और यहाँ पे आता ना किस format में save करना चाहते हो, तो वहाँ आप जाना चूज करना powerpoint template, और महाँ तो extension नहीं दिखाएगा, लेकिन जब उस file को save कर लोगे, और उसके property में जाके देखोगे, तो वह आपको किस नाम से दिखाएगा, PPT नहीं, DPT भी नहीं होगा भाई साहब, वह आपके .POT के नाम से दिखाएगा, ठीक है, और PPT ता आता है, 297 से लेकर 2003 के version वाला, उसमें अगर save कर दिए, तो यह आपका आजाएगा, उसमें कई आपके हैं, जितने हैं, उनका सब में save करके extension देख लेना, main main, अब आजाओ, slide sorter of a powerpoint is available on, जो slide sorter view होता है, वह आपका किस में होता है, slide sorter का मतलब क्या होता है ना बच्चो, यह आपका जो window है आपका, इसी पर ही आपकी पूरी slide अरेंज हो जाती है, क्या हो जाती है, जितनी भी slide है, वह उसमें कितना भी आपकी slide हो, वह सब कुछ आपको एक ही पर दिखने लगेगा, ठीक है, तो यहां क्या answer दोगे, जल्दी से बता, किस में होता है slide sorter, वह बहुत बढ़े है, वह में होता है slide sorter, एकदम सही answer दिखो, अगला प्रस्ट नहीं है, how can you stop a slide show, slide show को कैसे stop कर सकतो, press the right arrow, press skip, press the left arrow, तो आप simple सी बात है, कि इस cap वाला हम बटन दबा देंगे, तो क्या हो जाएगा, बार हो जाएगे, अगला जल्दी से प्रस्ट, चार्ट can be put as a part of the presentation, using insert में जाओ, चार्ट में जाओ, किस में करोगे, या picture में जाओगे, फिर चार्ट करोगे, इंसर्ट में जाओ, पिक्चर में जाओगे, तो आप पिक्चर इंसर्ट कर सकते हो, वहाँ चार्ट नहीं कर सकते हो, आप सिधे इंसर्ट में जाओ, चार्ट वाले सेक्षन में जाओ, चार्ट को इंसर्ट कर लो, बी आंसर करेक्ट होगा, अगला प्रस्ण है, ellipse motion is a predefined, ellipse motion क्या है आपका, ellipse motion मतलब, ellipse की तरह motion करेगा, ऐसे motions करेगा, कोई भी चीज, तो वो motion जो है, वो एक प्रकार का animation है, किसी text पर हम लगा सकते हैं, कि text rotate करें ऐसे, ऐसे ऐसे घूमें, ellipse के path में, तो उसको animation कहा जाता है, आजाओ, अगला है, to insert a new slide in the current presentation, नई slide add करना हो, तो क्या कहों के control M से करते हैं, ये भी discuss कर दिया था, नया presentation खोलना हो, तो control M से होगा, अगला प्रस्ण है, कि which tool is used to record a presentation screen, presentation जो बना रहे, पूरे record करने के लिए, to demonstrate a process, as a part of powerpoint presentation, कहां, किस पर हम जाएंगे, screen recording, slide recording, video recording, presentation recording, किस पर करोगे, पूरा presentation अगर आपको record करना हो, तो कैसे record करोगे, बढ़े और आव।, कि अगे अगे अग्याएं कि अग्याइव अग्याएं सब presentation recording नहीं screen recording करके करोगे वहाँ पर आपका option आएगा screen recording उससे आप पूरा का पूरा presentation record a presentation screen to demonstrate a process a part of powerpoint presentation तो screen recording करोगे बोला which of the following is not a valid master view option in a Microsoft powerpoint कौन साइस में से valid master view नहीं है notes master आप इंसर्ट में जाना इंसर्ट में screen recording होता है नोर्स मास्टर नहीं यहां बोला है आप से क्या which of the following is not a valid master view option in Microsoft powerpoint ठीक है तो outline जो master होता है यह master view नहीं होता है outline view होता है outline master view नहीं होता है 2010 when you create a first presentation file in ms powerpoint what is the default file name deferred file name क्या होगा slide one अच्छा कुछ भी अपने मन से कुछ भी बोल दे रहा हो तुम लोग कुछ करना बच्छे नोर्स मास्टर नहीं होता होता है भाई हैंड माउट स्टर नोर्स मास्टर ठीक है सिफ outline master नहीं होता है उसमें जाके देखना मास्टर टूल है व्यू वाले में पावर पॉइंट पावर पॉइंट वन होगा क्या होगा presentation one के नाम से फाइल होती है किस नाम से होती है presentation one के नाम से फाइल होगी in powerpoint themes could be found under themes किसमें found होता है तो आपका design tab होता है किसमें design tab यह design tab आपका 2007 के बाद ही आया है book one excel में होता है design tab होगा इसका b answer correct होगा extension can be used to save a slide where one can just need to view the presentation and cannot do any editing कहने का मतलब यह है कि वो powerpoint file का extension क्या होगा जिसको अगर हम एक बार save कर लें तो सिर्फ हम उसको देख सकते हैं उसमें edit नहीं कर सकते हैं तो वो भी आपका जब save करने जाओगे तो वहाँ पर आपका option होता है जब आप save करोगे ना file का तो किस mode में save करोगे किसे view as देख सकते हो उसमें edit नहीं कर सकते हो edit करने के लिए double click करोगे तब वो edit mode में जाएगा वो कौन सा आपका होगा extension चलो इसमें करके देखना एक आता है पावर पॉइंट जब उसमें आपका ड्रॉप डाउन वाला आए गाना सेव इस तो उसमें एक है पावर पॉइंट सो के नाम से सरी इसमें आप फाइल सेव करना पावर पॉइंट सो का मतलब सिर्फ आपको वह प्रेजेंटेशन सो होगा उसमें आप एडिट नहीं कर सकते हो तो उसका जब पावर पॉइंट आपको एडिट भी कर सकते हो लेकिन यह फाइल जब ओपन करोगे तो एडिटेबल मोड में नहीं रहेगा वो तो वोगा वो PPSX के फार्म में रहेगा ठीक है तो वही मैंने कहा जब Sanas और वहाँ पर चूज करना किस मोड में करना चाहते है उसे PowerPoint 100 के मोड में तो यह हो जाएगा और यह 1997 से लेकर 2003 का extension है और यह जो है macro enable है मैंने बताया थे न पावर पॉइंट को अगर आपको macro enable आपको save करना है तो PPTM होगा यह macro enable हो जाएगा डेसे doc डी-o-c-m-m था उस में जिटने भी आपके थमने लैप स्लाइड के वह इसली अरेंज जाते हैं किस व्यू में अब वहां वर्जन लिक्विया 2016 कोई मतलब नहीं साथ के बाद सम्में होता है वह स्लाइड सॉटर व्यू जैसे मता है जितने भी स्लाइड सब एक साथ आपके अरेंज दिखेंगे हैं हाँ आजा अकला और तालिस एलाव यू टुक्रियेट न्यू प्रिजेंटेशन एड ओपन एन एक्जिक्टिंग प्रिजेंटेशन ठीक है यह आपका इस समय नहीं है यह 2003 में होता था यह बोलता है कि सब्सक्राइब के यह बुदू में आपके जो आपका है प्रिजेंटेशन वाला जहां से सुरू होता है यहां से आप क्या कर सकते हो कि to create a new presentation and open an existing presentation जो आपका presentation खुला हुआ है उसी में ही आप नया एक presentation खोल सकते हो वहां के help से तो उसको क्या कहा जाता है टास्क पेंड कहा जाता है यह 2003 में आपको देखने को मिला रहा है Which of the following statement is are incorrect जैसे pressing Ctrl N in Microsoft PowerPoint एड़ न्यू स्लाइड तो यह presentation नहीं Ctrl N से स्लाइड नहीं आपका एड़ होता है Presentation can be saved as a PDF in Microsoft PowerPoint 2016 क्या PDF form में आप प्रेजेंटेशन को save कर सकते हैं एग दम वहाँ पर होता है मैंने वाया ना जब आप save as करोगे तो आँ drop down आता है तो किसी भी format में आप save कर सकते हो तो save कर सकते हो 2016 version मलब PDF का save करने का version आया चाहे word में आया चाहे आपके किसी में वो 2010 से आया कि आप word की file को भी PDF में direct वहीं से save कर सकते हो Excel को भी PDF में save कर सकते हो पावर पॉइंट को भी तो यह 2007 में नहीं था यह 2010 से feature आया था तो यह तो आपके file को save करने का feature आया था तो सिर्फ second true होगा पहला false होगा only first false and only second false both false यह बोथ first and second are false आप से पूछा क्या है अच्छा कौन सा incorrect है तो पहला incorrect है पहला क्या है आपका incorrect है यह option साही होगा यह option साही होगा अब लास्ट प्रस्न आपका screen पर यह देखो बोला तू फ्रीज दे टॉप रो इन एक्सेल वाइल स्क्रोरिंग देख्स दा option कें बी सेलेक्टेर फांद व्यू टेप इन एमेक्स एक्सेल अंडर दा होगे तो इसको फ्रीज करना पड़ता है तो फ्रीज करने के लिए आप फ्रीज पैन में जाओगे और वहाँ पर क्या चूज कर लोगे फ्रीज फर्स्ट रोओ फ्रीज करोगे फ्रीज फर्स्ट रोओ यह वह फ्रीज हो जाएगा तो जब आप क्रोल करोगे कितना भी करते चले जाओ तो वह आपके अपने तो प्रो नहीं टॉप रो कर लो इसको तो फैस्ट रो नहीं टॉप रो कर लो बी होगा टॉप रो को क्या करेंगे फ्रिज कर देंगे चलिए इन बाकी के पांच दिनों में ज्यादे से ज्यादे क्या होगा इसके बारे में मैंने पेड क्लास में आप लोगों को बताया ही था कि बायोस क्या होता है बायोस एक रोम चिप होती है ठीक है चलिए आसीज जी खुश रहे हैं मस्त रहे हैं स्वस्त रहे हैं mcq की pdf 100 question वाली डाल दी गई आज मैंने कहा था कि एक जो और 100 question वाली है उसको भी लगा दो सायद लगा है कि नहीं लगा है मुझे एक बार देखना पड़ेगा ठीक है लेकिन कल मैं लगवा दूँगा उसके लिए निश्चिंद रहो बी होगा इसका अंसर बहुत बढ़े हैं सभी बी दे रहे हैं रोहित आरीफ कामनी सी दे रहे हैं सोनी जी ए दे रहे हैं जुगल जी से दे रहे हैं ए यार भारती भी बता रहे हैं एख सो कोशन लग गया धिरेंदर जी एक सो कोशन तो मैंने ही देखा है श्टडी मैटेरियल में जाना computer वाले में जाना last में देखना वहां लगा हुआ है यहां पर basic input output operating system नहीं होता है basic input output software नहीं होता है basic input output system होता है क्या होता है basic input output system होता है software नहीं होता है यह एक chip होता है नहीं तो एक system होता है basic input इसमें input और output के BIOS में जब start होता है तो आपके BIOS के instruction रन करते हैं वो check करता है कि आपके सभी peripheral devices connect हैं कि नहीं हाँ बहुत बढ़िया तो कुसी answer आपके correct हो जाएगा अगला माइक्रोस आफ्ट इंटरनेट explorer net escape navigator example of किसके example है अब मुझे फोन को flight mode में ही डालना पड़ेगा क्लास के समय कॉल करते हैं बच्चे कैसे उठा सकते हैं बताओ बहुत बढ़िया यह माइक्रोस और इंटरनेट explorer आप सभी जामते हो क्या होता है net escape navigator भी वही काम करता है तो यह क्या है एक तरह से यह ब्राउजर है इंटरनेट ब्राउजर प्रोग्राम है क्या है इंटरनेट ब्राउजर प्रोग्राम है ठीक है यह आंसर सही होगा बहुत बढ़िया अगला प्रस्न देखें अगला प्रस्न यह रहा एक computer बूट नहीं कर सकता अगर उसमें मतलब सिंपल सी बात है कौन सी चीज नहीं हो जैसे computer cannot be boot if it does not have which of the following इसमें से क्या नहीं होगा तो computer आपका बूट किसको कहते हैं बूट उसको कहते हैं जब आपका operating system memory में लोड होता है मतलब HD hard disk में जब लोड होता है ना memory में जब लोड होता है उसी को booting कहते हैं ठीक है तो बताओ क्या इसमें सही जबाब होगा सी आंसर आ रहा है बिंदिया जी रवीकांत पांडे जी कपिल कमांडो जी कभी सी आंसर आ रहा है जल्दी से बताइए क्या होगा अच्छा यार भारती कुमार जी अविनय जी प्रगती जी चलिए यहां पर आते हैं operating system भाई बिना इसके boot कैसे हो सकता है operating system ही तो memory में लोड होता है तो उसी को boot कहा जाता है समझ में आ गया तो सी आंसर हो जागा लोडर मैंने आपको बताया था compiler के बारे में बताया था लेंग्वेज translator है high level को low level में करता है एक तरह से high level language को machine language में convert करता है आपका compiler और compiler क्या करता है एक साथ सभी को compile करता है मालो एक page का कोई प्रोग्राम है तो पूरा एक साथ compile होगा interpreter में लाइन बाई लाइन होता है एसेंबलर एक मैनिमोनिक code होता है ठीक है इसको assembling language में लिखा जाता है assembler को assembler assembling language को machine में बदलता है ठीक है अगला MICR stand for MICR आप देखे होगे checkbook जो check होता है आपका bank का तो यहां आपका कुछ ऐसे लिखा रहता है magnetic में ठीक है वो इंक होती है गारे गारे कलर से लिखी रहती है तो उसको क्या कहा जाता है बताओ MICR stand for A option RR, रविकान, सिव, जुगल, बिंदिया, आकास, मिस्टर निक, पारूल जी, आयू जी magnetic ink character recognition एकदम सही जबाब आपका है यहां पर इसी से आपका जो checkbook वाला machine होता है उस पे जब डालते हो तो इसी से वो आपका पूरा bio data निकाल लेता है किस bank में आपका खाता है, किस bank का check है, क्या क्या है और उसके बाद से आपको एक fax type की photocopy type की उस check का वो भी दे देता है कि आपका check deposit भी हो गया है तो यह magnetic incorrect recognition होता है which of the following function operation is done by microphone device microphone device मतलब just जो मैंने यह caller में mic लगाया है यह क्या है एक microphone device है और यह कैसा device में input जा रहा है तो यह input device है ठीक है, यह कैसा device अगर आपसे कोई पूछे microphone तो input device है यह क्या काम करता है, draw a line और a figure on a computer screen नहीं भाई यह काम थो नहीं करेगा mic read a barcode and convert them into electric pulses नहीं यह भी काम नहीं करता है detect the alphanumeric character printed on a written on the paper नहीं यह भी काम नहीं करता है convert human speech into the electric signal यह क्या करता है, हमारे sound को electric signal में convert करता है बहुत बढ़िया जबर्दस, the answer correct होगा तो एक बास सभी लोग ऐसे जोड़दार तरीके से share कर दो ठीक है, the answer correct होगा अगला प्रस्न यह रहा which of the following sequence is correct for memory in term of speed and fastest to slowest यह सभी प्रस्न कहीं ना कहीं आपके exam में आये हुए है fastest से लेके slowest तक memory को arrange करना है सभसे fastest memory कौन सी है, उसके बाद कौन सी है, उसके बाद कौन सी है जल्दी से बताओ इसका सही जवाब क्या होगा आसीजी 6 का D answer दे रहे है अविनाव C दे रहे है, सिमरन C दे रहे है C, भाई एक बार कुम लोग question का answer बता दिया करो किसका दे रहे हो, धिरेंद्र C दे रहे है राहूल कैसे primary and secondary चलो बहुत बढ़िया जो लोग C answer दे रहे हैं कि सबसे fastest कैसे memory होती है फिर आपकी primary में RAM ROM आ जाती है फिर secondary में आपका hard disk pen drive वाला memory आ जाता है तो C वाले एकदम सही है D वाले secondary नहीं fastest होती है भाई प्रगती, class नहीं की हो क्या मेरी मैंने class में तुम लोग को पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है बताओ कौन-कौन इसे बंदे हैं जो class करने के बाद गलब देख ले हैं जोको register तो है नहीं आपर register होता तो कैसे से भी तेज होती है register memory ठीक है I use बहुत बढ़िया बैतरीन I use के लिए ताली एक अलग information दे रहा है तो ये तो मैंने class में बहुत बैतरीन तरीके से तुम लोग को पढ़ाया है उसके बाद गलती हो रही तो इसका मतलब तुम लोग किस के पात रहो डंडे के पात रहो आजाओ अगला प्रस्न सिस्टम रणिंग मोर देन वन प्रोसेस concurrently आरकाड एक साथ एक से जादे प्रोसेस जिस सिस्टम में चलता है उस computer को क्या कहा जाता है चाहे उस process को क्या कहा जाता है उस चीज को क्या कहा जाता है यह बताओ 7 का आंसर जुगल जी डी दे रहे हैं बैच प्रोसेसिंग नहीं होता है भाई कहां से आप लोग तुक्के पे तुक्का लगाए जा रहे हो ए आर भारती ए राहुल मल्टी प्रोसेसिंग धिरेंद्र ए आंसर कुमार बी दे रहे हैं और जैन खान ए दे रहे हैं प्रगती आंसर ए दे रहे हैं अविनो जी दे रहे हैं अनुझ जी ए होगा चलो देखते हैं रवीकांत भी ए के साथ नहा आ चुकी हैं ए के साथ बिंद्या जी बी के पास जा रहे हैं मल्टी प्रोग्रामिंग अलग चीज होती है मल्टी प्रोसेसिंग अलग चीज होती है ठीक है इसको मैंने पूरा डीटेल में आपको उता है मल्टी प्रोसेसिंग मतलब धेर सारे प्रोसेस एक साथ चलते हैं उसको मल्टी प्रोसेसिंग कहा जाता है ठीक है अब मल्टी प् देखो मल्टी प्रोग्रामिंग में एक ही प्रोसेसर अलग अलग प्रोसेस को रन कराता है मल्टी प्रोसेसिंग में आपका अलग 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 प्रोसेसर को अलग अलग टास्क होता है एक साथ कई प्रोसेसर रन करते हैं ठीक है यह ध्यान रखना इसमें मल्टी प्रोसेसिंग होगा यह आंसर सही होगा इफ यू वान्ट टो टेक इन्पूट आफ मल्टिपल वैलू इन फ्लो चार्ट वी यूज प्रोसेसिंग जो होता है मल्टी प्रोग्रामिंग हो जाता है चलो बहुत बढ़िया इतो दम टेकनिकल टेकनिकल बहुत बढ़िया शिम्रद आठ का अंसर ए आरा इफ यू वान्ट टो टेक इन्पूट आफ मल्टिपल वैलू इन फ्लो चार्ट ये साइद नहीं आप लोग पड़े होगों लेकिन मैं कोशिन करा दे रहा हूँ देखता हूँ कितने आपी पड़े होगे ना तो यहाँ पर जो पैरलेलोग्राम ऐसा होता है इसमें आप धेर सारे इन्पुट ले सकते हो इन्पुट A, B, C प्रलेलोग्राम जो हम बना है मतलब यह फ्लोचार्ट जब बनाते हैं हम एल्गोरिथम से तो जब हम बनाते हैं जैसे स्टार्ट बटन आपका ऐसे स्टार्ट होता है स्टार्ट वाला बटन ऐसे होता है ठीक है जो सिंबल होते हैं उनके बारे में यह भी बेसिक सा ही क्वश्चन है सीप का है आज प्री प्रोसेसर कमांड सी बिगे जैसे सिप प्रोसेसर कमांड जो होता है जैसे इंक्लियूड आप सी की प्रोग्रामिंग की हो गया स्टिडियो डॉट एच ठीक है यह आप canio.h हम जो लिखते हैं तो वही बोला है आपका प्री प्रोसेसर होता है वो किस सेंबल से स्टार्ट होता है किसको प्री प्रोसेसर कहा जाता है वो आपका जो हैस होता है इसी को प्री प्रोसेसर कहा जाता है जो यह पूरा कमांड है वो किस से start होता है से तो यह pre processor कमांड है answer क्या दोगे बी answer दोगे ठीक है जो भी program आप जब studio.h मतलब standard standard input output library होता है यह बहुत बढ़िया राहूल आजाओ अगला प्रश्न देखो क्यूं क्यूं भी आपका जैसे उसी का पार्ट है data structure का पार्ट होता है array हो गया क्यूं हो गया link list हो गया यह सब होता है तो क्यूं क्या है क्यूं जैसे आप general सा सोच सकते हो कि जब line लगाते हो किसी चीज में मालो railway क ticket लेने जा रहे हो तो क्यूं में खड़े होते हो ना किसी चीज की जब line लगती हो तो क्यूं क्या होता है Q1 जो उता है अपका linear data structure कैसा होता है 라는 को होता है ठीक है क्यों कैसा होता है क्यों और स्टेक स्टेक का मतलब जैसे साधियों का जो प्लेट होता है ऐसे रखा होता ना प्लेट तो उसमें क्या है देखो क्यों को क्या बोलते हैं क्यों को बोलते हैं कि जो लाइन जो लगी रहती है आपकी लाइन लगी है तो यहां पर ज पहले आउट हो जाएगा तो इसी को बोला जाता है फीफो क्या बोला जाता है फीफो फस्ट इन फस्ट आउट और जो स्टेक होता है बच्चो इसको क्या बोला जाता है स्टेक को बोला जाता है लीफो लास्ट इन फस्ट आउट मतलग लास्ट वाला जो प्लेट होगा आपक चलो बहुत बने एकदम तुम लोग तो कम्प्यूटर के ग्याता हो फिर भी तुम लोग कहें टेंसन ले रहे हो आजाओ एडिशन ओफ बाइनरी नंबर 11011 को 10111 से एड करना है इसका एडिशन बताना है कि क्या होगा चलो यह data structure का topic है वो जब see a language जब पढ़ते है न उसमें का तो basic चीजे कभी वो examiner है घूम गया यहां से उसका कभी कभी घूम जाता है छोटे छोटे exam में भी छोटा question पूछ लेता है तो उसका मतलब यह नहीं कि आप पूरा topic पढ़के जाओ चलो तो यहां क्या है इसलिए मैं कुछ चीजे आपको mix में करा दूँगा जो pet question कुछ ऐसे रहे हैं programming के जैसको आपको पता चल जाए वो चीजे अब इसको add करोगे तो मैंने का binary addition one one add करोगे तो zero आएगा और carry one हो जाएगा फिर one one add करोगे तो zero और carry one है तो one हो जाएगा ठीक है फिर one और zero add करोगे तो क्या आजाएगा one और zero add करोगे तो one आजाएगा फिर यहां पर अगर जैसे आपकी बात करें अच्छा वन वन जीरो ठीक है कैरी वन आया तो आपको वामें हैड कर लिए यहां पर आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ ओप्शन देख लो कैसे होगा यहां पर वन वन ये कैरी तो था ही ने इसका वन वन जीरो हुआ था तो वन तो आया ही था इस पर लेकिन एक कैरी जो वन वन जीरो के बार आया था तो वह वन वन जीरो हो जाएगा और यहां पर जीरो हो जाएगा क्योंकि वह 1 तो आएगा ही तो 1 1 0 हो जाएगा तो 0 1 0 0 1 0 वाला होगा 0 1 0 इसमें भी है यह option होगा नहीं 0 1 0 इसमें भी है आगे आजाओ एक carry आपका है 1 1 0 होगा है तो फिर 1 1 क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा एक carry हो जाएगा फिर 1 1 0 ठीके और 1 और फिर 1 आपका है जाएगा ऐसा होगा ठीक है तो यह कहां मिला है देखो option C में मिला C answer correct हो जाएगा क्या हुआ देखो 1 1 0 1 1 है 1 0 1 1 1 है 1 1 0 करोगे carry 1 आया ठीक है अब यहीं से देख लो carry 1 आया तो 1 1 फिर क्या हो जाएगा 0 और 0 और 1 एड करोगे एक carry यहाँ पर बचा 1 1 0 हो गया carry 1 बच गया अब फिर 0 यहाँ पर होगा 0 और 1 को एड करोगे तो 1 आयेगा लेकिन carry आपका यहाँ चला आया है वो जो 1 1 हुआ था फिर 1 और 0 ठीक है 0 हुआ 1 और 0 1 हुआ अब फिर 1 1 किये तो फिर यहाँ पर 0 हो जाएगा 1 carry आ जाएगा ठीक उसके बाद फिर से 1 1 क्या हो जाएगा 1 1 0 carry 1 हो जाएगा अब यहाँ पर देखो 1 1 0 हुआ यहाँ 0 है लेकिन एक carry आपका है और साथ में 0 और 1 है तो 0 1 1 हो जाएगा और यह carry जो था इसके आज़ा से आथा वो तो आगे आएगा ही ना यही आंसर होगा अब भी समझ में आया कि नहीं अब इस सिंपल सा है 1 0 1 0 1 0 1 1 यही तो है 1 यहाँ पर हुआ नहीं क्या था 1 1 0 1 1 था 1 0 1 1 1 था अब यहाँ पर 0 हो गया carry जो बचा 1 आ गया अब यह 1 1 आएगा तो यहाँ से 0 आएगा लेकिन इसके साथ वाला carry तो 1 रहेगा तो वो ऐसे समझ लो ऐसा हुआ तो फिर यह 1 और 0 add हो गया तो 1 आएगा अब carry 1 वाला जो बचा है वो यहाँ पर आ जाएगा फिर वा 1 1 क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा carry 1 वहाँ चला जाएगा फिर 1 1 क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा carry 1 वहाँ आ जाएगा और 011 हो जाएगा और यहाँ 1 हो जाएगा आजाओ विट रिफरेंज टू दे इंटरनेट प्रोटोकॉल SNMP refer to SNMP का फुल फर्म क्या होगा यह क्या करता है कि यह तरह से management का काम करता है ठीक है जैसे Simple Network Management Protocol यही इसका फुल फर्म है SNMP का फुल फर्म क्या होगा Simple Network Management Protocol ठीक है जितने भी Network से device connected होते हैं उनका एक तरह से management देखना किसका काम होता है इस प्रोटोकॉल का काम होता है SNMP का In which of the following network topology failure of one node can be disbalance the whole network Mace Tree Ring या bus बोला है कौन सा topology में अगर एक node fail हो जाए तो आपका पूरा का पूरा system खतम हो जाएगा नहीं bus में क्या होता है bus में तो आपका ऐसे connect होते है ना चीजे तो यह तो आपका node क्या है यह तो एक ही line ही होता है इसमें ठीके देखो IP जो alert करते हैं एक तो आपके internet service provider वाले होते हैं ISP वाले होते हैं उनको जो है company देती है ठीके तो इसका सही जवाब क्या होगा देखो ring topology में क्या होता है कि आपका ऐसे connect होती है devices ring के form में अगर इसमें कोई भी node खराब हो गया आपका यह मालो यह खराब हो गया चाहिए खराब हो गया तो फिर वो बन नहीं पाएगा इसमें क्या है कि खराब होने का ताहा है इसमें कोई node थोरी होता है इसमें लोग सभी bus से connect है यह तो single line होती है तो खराब कोई एक node कहा होगा जब खराब होगा तो पूरा bus ही खराब हो जाएगा यहाँ पर क्या इससे इसके बीच में एक line है इसके इसके बीच में एक line है लेकिन अगर यह खराब हुआ तो इसकी information यहाँ तक पहुचेगी तो वो नहीं पहुच पाएगी तो ring टपोलोजी होगा अगला है वाइमेक्स stand for अभी last lecture में मैंने इसी को बताया था वाइमेक्स का full form क्या होता है वर्डवाइड intro variability for microwave access यह आपका वाइमेक्स का full form होता है और वाइफाई का full form क्या होता है वाइफाई का full form बताओ तो क्या होता है वाइफाई का full form बताओ wireless frequency नहीं wireless fidelity wireless fidelity चलो अगला question वाट इस e-commerce e-commerce क्या होता है बाइंड शेलिंग कम्प्यूटर प्रोडक्ट नहीं बाइंड शेलिंग प्रोड़क्ट एंड सर्विस नोड फाउंड इन स्टोर नहीं बाइंड शेलिंग इंटरनेशनल गुट्स buy and selling product and services over the internet किसी भी product को या service को जैसे e-commerce क्या है जैसे यहाँ पर मैंने service आपको दे रहा हूँ पढ़ा रहा हूँ कोई product आप खरीद रहे हो internet के through तो वहाँ चीज़े क्या कालाती है e-commerce कालाती है product और service को internet के through आपका buying करना या selling करना ही आपका e-commerce कालाता है which of the following is a class a IP address a IP address class कौन सा होगा इसमें से class a IP address क्या होगा यह पराया है मैंने आपको कैसे आप पता करोगे कौन class a का है कौन class b का है Mr. Nick जी आज मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है अभी भी ठीक है तो इस वज़ा से मैं class जैसे मैं लेने वाला था ठीक है तो फिर इसलिए में तुरंद बंद क्या पहले सोचा आदा कंटा पोस्ट्पोन करनो दवा खाया हूं रिलेक्स मिल जाएगा नहीं हुआ उसके बाद भी मुझे बंद करना पड़ा ठीक तो यहां पर क्या होगा 125 वाला होगा क्यूंकि जो आपके पहला update होता है इसकी जो होती 1 से लेकर 127 तक होती है रेंज होती है वो रेंज मैंने लिखवाया है ठीक है उसको आप लोग पढ़ लेना याद कर लेना आजओ वी ओ आईपी ने computer science stand for यह भी मैंने उस दिन पढ़ाया था कि वी ओ आईपी क्या होता है जैसे आप WhatsApp कॉल करते हो WhatsApp कॉल करते हो तो वहाँ वाइस काउड की सुभिधा देता है मेसेंजर वाइस कॉल की सुभिधा दे रहा है तो उसको क्या बोला जाता है वाइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकोल इंटरनेट पे जो वाइस कॉल हो रही है उससी को बोला जाता है वी ओ आई पी वाइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल टू इंसर्ट अलाइन ब्रेक दिस्टीमल टेग यूजड ब्रेक लाइन करने के लिए कौन सा एस्टीमल टेग हम यूज़ करते हैं जल्दी से बताओ नहीं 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 यूज़aci रहा है आई यूज़ बढ़ी वहाँ बढ़ी अज़या देंको ब्रेक के लिए इस्टीमल में जो tag यूज़ होता है वो ब्र होता है वो क्या यूज़ होता है यहाँ पर конфयूज करने के लिए आपको ब्रेक ब्रेक लिख दिया है ठीक चलो arrange the following step in the correct sequence to create folder in windows 7 windows 7 में आपको कोई folder बनाना है तो step बताओ कौन सा होगा बोला है click or tap the file explorer icon on the task bar बी बोला click and tap the new folder button on the home tab open the drive or folder where you want to create a folder press enter and tap a blank area with the new folder name select type and new name क्या होगा इसका सही जबाँ देखो पहले यह करोगे click or tap the file explorer icon on the task bar उसके बाद से open the drive जहां आपको folder बनाना हो जिस drive में उस drive को open करोगे पहले यह करोगे दूसरे नमबर पर यह करोगे उसके बाद से आप क्या करोगे click or tap the new folder button on the home tab home tab पर आता है new tab button उस पर आप click करोगे तीसरा step यह हो जाएगा फिर चौथा आपका क्या हो जाएगा कि आप क्या करोगे with the new folder name select करोगे और किस प्रकार का आप folder बनाना चाहते वो बताओगे तो यह हो जाएगा आपका चौथे नमबर पे और बाद में पाच्वे नमबर पे यह हो जाएगा तो A, C पहला दूसरे पर C आएगा तो A, C, B, E, D वाला option C सही हो जाएगा C वाला answer सही हो जाएगा आपका अगला question है consider the following shortcut की MS Word 2007 control shift control shift यह वाला जो है increase the selected font ठीक है control delete, delete the word the right cursor right of cursor control align the line or selected text to center of the screen यह भी सही है control and insert link यह सही नहीं है insert link के लिए क्या हो तर control K होता है ना कि L होता है वो तो control L से left alignment हो जाता है तो आपसे क्या बोच्छा है consider the following shortcut की MS Word और यहां पर कौन सा correct है तो 1, 2, 3 यह तीनों correct है इससे भी जो control plus shift यह जो font वाला दबाओगे word में तो आपका एक-एक जो है font आपका increase करेगा unit नहीं 10, 12 उस हिसाब से बढ़ता है वो एक-एक unit बढ़ता है इससे ठीक है तो answer हो जाएगा आपका 1, 2, 3 सही है आपके हाँ average यह formula लगा लगा गया है इसका output बताओ क्या होगा हाँ उससे increase होता है एक unit इसका बताओ क्या होगा इसका answer देखते हैं कौन बताता है class में भी mcq मैंने इसको कराया है इसको class में भी मैंने कराया है चार आएगा चलो यहाँ पर देखो conditional operator लगा है क्या लगा है conditional operator ठीक है इसमें क्या 12 greater than 16 क्या है क्या 12-16 से बड़ा है नहीं न क्या है false आएगा इसका न condition false आएगा false का मतलब होता है 0 तो यहाँ पर हो जाएगा 3, 0, 9 अब अगर इसका average लेगा जाएगा तो 3 प्लस 0, प्लस 9, 9, 3, 12 बटे 3 और 12 बटे 3 कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा तो answer क्या हो जाएगा बच्चो A answer होगा यह ध्यान रखना बहुत बढ़िया सिमरन यह class में मैंने कराया उसके बाद भी 4-5 option होगा ऐसे कैसे for which purpose shortcut key n is used during the slide so in ms powerpoint n किसके लिए use होता है सिर्फ n बोला है shortcut key n move to previous slide or animation move to next slide or next animation select the previous letter select the next letter क्या होगा इसका सही जबाब देखो n जो होता है जब slide सो कर रहे है उसी समय अगर n दबा रहे हो तो नए slide पे आप पहुँचते जाओगे next slide and next animation पे आप आ जाओगे be answer correct होगा चलो next question है एक अस्थानिय टेलीफोन नेटवर्क के तारों पर digital data संचारित करके इंटरनेट का उप्योग प्रदान किया जाता है इंटरनेट एसेस बाइट ट्रांस्मीटिंग एडिजिटल डेटा ओवर दा वाइरस और वाइर ओफ लोकल टेलीफोन नेटवर्क जिसको हम पी अस्टी एन बोलते हैं पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क ठीक है प्रोवाइड बाई कौन सा सर्विस आपको दिया जाता है जिस पर डिजिटल डेटा आपको ट्रांस्फर किया जाता है बहुत ही बढ़ियां बहुत जबर्दस्त आमसर आ रहा है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन डिएसल जो होता है इसी पर काम करता है बंधू डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन अगला है विच वन अप दो फॉलोविग इस नाट ए फंशन ओफ नेटवर्क लेयर धीरे धीरे बोलता हूं हमत नहीं हो रही है विच वन अप दो फॉलोविग इस नाट ए फंशन ओफ नेटवर्क लेयर जो आपके OSI मॉडल में ठीके OSI मॉडल में साथ लेयर होती है जैसे सबसे लास्ट होता है फिजिकल लेयर मुझे बताना फिजिकल के बाद क्या होता है डाटा लिंक लेयर इसके बाद क्या होता है डाटा लिंक के बाद कोई बताएगा डाटा लिंक लेयर के बाद कौन सा लेयर होता है हाँ बहुत बढ़िया डाटा लिंक के बाद आपका नेटवर्क होता है नेटवर्क के बाद आपका ट्रांसपोर्ट होता है और ट्रांसपोर्ट के बाद क्या होता है सेशन होता है ठीक और सेशन के बाद क्या होता है सेशन के बाद क्या होता है लास्ट अप्लिकेशन होता है सेशन के बाद आपका प्रिजेंटेशन होता है और last आपका application होता है ठीक है यह आपके क्या है network OSI model तयार किया गया था किसी भी network जो आपके internet से कोई device communicate करती तो इसके थूँ आपके उनका data transfer होता है तो वही बोला इसमें कौन सा feature जो है वो network layer का नहीं है तो answer क्या दे रहे हो तुम लोग open system interconnection साही बात हो ASI model उसी का बोला error control जो होता है वो error control आपका किसका होता है वो network layer का नहीं होता है वो transport layer का होता है error control D answer सही होगा हाँ transport और data link layer में होता है error control ठीक है error control जो होता है transport इसमें होता है और इसमें होता है इन दो layer में error control की कामिंग होती है जो भी error आपके signal में जा रहा है मिप्स का क्या होता है मिप्स के cpu का एक तरह से बोला जाए speed न आपा जाता है तो मिप्स का full form क्या है marginal input storage नहीं यह भी पढ़ा है million of instruction per second एक second में कितना instruction जो है वो execute कर रहा है उसी को millions of instruction per second बोला जाता है मिप्स भी answer सही होगा इसका अब देखो यहाँ पे आपसे binary to octal पूछा है क्या पूछा है बच्चो binary to octal जल्दी से इसका जवाब मुझे चाहिए मैं बताऊंगा नहीं इसका बताओ इसका सही जवाब मुझे answer में बताओ क्या होगा 62525 आयूस बहुत बैतरीन तुम तो हमें लग रहा है कि कुछ करोगे हमें लग रहा हैạo कि नदकर चाहिए अब रया हम लोग पिएर बना लेते हैं 3 यह हो गया 3 यह हो गया 3 हो गया 3 यह हो गया यह बच गया तो कोई दिःकत ने उसको छोड़ दो उससे मतलम नहीं है 110 क्या होता है बंवनलित है आपको धिरू वन देखो जब आप करोगे 0000 3 बिट में 001010 0011 00 0000 आपका क्या हो गया 00123 और यह 4 होता है 1015 होता है 110 आपका 6 होता है तो यह क्या हो जाएगा 0010 आपको देखो 0010 अगर मैं कम होता है आपके 2 होता है और 101 कहें तो 101 आपका 5 होता है फिर 010 कहें तो यह 2 हो जाएगा और 101 कहें तो 5 हो जाएगा तो 62525 यह आंसर होगा सभी का आया कि नहीं C आंसर करेक्ट होगा एकदम बढ़िया चलो बहुत बढ़िया आयूस आज़ा तो हमारी भी हेल्प हो जाएगे वेक्यूम ट्यूब्स वेर रिप्लेस बाई ट्रांजिस्टर इन नहीं नहीं वेक्यूम ट्यूब्स वेर रिप्लेस बाई ट्रांजिस्टर इन वेक्यूम ट्यूब्स को ट्रांजिस्टर से कवर रिप्लेस किया गया था फर्स जर्नेशन में वेक्यूम था तो सेकेंड जर्नेशन में क्या आया था ट्रांजिस्टर आया था तो क्या दोगे जबाब सेकेंड जर्नेशन आफ एक कंप्यूटर मेरे नंबर पर भेज़ दो ठीक है? आजाओ What name has been given to the first super computer made in India? Made in India पहला super computer क्या नाम है? जल्दी से बताओ परम 8000 जो था परम 8000 जो था वो पहला super computer था ठीक है? परम जो 8000 था वो पहला super computer था किसके द्वारा बनाया गया है ये बताओ मुझे ये परम जो है परम सिरीज जो है वो कौन बनाता है? परम जो सिरीज है वो उसको कौन बनाता है? बनाने वाला कौन है? आसीज पूने में है चरब पूने में तो है मौसम बिभाग वाले में ठीक है भारत मौसम बिभाग सास्था पूने में है ये सिद्धार्थ बनाता नहीं है सिद्धार्थ तो भारत का पहला बनाया जाने वाला यहां पर कम्प्यूटर है सिमरन बहुत बढ़िया सीडेक ठीक है सीडेक का फुल फर्म बता एक बार सब तो बता दिए सीडेक बनाता है और सीडेक का फुल फर्म क्या होगा यह भी पूछा है सीडेक का फुल फर्म क्या होगा Center for Development कि एडवांस कि कम्प्यूटिंग ठीक है चलो फोर बिट किसके बराबर होता है और बाइट किसके बराबर होता है और बाइट किसके बराबर होता है आठ बिट के बराबर एक बाइट होता है एट बिट बराबर वन बाइट होता है अगला बोला which one of the following is a secondary storage device इसमें से कौन सा secondary storage device है बस RAM जो होता है वो secondary नहीं है compact disk, floppy disk, hard disk 1, 2 और 4 ये सब ही क्या है आपके secondary storage device है तो 1, 2, 4 कहा है 1, 2 का 4 हो गया देखो 1, 2 का 4 अब आओ HDMI इसका पहले full form बताओ क्या होता है, ये भी पूछ सकता है और SDMI एक connector जो होता है उसमें number of pin मैंने आपको पहला जो आर्किटेक्चर्स अब जाहेद पढ़ा रहा थे जहां पे मैंने आप सभी को क्या बताया था कि एक-एक करके port बताया था parallel port कैसा होता है ठीक है, उसके बाद से serial port कैसा होता है, SDMI कैसी होती है, USB कैसा होता है वहाँ पे मैंने आपको बताया था तो high definition multimedia interface होता है ठीक है, अब जो पहले VGOG आता था, अब maximum eligibility जो घर में TV आ रही है वो connect करने के लिए, जैसे इसमें HDMI, in और HDMI out, दोनों होता है तो पहले जो CPU आते थे, उसमें HDMI क्या होता था, out होता था, in नहीं होता था, लेकिन आज के समय में in out, out दोनों आ रहे है ठीक है, तो इसके pin संख्या कितनी होगी, ए में pin संख्या कितनी होती है पढ़ाया है कि नहीं तुम लोग के ये बताओ ये मत बोलना सर नहीं पढ़ायो तो जबाब मिलना चाहिए मुझे नहीं पढ़े हो, इसका मतलब तुम लोग की गलती है नहीं, नहीं 19 होगा, number of pin जो A type का connector होता है 19 pin होता है उसमें अभी एक boolean algebra से question आ गया, तब इसके लिए एक दन, ये न करना कि सर, ये कहां से आ गया boolean algebra अगर इसको solve करोगे boolean algebra को, तो क्या आएगा चलो, ये A का compliment तो होगा इसमें और B का compliment भी होगा जब A से multiply होगा तो A और A का compliment छीक है यहाँ पे देखो ये जो है ना ये compliment नहीं है इसका compliment न रखना है sorry, sorry, sorry यहाँ पे ये compliment नहीं है ये compliment है ये आपका ये compliment नहीं है वो ऐसे arrow लगा है, मतलब bracket लगाया गया है वो A compliment A plus B लिखा है ये होगा A का A और A compliment B तो ये चीज क्या हो जाएगी ये आपकी हो जाएगी 0 A compliment A जो होता है वो 0 होता है और A compliment B जो हो जाएगा तो A compliment B वाला आपसर हो जाएगा A ठीक है चलब पैरलल पोड यूजली आर नौट यूस्टू नहीं पढ़ा रहेगा कुछ दिन अभी कब तुम लोग का कोर्स हाँ इसका तो हो जाएगा ये अभी UPPC L रहेगा पैरलल पोड यूजली आर नौट यूस्टू कनेक्ट जो पैरलल पोड होता है पैरलल पोड किसको नहीं कनेक्ट करेगा देखो स्केनर भी होता है प्रिंटर भी होता है सीडी राइटर भी होता है पैरलल पोड में लेकिन मॉडन कहां पैरलल पोड से कनेक्ट होता है या तो USB पोड से होता है ना Which of the following is responsible for reassembling received packet at a recipient computer कौन ये काम करता है बताओ निमलिकित में से प्राप्त करता है computer पे प्राप्त packet को पुना संयोजित करने के लिए जिम्मेदार होता है कौन दोख वही है TCP नहीं IP नहीं होता है जो TCP होता है TCP का काम क्या होता है कि यह जो आपके जो भी information उसको packet में divide कर देता है और IP का काम क्या होता है उस packet को लेके जाता है जिसको पुना होता है delivery होता है IP होता है फिर जैसे ही आपका delivery पहुंचता है जैसे packet के form में पहुंचेगा क्योंकि एक system पे मालों किसी ने कोई information भेजा यह system information भेज रहा है इतना बड़ा information है तो इसको packet के form में जाएगा तो IP address लेकर इसको पहुंचा देगा तो यह packet के form में ऐसे अलग-अलग packet रहेगा इसको फिर से TCP क्या करेगा अरेंज करता है तो यह क्या जाएगा काम किसका है अरेंज करना उसको packet में तोरना इसी का काम होता है transmission control protocol बी का ही काम होता है internet explorer was launching internet explorer कब launch किया गया था Microsoft acknowledgement भी बेशता है acknowledge AC के जो signal होता है कि आपका packet जो है सही ढंग से हमारे तक प्राप्त हो गया है निश्शिन्त रहें ठीक है 1995 में ठीक है 1995 में इसका Microsoft ने internet explorer को launch किया था the network is overloaded with enormous data sent by many computer within the network the inability of network to deliver the data is tomas जब आप किसी network पर ठीक है सबी computer बहुत सारे data एकी साथ भेज देंगे तो इस network का एक हालत हो जाएगा और data को वो deliver नहीं कर पाएगा उस हालत को क्या कहते हैं जैसे कहा जाए आप ट्रैफिक में चल लए हो माज़ों ट्रैफिक सिगनल हो गया तब लाइल लग जाती है कि नहीं पूरी गाड़ियों की तो कोई आके अधर उधर तो जा नहीं पाता है तो वही बात हो जाता है यहाँ पर congestion हो जाता है network में congestion की स्थिती पैदा हो जाती है और data आपका deliver नहीं हो जाता है इसलिए कभी कभी phone करोग जब मिलाते हो जब कहता क्या है कि यह network जो है congestion की स्थिती में है deadlock अलग होता है deadlock आपका जो होता है वो operating system में होता है जब process किसी को deadlock की condition क्या है कि कोई एक process है कोई एक resource है इस resource की जरुवत इस process P1 को भी है और resource की जरुवत इस process P2 को भी है लेकिन अभी और प्रोसेस जो है पीवन जो है resource को P1 ले रखा है और P2 इसके इंतजार में है ठीक है लेकिन यह इसको छोड़ नहीं रहा है और P2 को जरुवत जब कि क्या हो जाएगा एक तरह से यह deadlock condition बन जाती है और P1 जो है नहीं सपोज करो P1 ने एक यह R1 resource ले रखा है ठीक है और R2 जो resource है सपोज करो R2 resource P2 ने ले रखा है P1 को जरूरत है इसको तो यह नहीं छोड़ रहा है और P2 को जरूरत है इसको R1 resource की तो यह नहीं छोड़ रहा है तो इस case में deadlock condition बन जाती है मान लोग P2 को जरूरत है इसको लेकिन उसको P1 ने ले रखा है और R2 को जरूरत है किसको P1 को ठीक है तो R2 को P2 ने ले रखा है तो इस वजह से यह इसके लिए wait कर रहा है और यह बेचारा इसके लिए wait कर रहा है तो यह waiting कभी खत्मी नहीं होगा जब छोड़ेंगे नहीं जब तक तो यह deadlock condition हो जाएगा which was which of the following option act as a barrier between local area network and internet land or internet के बीच में barrier का काम कौन करता है जो होता है मतलब जो आपका लेन है local area network है और इंटरनेट के बीच में जो आता है वह firewall आता है ठीक है security purpose के लिए disk cleanup tool क्या है यह मैंने बताया है जब software का disk cleanup tool आपका क्या है utility software है जो आपके system software का ही part कहलाता है next the abbreviation OSI यभी आभी आपने देखा OSI का मतलब होता open system interconnection open system interconnection OSI का full firm क्या आता है open system interconnection चलो the removal of error from a program इस काड़ error से program किसी program से error को निकालना मतलब bug ढूरना क्या कालाता है debugging कालाता है एक program की बात हो गई लेकिन patching भी उसी प्रकार का काम है जैसे क्या होता है कि patching software पे आता है suppose करो आपका कोई भी software है security है जैसे mobile की आपकी तो उसमें उस पूरे software क्योंकि software में धेर सारे program होते है एक program में bug ढूरने को debugging कहा जाता है पूरे software में जितने भी bug है उनको ढूर कर और उनको सही करने के लिए patches software फाइल बनाई जाती है जो बाद में आपके यहां देखते हो update जबाता है ना आपके operating system का तो उसमें लिखा जाता है patching file इसकी इसकी तो उससे जितने भी आपके advanced patches में आपके क्या होते है कि bug भी दूर होता है और उसके जो advanced features होते है वो भी आपके क्या हो जाते है add कर दिये जाते है उस particular software के तो वह patching कहलाता है ठीक है यह ध्यान रखना तो इसका answer debugging होगा तो आज 40 question ही रखते हैं कल और भी questions को कर लेंगे और इसके जो PDF है वो मैं लगवा दूँगा 100 question की PDF लग गई है साहथ दूसरे 100 question की नहीं लगी होगी मैं एक बार आज देख लूँगा तो उसे भी मैं लगवा दूँगा ठीक है तो इस question को आप लोग अच्छे से पढ़ना समझना क्योंकि जितना question last में mix में करा दूँगा तो overall बाकी MS office से जितना होना था मैंने करा दिया 200 question बहुत होता है office से चले ठीक है ठीक है ठीक है तो चलो मिलते हैं कर रात त्री आठ बजे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नहीं दिरन जी आप recorded में जाओ सौ question लगा है study material में जाओ वहाँ computer वाले में जाओ और सबसे last में देखो साइद लगा है मैंने देखा था update करने जरूरत में update करेंगे तो पुराना update हो जाता है update मत करना नमस्तार मैं आसी स्पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बार सेशन को जोड़ा तरीके से सेर कर दें मैं live आ चुका हूं very very good evening धिरजी पारूल जी धिरेंद्र जी हाँ class आपकी running हो चुके है चलिए अब दोड में सामिल हो जाईए सभी लोग आई उजी good evening सभी का स्वागत है अविनो जी नमस्का है सुरज जी good evening हितेंद्र जी हरहर महादेव सभी लोग एक बार सेशन को सियर करें फिर class को हम लोग स्टाट करते आज साथ प्रशन है तेजी से बढ़ेंगे नहीं तो प्रशन हो नहीं पाएंगे और रेडी हम लोग से साथ मिनट लेट है ठीक है चलिए पहले तो स्विच फ्लाइट मोड में फोन कर दिया जाए of the following menu include delete row column and delete cell delete table option यह किसके अंतरगत आता है किस मेनू के अंतरगत आएगा insert में page layout में layout में या design में जल्दी से बताईए कि menu delete करना row column delete करना cell delete करना या table को ही delete करना किसके अंतरगत आएगा नहीं insert में तो table insert का option आता है ठीक है आप जब table को insert करोगे और फिर table पर double click करते हो तो एक अलग से आपका layout खुलता है उसमें क्या खुलता है layout वाला आपका खुलता है अब कभी करना जब insert में जाना और menu को जब उसमें table को insert करोगे आप ठीक है page layout में जाना और उसके बाद से आपका जो table insert है उसमें insert में जाना जो table पर insert करोगे आप लोग और insert करते ही आपका क्या हो जाएगा वहाँ पर जैसे insert करें table जैसे बनेगा design और layout एक्स्ट्रा बन जाता है तो layout वाले पर जब जब जाओगे तो वहीं पर delete to lead का option आता है जैसे आप table insert में जाके table insert करेंगे insert जैसे बनेगा वैसे यहाँ पर design और layout का menu अलग से आपका बन जाता है इसके लिए ठीक है तो answer इसका C होगा अगला जब आओगे which was the following statement is true for valid email address के लिए क्या सही है जल्दी से बताओ email address are not case sensitive email address can sensitive नहीं होता है case sensitive मतलब small or capital का कोई भी फर्क ना पड़े यह बोला email address are not case sensitive ठीक है तो इसका सही क्या उत्तर होगा बोला है कि true क्या है एकदम यह सत्ते बात है कि case sensitive नहीं होता है case sensitive हो जाएगा तो आप चो भी email डालोगे चाहिए आप ऐसे डालो डबल ए के एस एच एच ए एड़ रेट जीमेल डाट कॉम ठीक है या capital में डालो या small में डालो ठीक है दोनों आपका लेगा इसमें कोई case sensitive नहीं चलता है अपर के slower case से नहीं होता है यह आपका क्या है true है बोला email address are not unique बोला यूनिक नहीं होना चाहिए यूनिक होना चाहिए तो false है ना यह कैसे बोल ले हो बोला है not unique email address same कैसे हो सकता है दो लोगों का कभी भी same नहीं होता है unique होना जरूरी है question जूम कर दिया करें email address can have hyphen as a first character नहीं first character hyphen नहीं हो सकता है यह भी false है space are allowed between the character in email address नहीं space भी allow नहीं है आपका चीक है यह ध्यान रखना तो case sensitive नहीं होता है इस बात को जरूर आप लोग ध्यान रखिएगा यह answer correct होगा इसमें बोला है English नहीं है क्या है इसका चलो English में बता कप्रियोग paragraph कि पहले अक्षर को एक से अधिक line में फाइल आने के लिए किया जाता है वही बात है कि जो आपका letter किस का use हम करेंगे जिससे आपका क्या हो जाएगा जो letter होगा वह paragraph कि कई line में हो जाएगा कई line में हो जाएगा यह तो करा रखा हूं आप लोगों को यह करा रखा हूं drop cap हो जाएगा drop cap which brand of computer first use the combination of GUI and mouse together कौन से ब्रांड का computer सबसे पहले graphical user interface के साथ mouse का उपयोग किया था IBM बैबेस computer मेसिन टॉस या Microsoft Windows क्या इसका सही जवाब होगा एक बार महादेओ का नाम लीजिए और session को share करिए फोर का A होगा IBM होगा अच्छा चलो गलत दे रहे हो सब के सब मेसिन टॉस होगा ठीक है यह मेकिन टॉस जो है आपका इस computer में सब से पहले GUI और mouse का एक साथ यूज किया गया था यह ध्यान रखना सी आमसर करेट है which of this is a scripting language scripting language कौन सी है पास्कल पार x86 या c has c sharp 24 जनावरी 1984 को उतारा गया था एपल के द्वारा में सिन्टॉस इसमें आप बताओ क्या सही आंसर होगा पांच का डी दे रहा है scripting language c sharp जो है यह आपका scripting language नहीं object oriented है लेकिन पाल जो है यह आपका scripting language है जो java script जैसे यूज होता है वह ऐसे ही आपका पाल language भी है लेकिन java scripting नहीं है जावा script अलग से एक language होती है वह है scripting language तो यह scripting language है चलो अब आओ which of the following HTML code is not valid इसमें से कौन सा HTML code valid नहीं है इसमें से कौन सा HTML code valid नहीं है इसमें से कौन सा HTML code valid नहीं है फ्रेम सेट COLS 100-150 ठीक है फ्रेम सेट विट्थ 16-84 फ्रेम सेट रो 16-84 ठीक है उसके बाद फ्रेम सेट कॉलम्स 16-84 अब ही हम जान रहते संब के साथ वही answer देंगे जो गलत होगा ठीक है यहां जो है column को column नहीं लिखा जाता है वो C O L S E लिखा जाता है उसको D answer आपका गलत होगा यह एकदम ठाटता है कि आप लोग गलत दोगे क्योंकि column को row को row लिखा जाता है column को C O L S E लिखा जाता है D answer आपका गलत होगा इसमें आजाओ formula C3, C4, C5 को अगर copy करे कहां से C7 से लेकर E7 में तो क्या होगा इस सभी जामते हैं एक question मैंने करा लखा है तो क्या होगा यहां से C7 से वह न 3 से 4 कम है वह से E7 में E3, E4, E5 हो जाएगा E3, E4, E5 हो जाएगा E3, E4, E5 हो जाएगा option A correct हो जाएगा यह भी question करा चका हूँ rdbms का full form क्या होगा rdbms का full form नहीं full form भी बता दो और यह बूचा है कि rdbms में डेटा को कैसे संग्रहित किया जाता है न तब डेटा कैसे store होता है डेटा कैसे store होता है एक बर सभी लोग share करो इसको हाँ relational database management system डेटा बेस management कि सिस्टम यह इसमें जो भी डेटा होता है वह टेबल के फॉर्म में होता है किस फॉर्म में होता है टेबल के फॉर्म में डेटा होता है सी आंसर करेक्ट होगा अगला कॉश्चन है निमलिखित में से कौन सा विकद करतनों को सत्यता का सबसे अच्छा वरन करता है Microsoft PowerPoint slide को orientation portrait के रूप में सेट नहीं किया जा सकता बोला कि जो PowerPoint है उसमें slide का orientation हम portrait नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं बाई लेकिन by default land escape होता है तो कर तो सकते ही है तो यह तो सही है न यह सही है वो बोला कि सत्यता को सबसे अच्छा वरन करता है प्रिष्ट संखे Microsoft PowerPoint presentation slide के उपरी भाग में डाली जा सकती है एकदम डाली जा सकती उपरी भाग में जो आपके पेज नंबर है वो उपर जो है वो भी डाला जा सकता है तो क्या हो जाएगा इसका आंस्वर कि चलो कि ठीक है यहां बोला कि portrait के रूप में सेट नहीं किया जा सकता लेकिन किया जा सकता है इसलिए चीज़ क्या हो हो जाई की गलत हो जाएगी तो पहला गलत हो जाएगा और दूसरा सही हो जाएगा ओर यहां हम हाँ दूसरा वाला तो सही होगा ही तो C answer correct होगा अच्छा अब आओ class C IP address use IP address जो होता है class C का वो कितना bit use करेगा class C IP address use bit for network ID एक network ID होता है फिर आपका host ID होता है ठीके आपके जो होते हैं वो आपका कितना चार like update होता है चार like update IP address में तो उसमें आपके class A में पहला like to join network ID का होता है बाकी host ID का होता है class B में चलें तो आपका जो दो like to do it होगा वो आपका किसका होगा network id का होगा 2 host का होगा और class c में आओगे तो आपका क्या हो जाएगा 3 आपके जो होंगे वो network हो जाएगे ये network id हो जाएगा network का हो जाएगा ये host का ID हो जाएगा ठीक है तो 8 8 8 8 का एक कोक्टेट होता है 8 bit 8 bit 8 bit 8 8 16 8 3 के 24 24 bit का network id होगा चलो 8 bit नहीं हो सकता है 8 bit नहीं होगा 24 bit होगा इसको मैंने पढ़ाया है theory class जाना उसमें मैंने पूरा ये division बताया है कि किसका subnet mask होगा c वाले का subnet mask क्या होता है ये सब question पूच्छन पूच्छन है तो उसको अच्छे से पढ़लो ठीक है जो प्रोग्राम के इस्ट्रक्छन होते है उसको बाइनरी में रिप्रेजेंट किया जाता है कहां पर इस्टोर किया जाता है from which they are fetch and decode and executed by the CPU कहां इस्टोर किया जाता है फिर वो वहां से fetch किया जाता है CPU के दोरा उसको decode और execute किया जाता है internet वाले नहीं computer network वाले में पढ़ाया हूँ कहां पर computer network की जो चार class है उसी में ये last class में मैंने बताया है क्या होगा इसका answer बहुत बढ़िया memory होगा a answer होगा क्योंकि कोई भी आपका जो instruction है प्रोग्राम का वो memory में store होगा वहीं से आपको टैकर होगे बोले which material is used to manufacture computer chip computer में जो भी ICOC chip बनती है उसमें क्या use होता है silver, iron, gold या semiconductor तो आप क्या कहोगे semiconductor chip होती है silicon और germanium की maximum devices जो होते chip जो है इनी की बनती है the answer correct हो जाएगा अगला प्रोशन है ALU किसका part है ALU जो है arithmetic logic unit ये किसका part है CPU का control unit का memory क्या या none of these ALU किसका part है मैंने आपको architecture में पढ़ाया था न ये आपका CPU होता है CPU में ही control unit arithmetic logic unit आपके होती है registers होते है तो ये CPU का part है किसका part है CPU का part है yes correct answer होगा USB का पूर रूप क्या होगा USB का full form क्या होगा जल्दी से बताइए हाँ arithmetic logic unit एक बार share करो सभी लोग universal serial bus क्या होगा universal serial base नहीं होता है universal series bus नहीं होता है sequential bus नहीं होता है serial bus होता है universal serial bus होता है B answer correct होगा बहुत बढ़े हैं सभी लोग B के साथ जा रहे हैं अगरा है which key delete the character to the left of the cursor cursor के left में cursor के left से अगर delete करना हो तो कौन सा इसमें से हम लोग use करते हैं बताओ left से अगर यहां पे cursor है left का full character आपको delete करना है तो कौन सा use करोगे back space से ही तो left delete होता है और right वाला जो होता है वो आपका delete से delete होता है right वाला delete से delete होता है तो answer B दोगे इसका the click lock property of a mouse जो click lock property है वो mouse की क्या हो तो अजय को तो click lock property क्या है बोला है आन अडिस इनमें से कोई नहीं पहले देखे लोगो तो इनमे से कोई सा allowed to prevent item from getting click घिके allowed to set a password for item नहीं allowed to drag without holding mouse button ठीके क्या होगा click lock property allow to drag without holding mouse button को बिना hold किये आप क्या कर सकते drag कर सकते कोई चीज ऐसे खीच के drag कर दो D answer होगा EBCDIC ये प्रकार का unique code होता है EBCDIC मतलब जैसे आपका ask I code होता है वह ऐसे EBCDIC होता है इसको मैंने number system में पढ़ाया है इसका full form क्या होगा इसका full form क्या होगा ये 8 bit का होता है कितने bit का होता है 8 bits का होता है तो इसमें total कितने character क्यों कर सकते हो code total 256 character को code कर सकते हो अब इसका करेक्टर के कोडिंग होती है extended binary coded decimal interchange क्या होगा इसका answer E, B, C, D, I, C किसमें है D answer होगा कि C होगा extended binary coded decimal interchange code हाँ, code होना चाहिए extended binary coded यह coded होगा decimal interchange code यह आपका D answer करेक्ट होडा आएगा चलो अब बोला which of the following is a non-volatile computer storage device containing magnetic disk of platters rotating at high speed किसमें आपके कौन सा magnetic disk होता है कौन सा storage device है जिसमें magnetic disk होता है वो platters उसमें rotate करते हैं high speed से तो platters किसमें होते हैं hard disk में मैंने बताया था ना ऐसे आपके जो लगे होते हैं उसमें वो आपके क्या होते हैं platters होते हैं यह सब क्या है आपके platters होते हैं ठीक है, तो यह hard disk होता है, यह क्या होता है, hard disk होता है, D answer correct हो जाएगा, दल्लीगर right to use software, जो आपको लिगर right मिलता है, किसी भी software को use करने के लिए, based on specific restriction in guaranteed YA, किसके थुरू, software privacy policy, software license policy, software password manager, software log, यह दोनों तो नहीं होगा, अब software privacy policy होता है, या software license के थुरू होता है, B answer बहुत बढ़िया, जो भी आपको rights मिलता है, तो वो software के license, क्योंकि उस software का license होता है, तो उसके legal customs condition होते हैं, कि आपको उसको कैसे use करना है, तो यह आपका सही होगा B, ठीक है, B answer correct होगा, booting the computer system is a process, booting जो है, एक प्रकार का computer system का process है, जिसमें क्या होता है, bring an operating system from hard disk to main memory, या bring an operating system from main memory to hard disk, bring all user data from hard disk to main memory, या bring all user data from main memory to hard disk, इसमें आप क्या कहोगे, क्या सही जबाब होगा, जल्दी से बताओ, हाँ, बहुत बढ़िया, जो आपका operating system जो होता है, basically कहां राता है, बेसिकली आपके hard disk के drive में राता है ना, लेकिन जब boot होता है, तो वो memory में लोड होता है, वो memory में जैसे आपका क्या कोई भी application, चाए MS word हुआ, चाए MS powerpoint हुआ, वो आप कहां आपका दिखता है, किसी ना, किसी drive में ही राता है, लेकिन जब उसको open करते हो, तो किस में open होता है, वो main memory में open होता है, वैसे ही जब आपका boot होता है, तो hard disk से आपका operating system main memory में आता है, ए आंसर correct हो जाएगा, disk scheduling algorithm, फीफो, एक disk scheduling algorithm है फीफो, ठीक है, उसका क्या है, इसका मतलब क्या है, फीफो, का भी मैंने कल ही बताया था, first in, first out, few in, few out, frequently, infrequently out, या first in, first out, क्या होगा, fast in, fast out, तो ये तो होता नहीं है, ये होता नहीं है, ये भी नहीं होता, भी answer correct होगा, first in, first out होगा, सिस्ट में अगला क्वेटल मुझे दिखने रहे हैं सिस्टम बंद हो चुक आफ लोक प्रीट शैस्टेम ट्रिय इसमें बोला compiler के संदर्व में RTL का मतलब बताईए RTL क्या होता है जल्दी से बताईए RTL एक तरह से जो compiler होता है compiler अपना जो भी चेक करता है एक तरह से वो किसके help से करता है RTL के help से करता है RTL runtime library होता है क्या होता है runtime library होता है जो compiler को help करता है यह ध्यान रखिएगा which of the following software उसी में सभी syntax होते हैं उसके grammar होते हैं which of the following software collect the information from a computer and transmit into man in the middle बताओ इसमें से क्या होगा हुआ निमन में से कौन सा software computer से जानकारी एक अठा करता है और इन में से man in the middle को संचारित करता है दो मिनिट रुके एक बर्ब सिस्टम को हम on कर लें इसका अंसर आप लोग बताईए दोखो फॉर्ट बॉम्म यह तो सब बाई वाईरस है बूट सेक्टर वाईरस यह भी बूट सेक्टर में बाईरस जो पाए जाता वो है memory resident वाईरस हो गया spyware spyware है यह भी एक प्रकार का वाईरस software है जिसका कामी होता है spy करना ठीक है spy का मतलब बिना आपके knowledge के या आपके system में install हो जाता है यह आपके जितने भी information है ठीक है वो सभी information को लेकर चुरा कर दूसरे को दे देता है इसी को spyware कहा जाता है यह भी एक तरह का क्या है malicious software है ठीक है मतलब वाईरस है बिना आपके मर्जी से आपके system में install हो जाएगा MS paint में कितने प्रकार का paint brush होता है कितने प्रकार का जब आप paint brush पे click करोगे तो कितने प्रकार का होता है 9 प्रकार के paint brush होते है कितने होते हैं 33 का grouping होता है 9 प्रकार के paint brush होते है comment करो भाई तुम लोग के comment नहीं दिख रहे हैं कहां गए सब चलो अगला question which of the following statement about assembling language are correct assembly language के बारे में कौन सा सही है assembly language is a machine dependent assembly language is a machine independent सब्सक्राइब इनाड़ वह से सब्सक्राइबोग विय्टरण से तुर mor nov और फडिततो विष्पृर्ण नहीं द्शनाक्रोंन तो किसे सब्सक्राइब और अब ही कमेंट आपके आ रहे हैं ठीक है एसेमली लेंगवेज कैसा है यह एसेमलर जो होता है एसेमली को किस में गनवर्ट करता है मसीन में कनवर्ट करता है तो मसीन डिपेंडन है यह आपका आउनसार सही होगा इसमें बोलाग 1585 को 1580 जो है आपका क्या है decimal है इसको hexadecimal में convert करना है hexadecimal में convert करना है तो क्या करोगे 16 से divide करोगे 1580 को कितनी बार जाएगा बताओ 16 को divide करोगे 1580 को कितनी बार जाएगा 9 9 remainder बचा 1 ठीक है यह होगा उसके बाद से 16, 96, 90 remainder बचा 3 तो अब यह आपका हो जाएगा 6, 3, 1 ठीक है 6, 3, 1 तो यह ध्यान डखना जो hexadecimal होता है वो 10 के बाद आपका 10, 11, 12 यह जो है आपके change रहते हैं उसमें लेकिन सब कम है तो 6, 3, 1 आपका answer हो जाएगा यह hexadecimal होगा 1585 का 6, 3, 1 आपका hexadecimal होगा What is the size of destination address in a data frame of Ethernet जो Ethernet होता है उसमें जो एक data का frame होता है समोज करो जो data frame लेके जा रहा Ethernet उस frame की size कितनी होती है उस frame की size 6 byte होती है 6 byte का मतलब 6 into 8 आर्चा के 49 bit लेकर चलता है हो ठीक है 48 bit information लेकर चलता है तो कहीं आपका bit दिया रहे तो 48 bit हो जाएगा और 6 byte हो जाएगा चलो to which among the following 255, 255, 255, 255 0, assign to यह subnet mask होता है यह किसको assign किया जाता है DNS को none of these default gateway को यह subnet mask को यह किसको दिया जाता है यह किया है subnet ने DNS नहीं यह subnet mask का मैंने बोली दिया ना यह subnet mask होता है subnet mask of class B address ठीक है subnet mask of class B address जो होता है वो यह होता है DNS नहीं होगा यह subnet mask होता है DNS के लिए कोई subnet नहीं होता है DNS क्या करता है आपका domain name server है यह जो भी आप IP address होता है ठीक है उसका काम सिफ आपके system में होता है यह आपके जो आप क्या करते हो जो नाम डालतों मालों परिक्षा प्लस डाले इस परिक्षा प्लस को IP में convert करना translator का काम करता है IP में convert करता है बस यह which of the following OSI layer provide end to end error detection and correction अभी मैंने कल ही बताया था कि error detection correction किसमें होता है class C क्यों होगा ऐसा नहीं है subnet अलग होता है वहाँ देखना subnet जो मास को वो अलग होता है बहुत कम चांसे एक दो मैं करा दे रहा हूँ बहुत कम चांसे से ऐसे पूछेगा आपसे इसका अंसर जल्दी से बताओ भाई इसमें अभी कली तो बढ़ाता है error detection और correction किसका काम होता है transport layer का काम होता है error detection और correction किसका होता है transport layer का काम होता है ठीक है अच्छा उसमें क्या था subnet mask 255 255 255 अच्छा यह तीनों तक है तो यह c का ही होगा यह किसका होगा subnet mask c का ही होगा क्यूंकि एक ही host address बढ़ता है b का सही बात है यहां मैंने लिखा भी है यहां पर जो होगा यह c का subnet mask होगा अभी मैं मुझे ध्यान आया मुझे लगा 255 255 के बाद 00 है b का जो होगा वो यह होगा ठीक है और जो आपका a का होगा वो यह होगा ठीक और b c का जो होता है वो आपका यह c का subnet mask होता है यह भी आपका देखो यह in terms of digital certificate SSL stand for SSL आपके website के लिए किया जाता है security purpose देखे होगे कि जो आपका lock लगा होता है किसी website में ठीक है वहाँ पे हरे color से बन जाता है कि वो security है ठीक है देखे होगे lock तरफ से बना होता है यहां पर ऐसे जब भी search करते हो तो वो SSL certificate के through होता है आपका इस SSL को क्या कहा जाता है जल्दी से बताओ इस SSL को क्या बोला जाता है secure socket layer बोला जाता है कि आपकी website को secure कर दिया जाए secure socket layer बोला जाता है d answer correct होगा Ethernet का दूसरा नाम क्या है Ethernet जो cable होता है Ethernet लिखा Ethernet कर लो इसको Ethernet का जो होता है दूसरा नाम क्या है Ethernet का अगर बोला जाता है दूसरा नाम 023 है यह होता है यह कई बार question पूछा गया है बहुत से exam में यह question पूछा गया है इसको ध्यान दखना form to date subject field of email or card as जो आपके यह होते हैं कि किसको भेजना है to date subject email में इसको क्या कहा जाता है email header, email greeting, email information, email starter इन सब चीजों को क्या कहा जाता है यह email के इतना advance नहीं लेकिन हाँ कुछ जीजों में जैसे यह कहा है यह question आ सकता है यह क्या है fact वाले question है ठीक है यह आ सकता है यह आपका आ सकता है full form है उसके बास से मैं बोलू यह यह भी आपका मुस्किल है यह नहीं आएगा यह आपका आएगा जब आपके all level equivalent पूशता all level equivalent अगर कहीं आपका exam होता तो यह question आता ठीक है यह भी all level equivalent आता यह भी all level के equivalent question है ठीक है तो यह questions आपके आने में chances नहीं है आ जाओ यह देख लो इक बार यह आपका आ जागा क्यूंकि यह fact basis पहें केबल पे है और केबल का नाम होता है मैंने जब पढ़ाया एसाइड केबल वहाँ बताया है 8.802.3 इसको बोला जाता है इसको बोला जाता है email header यह सब कुछ head पे होता है तो इसको email header बोला जाता है telnet telnet के बारे में मैंने बताया last class में ही बताया आप लोगों को कि telnet क्या होता है telnet के थू ही आपके जितने online exam है वो conduct किये जाते है askdex भी एक तरह का telnet पे ही चलने वाला जो है क्या है आपका software है तो telnet का मतलब होता है remote login क्या होता है जो remote login होता है C answer सही होगा चलो बहुत बढ़िया अगला प्रस्थ नहीं है रहा e-commerce, e-learning, e-banking, m-commerce etc. belong to which of the following service यह question आ सकता है ठीक है यह जितने भी e-commerce हो गया e-learning हो गया, e-banking हो गया m-commerce हो गया यह सब किस से बिलॉंग करता है business service से, user service से, internet service से या e-service से हाँ, यह सभी जो है e-services है, e-sewाएं है यह सभी किस के अंतर गताएंगे e-sewाएं के अंतर गताएंगे d-answer सही होगा इसका e-services है which of this is a bootloader for windows 10 देखो, इसमें से कौन सा bootloader boot का का काम करता है जो boot को load करता है एक तरह से ठीक है, वो आपका क्या होता है bootloading process जिसके अंतर गत होता है वो आपका इसमें से क्या है software है देखो, इससे पहले sunscreen में, 7 तक जो आता था वो anti-ADR software होता था वो loading का का काम करता था जब भी आपका operating system load होता है जिसको boot process बोलते है वो इसी software के थुरू होता था लेकिन आप यह पहले Vista में होता था, Windows Vista Windows Vista के बाद Windows 10 में आने लगा है Windows 10 में भी आने लगा है तो boot MZR जो software है यह loading का का काम करता है boot MZR the smallest unit of information about a record database is card smallest unit of information about a record of database इसका database का एक छोटा सा unit record जो होता है वो क्या कहलाता है record को क्या कहते है बोला ना यहां पे about a record in a database is card record को क्या कहा जाता है जो record होता है उसी को field कहा जाता है क्या कहा जाता है field कहा जाता है sell नहीं sell तो छोटे छोटे होगे ना which of the following best describe a network in which company data and application are stored at off-site data center data access over the internet ठीक है समझ गया यह क्या है किसका example है उस तकनीक को क्या कहा जाएगा network in which एक company जो है अपना data चाहिए application store कर सकती है करती है off-site the data center ठीक है and access over the internet मतलब अपने data center से बाहर उसको क्या करती है store करती है और internet के थूरू उसको हम access कर सकते है access storage को क्या कहा जाएगा जैसे आपका MI MI में क्या है आप जब mobile लो MI login है तो वो उसका data किस पर रता है MI cloud पर होता है तो उसको cloud computing कहा जाता है ठीक है सभी data आप किसी भी कोई भी device लो वो चीज़ लॉग इन कर लो आपका MI account तो आपका पूरा data आ जाता है तो C answer correct हो जाएगा RTF RTF क्या है MS Word का file format है MS Word का जब आप save करने जाओगे तो वहाँ पे भी कई file format आता है उसी में एक RTF भी file format है इसका full form क्या होगा अभी 38 question पे हम लोग हैं बताओ 60 प्रस्न लेके आये थे Rich text format इसका full form होगा Rich text format To connect a network of similar protocol Are used एक ही protocol के ठीक है एक ही protocol से चलने वाले कई दो अलग अलग network हैं उनको जोडने के लिए किसका यूज़ करेंगे router का bridge का gateway का या dialogue का तो एक ही protocol को जोडता है bridge आ राउटर जो होता है यह अलग अलग different network को जोड़ता है एक के को जोडने में वाला puisqu düşHHHH योटर जो जोडता है एक्सल वाउक्सी डाकूमेंट ऊरी स्टोरी ने फाई इस काई अ के एक्सल वाक्सीट डाकूमेंट आए इस 팔 इस काई क्या का जाता है जो worksheet होता है उसको क्या कहा जाता है जो worksheet होती है जो excel worksheet document और store in a file उसको workbook कहा जाता है जिसमें आपके sheet आपकी collected रहती है उसको workbook कहा जाता है what is the purpose of providing draft folder in email system email system में draft folder जो दिया गया हो किसके लिए है to save unsent mail to store spam email to save a copy of sent email to store deleted email किसके लिए होता है draft वाला बहुत बढ़िया यह भाई जो अगर आप mail नहीं भेज पारे हो कहां चला जाता है draft में चला जाता है ठीक है वो कहां चला जाता है draft में चला जाता है dhtml stml का full form तो जानती है उसमें d लग गया तो hypertext main language यह hypertext markup language यहां से stml के basis पे आप बता सबते हो full form क्या होगा देखो यहां hypertext markup language यह है main तो अला होगा नहीं अब यह है तो dynamic होगा या digital होगा dynamic होगा या digital होगा तो dynamic होता है digital कुछ नहीं होता है यह काप का जो है fill the selection of active cell and the right select multiple role क्या होगा इसमें यह तो एकदम आसान है भाई simple सी बात है right alignment के लिए control R होता है उसके बास proxy server is used for which of the following to provide security against unauthorized user to process a client request for web pages to process a client request for database assess to provide TCP IP यह नहीं करता है ठीक है database assess के लिए नहीं होता है किसके लिए होता है client request को web page assess करने के लिए होता है कि हम चलो सभी का चाहवाल इसका बी आंसर आ रहा है बहुत बढ़िया ठीक है तो बी होगा अब proxy server का होता क्या है क्या हो गया इंडिया में कई पॉन साइटे वेन हैं लेकिन आप कुछ लोग जा है अलग से जो साइटे होती है वह उसको proxy proxy का मतलब होता है कि बोला है ताना कि मेरा भी college में जाना प्रॉक्सी मगार देना मतलब जो वंदा नहीं है प्रिजेंट उसकी भी प्रिजेंट लगती थी ठीक है तो वही बात यहां पर भी है मतलब वह एक तरह से जो प्रॉक्सी सर्वर के थूँ हम उस page को एक्सेस करते हैं हाँ ठीक है यहां पर वह साइटे आपकी यहां पर लाव नहीं है लेकिन बीच में कुछ भी चौली है आ गए जो अपना एक सर्वर दे दिया जिसके थूँ वह उस page को एक्सेस कर सकते हैं तो कि देखे हो ग साट लोग एक्स्परिमेंट किये हो ग साट चाहिए जो आजहों कई चीजों में होता अर्षि प्रोटॉट कॉल की मेहां जाता है तो तो ऐसे ही एक ping के लिए एक जो आपका यहां पर use होता है प्रोटोकॉल वो होता है ICMP इसका full form बताओ कोई पिंक के लिए ICMP use होता है यह तरह से आपका भेशता है जो device होता है राउटर होता है यह राउटर पर ही वर करता है कि यह आपको जो भी मैसेज गया तो वो मैसेज देखता है कि हम मैसेज सेंड हो गया एकनॉलिजमेंट सिंगनल जिस पे काम करता है वो ICMP प्रोटोकॉल ही होता है इसका कोई बताओ मुझे ICMP का फुल फर्म क्या होगा जल्दी से बताओ इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल चलो बहुत बढ़िया सही है इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल यह होता है एकनॉलिजमेंट के लिए हो सकता है सुचित करने के लिए होता है पिछले वाले को कि हाँ आपने यह भेज दिया है पहुँच गया है सही सलामत पहुँचा है इंटरनेटर और कंपाइलर दोनों यूज किया जाता है DVD क्या है DVD is an example of optical disk DVD का ऐसा example है optical disk का example है The definition of tracing tracing का definition क्या है Swapping data between the virtual memory virtual memory के बारे मैंने बात किया था जब भी आपका जो main memory है वो full होने लगता है तो आपका operating system की यह खासियत होती है कि वो hard disk का एक part ले लेता है और बताता है किसी भी program को कि यह आपकी main memory का ही part है वो आपका physically नहीं exist करता है जो एक तरह से बोला जाए imaginary exist करता है virtual memory तो वो काम होता है तो इसमें tracing का मतलब होता है कि data की swapping होना कहां से virtual memory से RAM के बीच में कि पता ना चले तो उसी को कहा जाता है tracing कहा जाता है यह option सही होगा इसका red triangle at the top right corner of the cell indicate ठीक है किसी cell में top right corner पर यहाँ पर आपको red right corner पर अगर red color दिखरा है तो वो क्या बताता है there is an error in the cell there is a comment associated with the cell comment को बताएगा कि अगर cell में कोई comment आप किये हो तो उसको बताएगा बहुत बढ़ी है सभी answer दे रहे हैं बहुत बढ़ी है बहत बढ़ी है बहतरी चलो inventor of C++ wind calf के बारे बताया था यह internet के जनक है internet के पिता इनको कहा जाता है Charles Bebers को father of computer बोला जाता है और Bezrens to Strap को क्या बोला जाता है C++ का फादर बोला जाता है और Dennis Richie को C का Dennis Richie को C का फादर बोला जाता है ठीक है और C++ के यह होंगे D answer सही होगा इसका what is back backup अच्छा backup क्या है adding more components to your network नहीं protecting data by copying it from the original source to a different destination filtering old data from new data नहीं assessing data on tap नहीं यह है आपका protecting data by copy मतलब आप original data का आप क्या कर सकते हो एक copy बनाते हो कि कहीं data आपका loss हो जाता है तो वहां से आप backup कर सकते हो भी answer सही होगा इसका बावन नमबर question आजा when you turn on the computer the boot routine will perform with this test boot जब आपका होता है तो कौन सा test वो perform करता है यह मैंने आपको बताया है post जो test होता है post जिसको बुरा जाता है power on self test यह पढ़ाया पहली class याद करो ठीके power on self test जब से power button दबाओगे सब कुछ वो चेक करेगा boot वाले operation में जो पूरा आपका peripheral devices RAM लगा है कि नहीं लगा है सब कुछ सही है कि नहीं उसी को बोला जाता power on self test बोला जाता है 52 तिरपन नंबर who amongst the following is called the father of modern computer कौन सा computer modern computer के जनक कौन है आधूनिक computer के पितामा कौन है हाँ आधूनिक computer के जो पिता है वो Alan Turing है इसको ध्यान दखना our father of computer Charles Babbage है website used for building a network with friend and relative is called वो website जिसके थूँ हम लोग friend और relative का network बनाते है उसको क्या बोला जाता e-commerce नहीं net banking नहीं social networking हाँ social networking ही बोला जाता है facebook, twitter ठीक है instagram यह सब क्या है social networking है आजाओ पच्चपन नंबर question which key combination is used to minimize all open window and display in the screen कौन से से हम सभी को minimize कर सकते हैं जितने भी आपके windows screen पर दिख रहे हैं तो अधूनिक का मतलब होता है modern father of modern computer अधूनिक कितियास नहीं जानते हो modern इंडिया हाँ history of modern इंडिया चलो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा windows की के साथ अगर हम d दबाएंगे तो जितने भी आपके tab open है screen पर वो सभी minimize हो जाएंगे वो सभी क्या हो जाएंगे minimize हो जाएंगे मैंने shortcut key में जो आपकी PDF लगवाया है windows के अलग shortcut keys लगवाया है MS Word के अलग Excel के अलग PowerPoint के अलग सब को देख दाना एक बार which of the following is not an advantage of star topology compared to other standard topology star topology जो पढ़ा है मैंने आप लोगो को मेस, ring, star ठीक है बस पढ़ लिए हो की नहीं internet वाला chapter उसमें आपका बोला है कि क्या advantage है star का other topology के अपेक्षा easy to connect a new node or device require less number of cable all nodes are directly connected to the server isolation of fault node is easy जी ये node shift paid वालों के लिए है क्या होगा इसमें हाँ, control and ppt में नया page add करने के लिए है देखो, बोला है require less number of cable नहीं भाई, star में अगर हम क्या करते हैं जितना device जोडेंगे उतना ही हमें केबल जरूरत पड़ेगी, जाहिड सी बात है तो यहां के all nodes are directly connected to the server एक hub से server से जुड़ा होता है C answer correct दोगे इसका क्या होगा? क्या बोला है इसमें? अच्छा, which of the following is not an advantage of? अच्छा, हमें लगा कि यहां आपसे क्या बोला है? not पूछा है, कि advantage नहीं है ठीक है? यहां बोला, which of the following is not an advantage of star topology compared to the other standard topology ठीक है? तो यहां पर क्या है? कि less number of cable यहां less cable नहीं लगता है जादे cable लगता है बाकि सब है, यह भी होता है isolation faulty node is easy यह भी सही बात है कि अगर आपका कोई भी fault हो गया है तो easy नहीं आप पकड़ पाओगे easy to connect new nodes or device यह तो होता ही होता है ठीक है? less number of cable नहीं जादे number of cable की जरुवत होती है तो वही आपका बोला which of the following is not an advantage of start aplausi? यह advantage नहीं है, यह disadvantage है लिब्रा ओफिस से question नहीं आएगा HTML tag for which no HTML tag for which no corresponding close tag exists R card solo tag, empty tag, unmatched tag या lonely tag बताओ, क्या इसका सही जवाब होगा यह भी आप लोगों में मुस्कील है नहीं पूछेगा यह भी आप लोगों में मुस्कील है नहीं पूछेगा क्यूंकि HTML का tag जो है वो O-Level के equivalent वाले में आ जाता है empty tag में हमें किसी भी close tag की जरुवत नहीं होती है semaphores, यह भी operating system का deep में चला जाएगा semaphores is used to solve the problem of जो semaphore है वो किसके problem को solve करता है race condition को be lady problem को process synchronization को या mutual exclusion को देखो यह क्या करता है कि जो process के synchronization होता है क्योंकि integer value होती है semaphores उस process के synchronization को manage करता है race condition को नहीं process synchronization को manage करता है कब कौन से process के बीच में कितने difference होना चाहिए time होगा which shortcut key is used to previewing the page before printing preview के लिए print preview के लिए print preview के लिए कौन सा shortcut key use करते है क्या तो होगे control F2 last press in Microsoft Word 2013 which of the following menu include the split cell option किसमे split cell option आता है बता हो insert page layouts season या layout तो layout में ही आता है जब table ले लोगे cell ला लोगे आप तो वसी में आएगा तो ये आपके साथ प्रस्ण होगे इसकी PDF और कल वाले की 40 प्रस्ण की PDF मिला के कल दे दी जाएगी ठीक है आज में कुछ question मैं advance ले आया था advance था इसमें कुछ question ताकि आपको दर्सन हो जाए कम से कम advance का भी कि अगर कुछ मिल ही जाए तो भला हो जाएगा इसमें से ठीक है इसमें से कुछ मिल ही जाए तो भला हो जाएगा एक में कहां पर है जाना कौन सा है रिकॉर्डेड में स्टड़ी मटेरियल में और कंप्यूटर वाले में जाना वही पर लगा हुआ है दो पीडिएफ लगा दी गई है सो सो दो सो कोश्चन लगा दिया गया है ठीक है सो सो दो सो कोश्चन लगा दिया गया है यह सो कोश्चन कर लगा दिये जाएंगे आज के question में कुछ extra मैं इसलिए लेके आया था ताकि अगर repeated question है advance वाले अगर फस गए तो कल्याण हो जाएगा very very good evening मेरी आवाज proper आप तक पहुँच रही है एक बर सभी लोग जुरदार तरीके से सेर कर दो और question number आपके एक जो है चलिए तो सभी लोग एक बार सेर करो जुरदार तरीके से विच component display word count and proof button ठीक है word count and proof button in Microsoft word 2010 समय स्वो करता है ऐसी बात नहीं है Qcess toolbar Qcess toolbar उपर होता है कोई भी चीज आप जल्दी से एसस कर लो चाहे है आपको save करना हो अंडो रीडो जो भी चीजे कहीं भी आपका हो जिसमें आपको समय लेगता हो उसको आप क्या कर सकते हो Qcess में लगा सकते हो status bar में जब जाओगे तो नीचे आपका page number word count यह सब दिखाता है तो यहीं आपका status bar में ही आपका word count होता है status bar में ही word count होता है चलिए status bar इसका correct answer होगा 20 जो इतने लोगों ने दिया एकदम सही जबाब है which of the following key is used to create a new paragraph in ms word ms word में नया paragraph create करने के लिए किस key का use करेंगे जल्दी से answer comment करिए आप लो जल्दी से answer करो अगले paragraph में अगर हमें create करना होगा तो हम इंटर दबाएंगे इंटर से हमारा नया paragraph जो है create होगा in which year information technology act was enacted ठीक है information technology act जो है किस साल जो है आपका बनाया गया था तो जिसके तहत आपके इसी act के तहत जो cyber crime है ये सब चीजे हैं वो इसी से deal किया जाता है तो बताओ वो कब आपका गिया गया था information technology act जो है 9 जून 9 जून 2000 को किया गया था और इसमें सबसे बड़ा बदलाओ कुछ जो है आपके changes जो है 2008 में किये गये है तो ये 9 जून 2000 में किया गया है तो answer आपका B होगा इस अधिनियम को जो बनाया गया था C program में एक बड़ सभी लोग session को share कर दो भाई जोड़ार तरीके से C में कोई भी statement किस से आपका terminate होता है semi colon जो भी आप लिखोगे जैसे माल लो लिखे integer a equal to one तो यहाँ semi colon लगाओगे तभी terminate होगा नहीं तो error देदेगा अगर semi colon नहीं रहेगा तो with the reference of computing and applet is a applet क्या है एक applet जो है प्रोग्राम है applet यह search engine type का प्रोग्राम होता है तो applet का क्या है इक तरह से applet is a internet based program written in Java language with the help of HTML Java language में लिखा लाते जेवा एप्लिकेशन है यह क्या है एक जावा एप्लिकेशन है यह एप्लेट एक तरह से internet program है like a search engine बोल सकते हो और यह क्या हो जाएगा एंसर आपका correct हो जाएगा कि चलिए python क्या है python is a python मने बदाया high-level language है low-level language कों कॉन से होते है machine language और SME language ठीक है यह जो आपके होते हैं low-level language होते हैं which of the following does not support bi-directional data transmission मैंने आपको data transmission पढ़ाया है simplex, duplex, half-duplex ठीक है तो उसमें बताओ bi-directional कौन सा data transmission होता है जो नहीं अच्छा not support bi-directional जो bi-directional नहीं support करता है बताओ तो simplex जो होता है simplex जो होता है आपका bi-directional नहीं होता है क्योंकि एक बार जैसे radio में है जो signal radio के मिला आप उधर से नहीं बेश सकते हो इधर से चीज़े जा सकती हैं आप उधर से नहीं message बेच सकते हो तो यह simplex हो गया हाफ डुप्लेक्स में एक बार में एक टाइम पर एक ही चीज होगी इधर से जाएगा दूसरे टाइम पर उधर से आएगा वाकी टॉकी हो गया इसका example full duplex mobile phone एक बार आप इदर से के तुरंट ए वन टाइम में दोनों तरफ से message send और receive दोनों हो सकता है तो यह आपका full duplex हो जाता है तो answer इसका होगा simplex वाला अब बोला ही ने computer terminology what is the full form of PDF यह भी question का exam में पूछा गया है chances बहुत बनते हैं आपके exam में आने के तो जल्दी से बताओ इसका सही जबाप क्या होगा PDF का full form क्या होगा PDF का full form क्या होगा भई क्या होगा देखो यह system भी बंद हो गया printable document format printable document format print dispatch file नहीं होता है protocol नहीं होता है प्रिंटेबल नहीं होता है ठीक है जो document प्रिंटेबल डाकुमेंट फार्मेट होता है गलत है प्रिंटेबल डी आंसर करेक्ट होगा विच अब दा फॉल्लविंग इस दा फर्स्ट कल्कुलेटिंग डिवाइस यह भी मैंने बता है पहला calculating डिवाइस कौन सा है abacus है बी आंसर करेक्ट होगा abacus होगा पहला calculating device flash memory is made up by जो flash memory है वो किसके दोबारा made up होता है rd, rm, m-row, s-rm या e-e-p-row किसके दोबारा flash memory आपका बनाया जाता है क्या answer करेक्ट दोगे जल्दी से दो आपके comment मुझे दिखने ही रहे लेकिन चलो ठीक है यह क्या होता है non-volatile memory होता है यह non-volatile memory होता है ROM पे ही बनता है और e-e-p-ROM होता है electrically erisable programmable read-only memory क्या होता है electrically erisable ठीक है provirmable ठीक है उसके बाद से ROM का full-form लिग दो read-only memory तो यह होता है e-p-ROM यह flash होता है क्योंकि यह flash devices है उसमें आपका जो semiconductor से बना होता है और इसको क्या है कि जितनी बार चाहें उतनी बार हम क्या कर सकते है erase कर सकते है इसी लिए यह थोड़ा flash memory इसको बनाया तब pendrive उन्द जो चाहो तब आप क्या कर सकते हो format कर सकते हो ना उसमें data रख सकते हो लेकिन जो main of pendrive की बात नहीं हो erase हो रहा है आपका data जो basic उसका structure है जो semiconductor है उसमें जो भी data होता है flash memory जो आपके यह भी appendrive भी होती है यह भी flash memory के example है लेकिन वो अलग प्रकार का यह ROM जो flash होता है वो आपका इसी से बनता EEP ROM से बनता है EEP ROM से बनता है अच्छा इसी में एक आपका और है RDRM RDRM का भी मैंने memory वाले में बताया है कि RDRM का full form क्या होता है यह भी एक प्रकार का RAM होता है Rambus Dynamic इसका होता Rambus नाम था scientist का Rambus Dynamic ठीक है Random Rambus Dynamic Random Assess Memory यह क्या होता है basically किसके लिए बनाय जाता है जो आपके high level की graphics games होते है उनके लिए बनाय गया है तो यह particular चीज के लिए बनाय गया था तो यह RDRM है Mroll का क्या हो गया Mass Read Only Memory हो जाएगा SRAM मतलब Static RAM हो जाता है ठीक है Static RAM SRAM से ही कैसे memory बनती है समझ रहे हो जो कैसे memory है वो SRAM का ही बनता है इसी से कैसे बनता है आपका आजाओ WN is the most used abbreviation networking what is the full form of इसका full form क्या होगा तो wide area network होगा इसमें भी पूछना है क्या है wide area network होगा B answer सही होगा Next is name the memory that act between main memory and the central processing unit मलब आपका main memory है वहाँ पे बोला name the memory that act between the main memory and the CPU CPU और main memory के बीच में जो act करता है वो कौन होता है तो वो आपका कौन होगा कैसे memory होती है वो कौन सी होती है कैसे memory होती है बहुत बढ़िया सभी लोग एक बार से air करो जुरदार तरीके से अभी आपके comment दिख रहे है 12 के A एकदम बहुत जबर दस 12 का A होगा कैसे memory होगा which of the following is the correct full form of JPEG image का format होता है JPEG का format क्या है मतलब full form क्या होगा बताओ JPEG का full form क्या होगा JPEG का full form क्या होगा Joint Photography Export Group ठीक है Joint Photographic Export Group Export Group मत कर रहे ना पहला बाला Export Group होता है ठीक है C answer होता है PNG का full form बताओ PNG का full form क्या होता है PNG का full form क्या होता है Portable Network Graphics ठीक है यह भी image का format होता है PNG The communication line between CPU memory and peripheral इस काल मतलब जो CPU का memory है ठीक है और जो peripheral devices है उनके बीच में जो communication line है जैसे बात करते हैं उनको क्या बहते हैं socket, slot, port या bus तो bus ही होता है जो communications कराता है internal और external bus होते है तो bus आपका होता है A answer correct होगा इसका average का इसका output क्या होगा average लिखा है 4, 5, 4, 9, 9, 3, 12, 12, 8, 20 20 का 2, 2, 4 है 4, 5, 20 मतलब average आएगा आपका 5 option A correct होगा इसका output क्या आएगा A आएगा एकदम जबरदस्थ 16 number question आपके screen पा आ गया decorative text in MS Word जो decorative text होता है MS Word में उसको क्या काते है अलग-अलग side में अलग-अलग shape में दिखता है उसको ही word art कहा जाता है क्या कहा जाता है word art कहा जाता है univact का full form बताओ जल्दी से बताओ univers का full form बताओ एक बार univers का full form बताओ univers का full form क्या हौँ universal automatic universal automatic computer A universal automatic computer की जो design किस ने किया था यह बताओ जॉन मौसली ठीक है और और कौन थे हैं जो साथ में तो एनिया को भी किया था जे प्रेस पर एसकार्ट ठीक है यह भूल गए कैसे जॉन मौसली एन जे प्रेस कर एसकार्ट यूनिवर्सल आइटमेटिक कम्प्यूटर यूनिवेक वन को किया था उन्होंने प्रोग्राम सिस्टोर इन विच अप डवागा दो कोई भी कियोंकि यह क्या होता है नॉन वॉलेटाइल होता है यह इसके जो यह एडेटा जोए इरेज्ट नहीं होता है समझ में आगया तो भी आँसर आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें इसमें से कौन सा होगा जल्दी से बताइए देखो 1956 में नहीं मसीन नहीं नहीं कॉमर्सियल लेंग्वेज थोरो था मसीन लेंग्वेज 1956 में क्या डवलप किया गया था फॉर्ट्रें डवलप किया गया था ठीक है फॉर्मूला ट्रांसलेशन जिसको बोलते हैं जॉन बैसकस और आईबियम के जुआ रहा है और आईबियम के द्वारा ये लेंग्वेज जो है कुछ लोग 54 चपन करते हैं और मुश्च चववन से काम शुरू हुआ था 56 तक हो चुगा था ठीक है तो आंसर क्या होगा फोट्रान होगा या कॉबाल होगा जल्दी से बताओ वैसा नहीं कॉमर्सियल का मतलब होता है कोई कमर्सियल लेंग्वेज नहीं है व्यों कॉमर्सियल तरीके से यूज के आया कॉबाल बाद में आया फोट्रान का यूज कमर्सियल तरीके से मतलब साइन्टिफिक कैल्कुलेशन से फॉर्मूला ट्रांसलेशन होता है उसके भी हाद पर किया गया था इसका यूज कोबाल नहीं होगा कोबाल जो होगा कोबाल पर क्यों जा रहे हो आप लोग कॉमर्सियल का मतलब लेंग्वेज पर जो है आपका कोबाल नहीं होगा कमेंट आपके गायब हो गए है कॉमर्सियल का मतलब आप लोग बिजनस से जोड रहे हो चीजों को वो कोबाल जो था यह कॉमन बिजनस ओरिएंटेड लेंग्वेज था ठीक है यह जो था आपका कॉमन बिजनस ओरिएंटेड लेंग्वेज था लेकिन हाई लेवल लेंग्वेज ये भी था कॉमर्सियल का मनलत जो आपके मार्केट में आ जाए उसका बतलब यहाँ पर लिया गया है एक बाद कमेंट आप लोगों का दिखे तो इससे कन्फ्यूज मत होना फॉर्ट्रेन ही सबसे पहला लेंग्वेज था जो मार्केट में चाहिए था इन विश्ट अपलोजी दस एस इंगल केबल कनेक्ट आल दा नोड एक केबल सभी नोड को कनेक्ट करता हो ऐसे टोपलोजी को क्या कहेंगे बस टोपलोजी कहेंगे ऐसे टॉपलोजी को क्या कहेंगे बस कहेंगे सीसी का क्या होता है सीसी को मैंने आपको बताया था सीसी क्या होता है सीसी क्या होता है जल्दी से बताईए सीसी का मतलब क्या होता है एक होता है ब्लाइन कार्बन कॉपी बी सीसी और एक होता है कार्बन कॉपी मैंने बताया चाना carbon copy का मतलब कि आप कोई mail आप भेज रहे हो और 4 जितने भी recipient हैं उस सब ही देखें कि कि किसको email भेजा गया है तो वो आप car CC में डाल दो तो वो सब दिखने लगता है लेकिन BCC में डाले होगे तो किसी को नेट पता चलेगा कि कौन किसको भेजा गया है यह होता है जो आपके hardware और जो भी होता है system के उसको initialize करता है कि सब कुछ पूर्जा हो जाए इसका ठीक है कि नहीं ठीक है यह answer होगा What is the full form of ADSL Last class में ही मैंने आपको ADSL बताया था DSL का ही एक advanced रूप है यह ADSL DSL का ही एक advanced रूप है जल्दी से बताओ Greater bandwidth होता है इसमें और high transmission होता है ADSL को क्या बोला जाता? asymmetric क्या बोला जाता? asymmetric बाकी आपका DSL का full form जानते हो digital subscriber line asymmetric digital subscriber line B answer correct हो जाएगा इसका अगला है which of the following pair is not match correctly इसमें से कौन सा match correct नहीं कर रहा Alt E edit option in current program Alt shift plus D insert the current date सही बात है Ctrl K से बोला cut the selected text ऐसा होता है क्या? Ctrl K से क्या होता है? Hyperlink होता है क्या होता है? Hyperlink होता है तो यही आपका गलत है Select all हो जाएगा इससे इससे आपका Select all हो जाएगा आपके कमेंट दिख नहीं रहे हैं इसलिए मैं आपको किसी के नाम नहीं ले रहा हूँ चलो अभी कोसिस कर रहा हूँ Celeron Pentium Core A Series है? किसकी Series है? Computer RAM की, Computer Microchip, Processor की All of the Web जल्दी से बताईए अप दिख रहा है अलो फिर से बंद हो गया चलिए, लग रहा है आपके कमेंट मुझे नहीं देखने को मिलेंगे तो यह आपके सभी क्या है Computer Process के Series है पहले Pentium आता था उससे पहले Celeron आता था Pentium, Pentium Dual Core यह सब आता था कि नहीं अब क्या है Core के आते I3 Core, I7 Core तो यह आपके किसके है सिंकला किसकी है Processor की है चलो Which of the following keyboard shortcut represent the start menu in the Windows operating system कौन सा shortcut menu आपको जो है Windows operating system के start menu को दर्साएगा जल्दी से बताओ Control के साथ सकब दबाओगे तो वो आपका start menu को दर्साएगा ठीक है For which of the following word the letter G has been used for 4G 4G में चाया 2G में जो G यूज़ किया जाता है वो क्या है Generation है क्या है Generation को denote करता है अगला प्रस्न What do you call the distance between written text and the edge of the paper उसको क्या कहा जाता है Written text मालो text यहां से शुरू हो रहा है और edge है आपका paper का यह है तो यह beach का क्या कहलाएगा इस beach को क्या कहेंगे margin कहेंगे क्या कहेंगे बच्चो margin कहेंगे D answer करेक्ट हो जाएगा मालो आपका यह paper है और paper में आपने यहां से start किया लिखना तो यह जो distance होगी क्या होगी margin होगी which of the following is a scientific computer language आप इसमें से बताओ scientific computer language आपका कौन सा है Fortran भी ही है Fortran ही आपका scientific calculation अग्रेशन लेंग्वेज़ है फार्मूला ट्रांसलेशन जिसको बोला जाता है समझ में आ रहा है जिसको डिबलप्र किया था बताई दिया IBM ने और यहां पर आपके जो basic lang में जो basic का full form क्या होगा जो basic है यह basic इसका full form क्या होगा एक बार comment आपके दिख जाएं तो तो मुझा पता भी चले beginners लिख दो beginners और परपस छीए और परपस है स्इम्बोलिक इंस्ट्रक्शन है कोड ठी heft यह आपके beginners का full form होता है और इसको डपलम करने वाले जे करनी और एक लोग और थे हैं ठीक है एक कुट्ज यह दोनों ने इसको डेवलप किया था सिम्बैलिक बेसिक को ठीक है उसके बाद से कोबाल को मैंने बता दिया common business oriented language यह कोबाल हो गया फॉर्ट्रेन का हो गया ठीक है पास्कल भी हाई लेंग्वेज है आपका 1917 में necklace विर्थ निल किया था इसको इन्होंने इसको डेवलप किया था 1970 में 1970 में अगला प्रस्न डबलू ओ रम मतलब क्या होता है डबलू ओ रम का संचित रुप क्या होगा राइट वान्स रीड मैनी वर्ड वन रैम मेमोरी वर्ड अप्तिकल रिकोगनिशन माल वेर वारलेस ओपरेटिंग एंड रिड मोडिल नहीं एक बार राइट करो रीड करो बाइड मैनी राइट हाँ रीड मैनी होगा एट अंसर करेक्ट होगा विच वेब ब्राउजर वार डबलॉप बाइग गूगल गूगल के द्वारा कौन सा वेब ब्राउजर डबलॉप किया है आप सभी जामते हो वेब ब्राउजर गूगल का कौन सा है ये तो है नहीं ये माइक्रोसाफ्ट का internet explorer Firefox mozilla का है Safari किसका है बताओ Safari जो वेब ब्राउजर किसका है Safari वेब ब्राउजर किसका है किसमें यूज होता है Safari वाला Apple का है Safari ठीक है Apple में होता है Chrome किसका है भाई लिखा आता है Google Chrome ठीक है Which of the following is the slowest type of internet service सबसे slowest कौन साथ है डायल अफ है पहले का होता था Which one of the following is key used to minimize the active window जो भी active window है उसको minimize करना हो तो क्या करोगो जल्दी से बताओ एक्टी विंडो को मिनिमाईज करने के लिए जो आपके विंडो में एक्टी विंडो हो उनको मिनिमाईज करने के लिए क्या करोगे विंडो बटन जो होती है उसके साथ डाउन एरो की दबा दो उसके साथ डाउन एरो की भी दबा दोगे तो आपका क्या हो जाएगा मिनिमाइज हो जाएगा डाउन एरो की अब इसमें क्या बोला है shortcut and error function match कराना है भाई आपको control w से क्या होगा बताओ switch tab and app reverse switch tab and app close program open start menu program जो भी होगा वो आपका क्या हो जाएगा बंद हो जाएगा program जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका बंद हो जाएगा तो एक का तो तीसरा होगा यह पक्का है एक का तीसरा देखो यह option गलत ही option गलत ही यह बचा है यह बचा है उसके बाद से आपका क्या होगा alt or tab alt tab से क्या करते हो alt tab से switch tab होता ना से फिर इधर से आओगे कंट्रोल स्क्राइब से क्या होगा आपको अभी मैंने बता है ओपन स्टार्ट मेनू होगा तो यह आप्शन सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कौन सा ओपरेटिंग सिस्टम के दोरा किया गया है तो Android किया गया है एंड्राइड जो है Google के दोरा ओपरेटिंग सिस्टम ॡिजाइन किया गया है यह जहां रखिए गा minimum how many system are required to make network network के बनाने के लिए कितने minimum कम से कम system की ज़रुवत है दो system minimum चाहिए ही क्योंकि communication करना है तो single अपने आप में तो करेगा नहीं कोई भी दो चीजे चाहिए तो दो ही चीजे में network बन सकता है तो वो आपका minimum का दो device चाहिए दो device कुछ भी हो computer printer हो scanner हो कुछ भी हो control w का क्या काम होगा close the document क्या करेगा document को close कर देगा 38 नमर the valid format of ms word ms word का valid format क्या है dot doc format है ठीक है what is the size of ipb6 internet protocol version 6 का जो है आपका address size क्या है ipb6 जो है वो कितने बिटका होता है जल्दी से बताओ ipb6 जो होता है वो कितने का होता है ipb6 32 बिट होता है 64 बिट होता है या 128 बिट होता है देखो ipb6 जो होता है 128 बिट होता है और ipb4 जो होता है internet protocol version 4 जो होता है यह आपका 32 बिट होता है समझ में आ गया हाँ आ जो आ मॉनिटर दे नंबर आफ टाइंस पर सिकेंड दे इलक्ट्रॉंस गन इसकेंड एवरी पिक्सल ऑन दे स्क्रीन क्या कहा जाता है विव एरिया रिफ्रेंस रेट रिजल्यूशन या स्पीड इसको क्या टाएगा गलत हो गया कैसे गलत हो गया भाई बोला है नंबर आफ टाइंस पर सिकेंड इलक्ट्रॉंग गन्स कैन एवरी पिक्सल ऑन दे स्क्रीन हर पिक्सल को इलक्ट्रॉंग गन स्कैन करता है उसको क्या कहा जाता है उसी को रिफ्रेंस रेट कहा जाता है the facility of short range wireless connectivity short range wireless connectivity को कौन प्रोवाइड कराता है 2.4 GHz से लेका 2.48 GHz तक होता है इसकी frequency रेंग और इसको short short बोला भाई modern नहीं Bluetooth होगा modern का तो range आदे हो short range wireless connectivity तो इसकी range क्या होती है आपकी short range होती है चलो आजाओ 10 meter से भी कम होता है which unit in a computer is responsible for managing the part of the computer logic unit, arithmetic, control कौन साइस में से एक तरह से computer के सभी चीजों को manage करता है तो जैसा ना मोईसा काम जैसा ना मोईसा काम जैसे control unit है तो managing का बात आ जाएगा तो यही करेगा CPU के अंदर होता है C answer हो जाएगा 43 number बोला which among the following is not a type of read-only memory कौन सा रोम का टाइप नहीं है इसके बारे में पढ़ा है यह क्या है अपका irisable programmable read-only memory है यह electrically irisable है यह programmable read-only memory है D ROM नहीं होता है M ROM होता है D ROM नहीं होता है यह आपका ROM का पार्ट नहीं है answer D होगा 44 number HTTPS में later S का मतलब क्या है Yes का मतलब क्या है हाँ एकदम सही S का मतलब इसमार्ट है कौन का रहा है भाई secure है भाई secure HTTPS जिसमें लगता हो secure website होती है उसी पर देखना ऐसे ताला लगा रहाता है ऐसे last question collection of related web pages web page का collection क्या का रहाता है बच्चो मैंने बताया था आपको web page की collection को क्या काते है website काते है क्या काते है website काते है तो ये आपके 45 प्रसना आपके रहे बाकी जो भी होंगे वो कल और कर लिया जाएगा और अभी 100 पीडियाफ जो है तैयार हो गए है लेकि लग नहीं पाया है कल दो पार तक वो लग जाएगा और इसका और कल जो करा दूँगा उसका आपको परसो लगवा दूँगा ठीक है नहीं होगा तो इसको भी हम उसी में लगवा देंगे तो यह रहा आप लोगों के 45 प्रशन जो जल्दी जल्दी जितना भी हमें मिल ला है जो भी प्रिवियस यह मिल ला है सब एक बार तुम लोगों के आँखों के थूब में ले जा रहा हूँ कि एक लिस्ट एक्जाम में यहां से आ जाएगा तो गलत नहीं होना चाहिए ठीक है तो इस बात को ध्यान रखना इसका में मोटो है जादे से जादे प्रशनों को आपको दर्सन देना कि आप एक बार उसको और फिर PDF से उसको एक बार आप खुद देख लोगे तो वो आप चीजों के अंदर कंठस्ट हो जाएगा तो किसी भी एक्जाम में इससे जादे प्रशन नहीं आने चाहिए और रेडी मैंने और MCQ लगा रखा था और इधर साड़े 300 से उपर MCQ हो चुके है तो आप लोग अच्छे से उसको पढ़ लेना जो भी दिक्कत समस्या हो तो जरूर बताना पहला question आपके screen पर आ चुका है इस प्रकार से भी प्रशन आपसे पूछा जाएगा कि Bing is a wave search engine बिंग जो है आपका wave search engine है तो ये search engine किसका है बिंग आप सब जानते हो कि ये internet explorer में जब जाते हो और internet explorer किसका web browser है Microsoft का है तो जाहिर सी बात है Bing भी किसका होगा Microsoft का होगा ठीक है ये इसको किसने निकाला ये किसका search engine है ये किसका search engine है Microsoft का search engine है और ये 2009 में कब 2009 में इसे जो है develop किया गया मतलब निकाला गया था मार्केट में आया था याहू की बात करें तो याहू भी आपका सर्चिंजन है याहू भी आपका क्या है सर्चिंजन है ये भी एक कंपनी है याहू के नाम से इसके जो फाउंडर है कौन है इसका बताओ इसका जो फाउंडर है वो कौन है याहू के founder का नाम बताओ याहू जो company है आपकी उसके founder का नाम बताओ जल्दी से बताओ इसके founder जैरी यान एन डेविड फीलो ठीक है यह आपके founder है और इस company को फार्म किया गया था 1994 में बाकी alphabet in alphabet यह company किसकी base company है यह company बेस आपकी किसकी है Google की है बाकी Microsoft तो जानते ही हो ठीक है Microsoft तो जानते हो इसमें आपका Google में आ जाओ तो यह कौन हो जाएंगे founder लेरी पेज और आपके दूसरे कौन है सरगे ब्रीन इन दोनों ने पहले company का नाम था alphabet उसके बास से आपका क्या हो गया Google हो गया अब उसके बास imagine की बता दो यह तो सबको पता है इसके founder कौन है यह founder पूछ सकता आप से Amazon के founder कौन है बताओ imagine के founder हाँ जैफ सभी का सही है ठीक है इसका तो बता दिये बेजोफ चलो जैफ वेजोस एकदम सही जबाब है यह तो सब लोग जान रहे होगे ठीक है तो यह आप से founder पूछ सकता है इसको ध्यान रखे आप अच्छा Microsoft का CEO कौन है सत्या नडेला कैड चलो कैड इंडिकेट ओफ सेफ लिखा करिए अब इससे जादे आपको क्या दिखेगा इतना सही तो लिखा है अगर यह भी आपको नहीं समझ में आ रहा है कि यह क्या लिखा हुआ है भया तो अब इससे सुंदर कैसे लिखें आप भारती जी कैड क्या है कैड का फुल फार्म आपसे पूछा है तो क्या बोलोगे यह कंप्यूटर एड़ेट्ट डिजाइन यह एक सॉफ्टवेयर होता जिसमें हम बड़े बड़े ग्राकther करें और कीटेक्ष डिजाइन प्रेट्स टिशाइन करें ठीक है तो कंप्यूटर एड़ेट डिजाइन ऊगा ओगा इसका एड़ेट यह वाला नहीं होगा illegal copy and distribution of software illegal copy जो है किसी भी software करना और उसको distribute करना ठीक है उसे क्या कहा जाता है software copy कहा जाता है software fishing कहा जाता है digital piracy कहा जाता है या software piracy कहा जाता है बोला जाता है ना कि आपने विंडो पाइरेटेड लिया है और विंडो जो आपको दे रहा है वो एक सॉफ्ट्वेर है तो उसकी क्या कर रहा है पाइरेसी कर रहा है तो इसको क्या कहा जाएगा जल्दी से बताओ आजाओ हाँ सॉफ्ट्वेर पाइरेसी मतलब कोई भी सॉफ्ट्वेर जैसे MS Office ही हो गया ठीक है जो आप पर आफिस सूट लेते हैं वह भी पाइरेसी होता है आपका क्रैक वर्जन होता है तो जो भी आपके सॉफ्ट्वेर जिनका आपका कर रहा है और डिस्टिब्यूट कर जैसे Windows 10 है सभी लोग Windows 10 सबके सिस्टम में पढ़ा होता है तो वह पाइरेसी है सॉफ्ट्वेर की अब आते हैं सॉफ्ट्वेर फिसिंग क्या होता है फिसिंग एक प्रकार का सोशल इंजिनियरिंग अटेक है का का सकते हैं इसको सोशल इंजिनियरिंग अटेक सोशल इंजिनियरिंग अटेक है अब यह होता क्या है इसमें कि आपके जो पर्सनल डीटेल है जो पर्सनल डीटेल है चाहे वो कार्ड के हो चाहे आपके हो वो इस सॉफ्ट्वेर के थुरू निकाल लिये जाते हैं फिसिंग ठीक है जो भी आपके पर्सनल डीटेल हो गया user detail हो गया card detail हो गया उन सभी को इसी के थूरू जब आपका चुरा लिया जाता है तो उसको software किसी software के थूरू तो उसको क्या बोला जाता है कि card detail या personal detail जो भी आप कर रहे हो तो वो software में safe होता है back end में digital piracy क्या है कि किसी भी digital document का suppose करो YouTube की कोई video है digital document का कोई भी digital document चाहे किसी का content है आप उसको क्या कर रहे हो उसके copyright जो है law है उसके उलंगान करके आप उसका content लेकर बेच रहे हो ठीक है तो वो चीजे क्या हो जाएगा digital document को वो digital piracy हो जाएगा ठीक है कोई भी आपका digitally content जिसको आप क्या कर रहे हो जिसके copyright ला को आप तोड़ रहे हो वो चीजे किस में आजाएगी digital piracy में आजाएगी अगला RAM is used as a soft memory in a computer because it is a very expensive has less capacity is programmable या is volatile इसका सही जबाब क्या होगा उच्चित आपको चुनना है कि RAM को क्या बोला गया है यहां पर कि sort memory ने computer use किया जाता है क्योंकि क्या होता है यह volatile होता है is a volatile कि जैसे ही light चला जाएगा वैसे इसमें से data चला जाएगा क्यों मन नहीं लग रहा है भाई आज क्यों नहीं मन लग रहा है ऐसा क्या हो गया है which of the following is an example of single tasking operating system single tasking operating system कौन है ms window है linux है unix है यह ms-dos है बताओ इसमें से सही answer बताओ इसका सही answer बताओ यह क्या होगा कि देखो single user क्या बोला आप से कि single tasking operating system तो single user single tasking operating system यह है ms-dos है ठीक है single user कि मल्टी टास्किंग अगर बोला जाए वह कौन है आपका ms window है वह आपका कौन होगा ms window होगा linux, unix क्या है आपके open operating system है google द्वारा विक्सित ब्राउजर का नाम क्या है google द्वारा विक्सित ब्राउजर कौन है google chrome है ठीक है कौन सा है google chrome यह कल भी हमने कराया था go to end of the document प्रेस अगर किसी document में आप सीधे end पे जाना चाहते हो तो कौन सा button प्रेस करोगे तो control के साथ अगर end दबा देंगे तो हम किसी भी document में end पर पहुँच जाएंगे क्यों? तो D answer इसका सही जबाब हो जाएगा आठ नमबर ER net का मतलब क्या होता है ER net का मतलब क्या होता है इसका जल्दी से बताओ ER net का मतलब क्या हो जाएगा सेंटर दूरा एजूकेशन रिशार्च नेटवर्क इसे एजूकेशन रिशार्च अनिटी का मतलब नेटवर्क होता है ठीक है एजूकेशन रिशार्च नेटवर्क इसका फुल फर्म होगा Bluetooth टेकनलोजी एलाओ Bluetooth टेकनलोजी क्या एलाओ करती है इतना 10 किलोमेटर नहीं देता है यह भी नहीं देता है यह सी आंसर होगा आंगोस्ट 30 फिट या 10 मीटर की दूरी हम बोल सकते हैं यह देता है 30 फिट का डिस्टेंस तक आप क्या कर सकतो किसी भी डिवाइस को connect कर सकतो Bluetooth के माद्ध हम से जो the processing of putting data in a storage location क्या कहला है the processing of putting data in a storage location is called reading controlling handsacking writing जुक पर वुक वह बहुत बढ़िया इसमें राइटिंग होगा अगर आप कोई भी पुट कर रहे हो डेटा किसी स्टोरेज डिवाइज में इसमें डाल रहे हो तो उसको क्या कहा जाता है उसको राइटिंग कहा जाता है अभी देखो इसको आपको क्या करना है मैच करना है लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था डोमेन किसके लिए होता है .gov .gov किसके लिए हो जाएगा government agency के लिए एकदम सही है .org किसके लिए हो जाएगा non profit organization के लिए हो जाएगा .net किसके लिए हो जाएगा पहले का दूसरे का свिय होगा दूसरे का सी कहां मिला दूसरे का सी एसमें आ इसमें है तो पहले का D इसमें पहले का यह होगा answer D हो जाएगा कर दोड अगला प्रस्न यह रहाँ दा एक्टिविटी ऑफ क्रिएटिंग सेक्टर एंड ट्रेकג कॉन हाऄ डिस्क is called वो activity क्या कलाती है जब हम sector और track को create करते हैं hard disk में तो उसको क्या कहा जाता है ट्रेक और sector जब बनाते है तो उसको क्या कहा जाता है formatting कहा जाता है format बनाते है प्लेटरिंग तो वो होता है ट्रेक वाला लेकिन जब हम उस चीज को जो बना रहे हैं कि अलग-अलग track हो अलग-अलग sector हो तो उसी को formatting करते हैं एक TV में एक TV के memory में एक sector बराबर memory पर डिपेंड करता है एक sector बराबर 512 byte होता है ठीक है एक sector को 512 byte में बनाए जाता है जब एक TV की hard disk होती है अब आज़ो consider the column 1 and column 2 इसमें आपको क्या करना है मैच करना है बिंग क्या है अभी आपने देखा बिंग एक search engine है क्या है search engine है flip card क्या है भाई flip card क्या है आपके इज़ा flip card online shopping का है facebook क्या है social networking है google chrome क्या है web browser है और email क्या है आपका email है ठीक है यह आपका हो गया तो answer क्या हो जागा पहले का D होना चाहिए पहले का D होना चाहिए क्या पहले का C होना चाहिए अच्छा पहले का आपका C होना चाहिए यह cancel हो गया ठीक है पहले का C कि दूसरे का D दूसरे का A इसमें है दूसरे का C इसमें B answer correct हो जाएगा B हो जाएगा ना इसका answer A small wireless hand handle computer system that scan item tag and pull up the current price as you shop is called एक छोटा सा wireless hand help computer system जो किसी item tag को scan करता है और आपके द्वारा खरीदारी करते समय वर्तमान मुले के उपर खीशता कालाता है POS, PSS, data mining या card reader बहुत बढ़िया POS answer आ रहा है हाँ तो यह क्या होता है आपका POS point of sale इसी के थू होता है आपका की बोला है छोटा सा wireless hand handle computer system होता है जो scan and item tag item tag को scan करता पूल अप the current price and use of this card उसके बाद से आपका पैसा भी कटता है आजाओ who invented the worldwide wave ये भी मैंने कराया question 1989 में कौन invent किया था worldwide wave को www को तो क्या हो जाएगा इसका team burner ली ने किया था किसने किया था team burner ली ने किया था अगला dash was the first wave browser to implement the omni box omni box में पहला आपका वेब ब्राउजर कौन सा इंस्टॉल किया था जल्दी से बताओ लाइनेक्स ए देखो omni box में जो omni box एक API है ठीक है application program interface वो किसके लिए गया था वो उसमें कौन सा किया गया था google chrome किया गया था कौन किया गया था गूगल क्रोम किया गया था ठीक याद रखना google chrome को omni box के API में सबसे पहले implement किया गया था यहां पर सब तरह is used to carry digital data on analog line इसमें बताओ कौन use किया जाता है carry a digital data on analog line analog line पर digital data को ले जाने का काम कौन करता है multiplexer करता है modulator करता है modern करता है या demodulator करता है बोला है is used to carry digital data on analog line modulator modulator और do modulator होता है इसमें दोनों होता है तो यह क्या करता है जो आपका is used to carry a digital data on analog line और फिर उसी data को analog to digital, digital to analog करता है modulator and demodulator दोनों होता है इसमें modulator और demodulator इसमें flash memory, DRAM, SRAM या EEP ROM बोला कौन सी memory device जो similar and mainly in terms of speed to the case memory बताओ जानते ही हो कि SRAM का using कैसे के लिए किया जाता है तो यह जाहिए जी बात है कैसे वाली properties के अंदर होगी तो SRAM होगा क्या होगा SRAM कैसे के लिए बोलाना mainly in terms of speed to the case memory तो वो क्या होगा C answer होगा कैसे memory वाला which of the following is a note taking program in MS office suit MS office suit में note taking जो है program हो कौन सा होता है जिसमें आप लिख के पढ़ा सको यह सब चीज़ वाला तो SS तो database होता outlook mail होता है one note जो होता है उसमें आप PDF in and करके उसमें आप पढ़ा भी सकते अपना लिख भी सकते हो तो one note एक program होता है ठीक है D answer आपका सही होगा what is the recycle bin recycle bin क्या होता है जल्दी से बताओ recycle bin जो होता है software of deleting file default folder on temp file default folder for downloads temporary storage for deleted file क्या होगा इसका recycle bin बताओ temporary storage for deleted file जो recycle bin बाल्टी की तरह बना होता है आपको देखे होगा ऐसे dustbin की तरह ठीक है जो भी file आप delete करतो जैसे आपने क्या किया है आपने delete button से दबाया है कोई भी चीज़े delete किया है तो वह आपका recycle bin में आ जाएगा लेकिन आप जब shift plus delete दबाद होगे तो वह आपका permanent delete हो जाता है shift plus delete से वह recycle bin में नहीं जाएगा Google uses algorithm to rank their search engine result क्या यूज करता है अपने कौन सा algorithm यूज करता है to rank their search engine result कि जो भी आप search करते वह पहले आ जाता है क्या कौन सा algorithm यूज करता है तो वह page rank के logarithm use करता है ठीक है कि page की ranking के according जो है उसका searching होता है तो page rank होगा इसका answer इसका answer बताओ next you can set a page border in excel form क्या होगा from border tab in format cell dialogue box from border tool in formatting toolbar from line style tool in drawing toolbar you cannot set a page border in excel ये पढ़ाया है मैंने आपको कि excel में हम page के border को set नहीं कर सकते हैं ठीक है तो क्या होगा you cannot set a page border इने excel d answer आपका क्या हो जाएगा इसमें correct हो जाएगा सब a के तरफ जा रहे है एकदम भेड़ वाली चाल चलना है excel में कहां से तुम page border सेट कर लोगे भाई उसमें रो और कॉलम होता है उसमें border कहां सेट कर पाऊगे which of the following format you can decide to apply or not in auto format dialogue box बता इसमें कौन सा नहीं होगा number format border format font format या all of the above यहां क्या होज़ा का बार्डर ने all of the above सब ही नहीं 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 number format border format font format यह सब ही आप कुछ अलग से नहीं कर सकते हो auto format का मतलब जो भी आप जैसे select करोगे अपने आप उसकी formatting हो जाती है उसकी formatting already बनी राती है कि आप कौन सा format choose करना चाहते हो ठीक है तो वह auto format है जब manually आप सब चीजों का format कर लोगे तो वह auto format का मतलब क्या हुआ ठीक है तो यह पूरे के पूरे उसमें लागू नहीं होगे what does count a जो count if हम function लगाते हैं excel में वो क्या काम करेगा count cell having alphabets counts empty cell count cell having numbers counts non empty cell बताओ count नहीं है count a लिखा हुआ है count a जो होता है चाहे आपका कुछ भी हो इसमें error हो कुछ भी value हो वोग सब ही count कर देगा मतलब non amplified cell भी कर लेगा उसका मतलब है उसको पूरह सेb से states count करना है चाहे वो भरा हो चाहे ना भरा हो मनलब non diaphragmा baru हो जो सेरनना हो अगर एंपटी है तब नहीं count करेगा कुछ भी हो उसमें हो है ही क्यों नहीं हो चाहिए कोई alphabet की अलावा कोई वैलू क्यों नहीं हो नंबर क्यों नहीं हो उसको गिल लेगा बस What is the shortcut बस लेकिन खाली नहीं होना चाहिए What is the shortcut key to highlight the entire column पूरे-पूरे कॉलम को highlight करने के लिए कौन सा shortcut key use करेंगे पूरा पूरा क्या करोगे कॉलम सेलेक्ट करना है तो एक मैंने आपको बताई ही ताकि क्या होगा कंट्रोल कंट्रोल स्पेस बार ठीक है अगला विच लेंग्वेज इस यूज तो क्रियेट मैक्रोज इन एक्सल चाहे एक्सल में हो चाहे वर्ड में हो मैक्रोज जो है वो किसका बना है वो विजुल बैसिक प्रोग्राम पर बनाया गया है विच अफ दो फॉलोइग इस नॉट वन अफ द थी मेल मर्ज हलपर स्टेप बताओ मर्ज द टू फाइल क्रियेट दे में डॉकुमेंट सेट दा मेलिंग लिस्ट पैरामिटर क्रियेट दा डेटा सोर्स इसमें बोला विच अफ दा फॉलोइग इस नॉट वन आफ दा थी मेल मर्जर हलपर स्टेप यह भी कॉश्चन हो चुका आप लोगों से इसका सही आंसर क्या होगा देखो क्रियेट डेटा सोर्स तो हम करेंगे सेट दा मेलिंग लिस्ट पैरामिटर यह कॉश्चन हो चुका है आप लोगों से डी आंसर दे रहे हैं सभी लोग अब यहाँ पर देखो क्या आप से पूछा कौन सा नहीं लेना है नॉट वन तो यह सब तो पैरामिटर तो हम मेलिंग लिस्ट का करेंगे जो भी आड्रेस है फोन नंबर है नाम है यह सब करेंगे में डॉकमेंट भी करेंगे लेकिन यह चीज नहीं करेंगे डेटा सोर्स हम create नहीं करते हैं ठीक है डेटा सोर्स create नहीं करते हैं अंसर डी आपका सही हो जाएगा अगला यह क्या वाट इस दा सॉटकाट की फर मैनुवल लाइन ब्रेक आपको लाइन ब्रेक करना है तो कौन सा सॉटकाट की यूज करोगे कंट्रोल एंटर से नहीं मैनुवल लाइन ब्रेक बोला है आपसे मैनुवली आपको अगर लाइन ब्रेक करना हो कि कहां से करना है तब आपको मैनुवल मतलब आपको कहां से करना है कुछ लोग control दे रहे हैं कुछ लोग shift के साथ दे रहे हैं कि शिफ्ट इंटर होगा shift इंटर के साथ आपका क्या हो रहा है लाइन ब्रेक होगी shift इंटर के साथ shift इंटर के साथ बोला है manual लाइन ब्रेक के लिए shortcut की क्या है अगर यहां control इंटर लाइन ब्रेक तो आपका क्या होता है page ब्रेक होता है line ब्रेक नहीं page ब्रेक होता है page ब्रेक ना कि line ब्रेक होता है control इंटर वाले यह ध्यान रख़ो page ब्रेक होता है दूसरा page आजाता है जहां से आप करते हो ठीक है alt इंटर जब दबाओगे तो Alt-Enter के साथ क्या होगा Alt के साथ अगर आप Enter दबाते हो तो आपका क्या होगा कई-कई Line के बाद आपका Break होगा Line Break मतलब Alt-Enter के साथ Break होती है तो यह Alt-Enter हो जाएगा इसमें ठीक है Shift-Enter दबाओगे तो एक के बाद दूसरे Line पर यहाँ पर चले आते हैं पूरी Break हो जाए Line मतलब यह पूरा बदल जाता है फिर Alt-Enter में तो यह होता है B Manual Line Break जो होता है उसकी Shortcut की Alt-Enter होगा अब देखो दो चीजे हो सकती है कि अगर आपका Shift बाला है जब Shift के साथ Inter दबाओगे तो एक एक Line बन लई है और इसके साथ बनाओगे तो इसके साथ जादे जादे Line है अब किसको ले रहा है ऐसा नहीं Line Break तो यहाँ भी हो रहा है Shift-Enter के साथ भी आपका एक Line Break होता है लेकिन एक Line गई तो दूसरे Line पे आ जाता है अब यहाँ पर क्या होना चाहिए और Alt-Enter के साथ भी ऐसा हो रहा है यह भी मज़ब गैट जादे हो रहा है अब Depend करता है कि इन दोनों में से क्या होगा ठीक है दोनों में Line Break का Concept तो आई है अरे भाई यह Line छूट गया और दूसरे Line पे हैं तो यह भी Line Break कालाएगा और यहाँ पे हैं और यहाँ पे चले हैं तभी भी Line Break कालाएगा तो वो Depend करता है आपका कि यह Question थोगा मुझे ऐसा लग रहा है ठीक है देखो दोनों है मेरे According Shift Enter और Alt Enter इससे डैप जादे हो रहा है इससे Line के डैप में Single Line की गैपिंग आ रही है ठीक है? चलो बिवादित हो सकता है यह आजाओ इसलिए इस बिवादित हो सकता है क्योंकि Line Break दोनों को कहा जाएगा अब एक तो इस Single Line बोलता है यह More Than One Line बोलता देखो इस वाले में Question में मैं क्या बता हूँ? अगर आपका बोलता More Than One Line तब आपका Alt Enter हो जाता और Single Line बोलता तो आपका Safe Enter हो जाता तो हो सकता या तो Question टाइप करने वाला कुछ छोड़ दिया हो तो इसलिए इसको अभी रोग देते हैं क्योंकि जब तक Question नहीं होगा कुछ हूट गया वाई टाइपिंग में? आजाओ Essential Business Letter Element include the जो आपके Business Letter Element होता हूँ? उसमें क्या included था? Data Line and Inside Address, Message, Signature Block, All of the Above सब कुछ होता है, ठीक है? इसमें क्या था? All of the Above Signature वाला भी होता है, Message भी होता है Address भी होता है आपका Insert Date, Format Page Number and Insert Auto Text और Button on the किस Toolbar में होता था? पहले के Toolbar Formatting में होता था क्यूं? कि Insert Date और Formatting नहीं? किस में होगा? अगर Date उट बागा आजाए तो यह किस में होता है? Date और Page Number क्योंकि यहां से मुझे अंदाजा लगा कि Page Number आपका है, Date है, Insert है तो अगर पहले नहीं था तो यह Header, Footer पहले भी होता था तो Page Number आपका Formatting में नहीं होता है Formatting में आप Maximum Text की Formatting होगी ठीक है? Text की Formatting का मतलब होता है Text को Board, Italic, ठीक है? Underline यह सब जो होती, Formatting में होता है लेकिन Header और Footer के अंदर गत गया आता है आपका, Date डालना, ठीक है Format Page Number यह पूरा एक साथ है Formatting पेज नंबर And Insert Auto Text और बटन्स अंदर, Header and Footer D नहीं होगा, Edit में नहीं होगा Header and Footer होगा, इसको ध्यान रखो What is Gutter Margin? यह question कई बार पूछा है और आप लोगों से भी मैंने पूछ दिया है देखो, Gutter Margin Margin that is added to the Left Margin when printing Margin that is added to the Right Margin when printing नहीं, राइट में नहीं होता है न किस में होता है Margin that is added to the Binding side of Page Simple सी बात, Left, Right नहीं जाएंगे जिधर से हम Bind करेंगो पेज को यह आपका अंसर सही होना चाहिए जिधर से Binding होती है न पेज की उधर की जो Margin छूटती है Binding के लिए उसी को बोला जाता है Gutter Margin जल्दी से बताओ इसमें से कौन सा सही है आपका नहीं सही है इसमें से कौन सा सही नहीं है You can type text directly into PowerPoint slide but typing in text box is more convenient देखो आप direct जो है आप नहीं कर सकते हो PowerPoint में आपको क्या करना पड़ेगा जो space दिया रहा था उसी में कर सकते हो तो पहला ही आपका true नहीं है बाकि सब true है पहला ही आपका true नहीं है बाकि सब true है हमेशा text box type का जो बना रहाता ना ऐसे नहीं देखे होगे आपको बिना इसके कैसे आप कर सकते हो वो text box ही होता है अगर वो delete मार दो तो आप type नहीं कर पाओगे to add a header or footer to your handout you can use the little master, the slide master, the handout master तो क्या करोगे the handout master करो the handout master ये भी आजाओ when you create a first presentation file in ms powerpoint what will the default file name default file name जरूर याद रखना word का default file name document one होता है excel का default file name book one होता है और presentation का default file name presentation one होता है ठीक है ये भी question हो चुका है in powerpoint themes could be form under the themes किसके अंतर गताता है design type के अंतर गताता है ये भी question करा चुके है what are firewall ये भी हो चुका है आप लोगों से में लग रहा है use the address translation into the network layer use store the network interface card congestion control hardware and software dead site between the user computer and external computer क्या इसका सही answer होगा firewall का firewall क्या होगा hardware or software dead sites between a user computer and an external computer देखो firewall मैंने पढ़ाते समय बता है कि firewall जो है वो hardware और software दोनों form में होता है super computer की तरफ जाओगे तो ये hardware में भी बनने लगता है अभी हमारे system में एक तरह से hardware और software के बीच में जो एक तरह से आता है वो आपको connect करने के लिए वो आपका क्या है firewall ही होता है hardware और software के फार्म के है इसमें भी आपको correct बताना है कौन सा है जैसे WLAN is a wide area network a hub send incoming data package to the correct device on a network an IP address is assigned to device at a manufacturing stage a network interface card is needed to allow a device to connect a network router inspect a data packet and receive over the internet इसमें से आप से पूच रहा है क्या option सही है देखो कौन सा option सही है बोला है सही है की नहीं सही है option जो दिया इसमें से कौन सा आपका सही है आज़ो WLAN बोला है आपका wide area network when नहीं बोला है WLAN बोला है WLAN का मतलब होता है wireless local area network ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा गलत इसका full form दिया है a hub send an incoming data packet to the correct device on a network ठीक है हब थोड़ी किसी data packet को भेजता है भाई data package तो system to system जाता है हब तो connection का काम करता है यह भी गलत an IP address is assigned ठीक है IP address is assigned to a device at the manufacturing stage नहीं यह आपका जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है वो IP addresses जो हैं वो प्रोवाइड कर आते हैं उसके बास से आपका जाओ a network interface card is needed NIC जो होता है यह आपके computer में जो laptop होता है उसमें NIC लगा होता है is needed to allow a device to connect to the network जो भी आपका network उससे wirelessly connect होने के लिए NIC होता है यह एकदम सही बात है router inspect a data package to receive over the internet एकदम सही बात है कि internet पर यह data packet क्या करता है receive करता D और E सही होगा option C correct होगा option C correct होगा B आपका सही नहीं है हब incoming data packet नहीं हब नहीं हब का सिर्फ काम होता है connection बनाना Mac address होता है which of the following transport layer protocol is used to support electronic mail यह भी बता रखा हूं मैंने कि transport layer protocol है जो use किया जाता है support the electronic mail के लिए send करने के लिए बताओ तो उसमें send के लिए SMTP और receive के लिए POP in which year the information technology act was enacted in India तो 2000 हो जाएगा information जो act आया था वो यही था incognito mode in browser जो incognito mode होता है browser में आपका is used for save cookies, private browsing, hide for internet service provider and public browsing किस लिए use होता है देखो incognito mode में जो भी आप search करोगे उसका कोई history नहीं रहता है उसकी cookies नहीं बनती है तो यह एक तरह से private browsing होता है कोई भी आप चीजे आप इतना email में login करोगे तो उसमें save नहीं होता है ठीक है पूरा का पूरा clear रहता है तो private browsing इसका answer correct हो जाएगा आजाओ who invented the worldwide wave दो बार यह question पूछ लिया गया टीम बर्नर ली कौन सी which of the following types of read-only memory can be erased by exposing it to an electric charge and can be reprogram किस वाले memory को हम लोग electrically erase कर सकते हैं और फिर उसको reprogram कर सकते हैं रहेम तो होता नहीं है पी रूम जो एक बाद programme कर दिया गया तो यह भी नहीं होगा इपी रूम यह क्या है ईप रूम क मतलब हो गया यह अर thats यहाँ पे ई का मतलब क्या है है यह इप रूम होगा यह इप रूम होगा हाँ यहाँ जो इरेज है इरेज़ेबल प्रोग्राम कर सकते हैं तो डी होगा इलेक्ट्रिकली जो इरेज होगा वो डी होगा प्रोग्राम किलो बाइट है क्ट्रो इंटेप्रेटर इस तो ट्रांसेलेटर ओफ लो लेबल लाइंग्वेज नहीं high level language, cobalt and none of these तो answer क्या होगा, high level language को translate करने के लिए use होता है तो ये आपके questions answer रहें, जितने maximum हो सकते थे, देखो repeat होने लगे है question, वो मैंने आपको करा दिया बाकी आप लोग अच्छे से पढ़के जाओ जितना MCQ आपको दे दिया हो प्लस जितना आपको class करा दिया हो अगर उसको आप अच्छे से पढ़ लेते हो, तो मुझसे नहीं लग रहा है कि आप लोग गलब करके आओगे ठीक है, कोई समस्य है, कोई दुख हो एक तीसरी PDF लगा दी गई हो उसको देख लेना, कल ये वाली जो PDF है, इसमें जो repetition है उसको हटवा के, मैं इस question को भी लगवा दूँगा, ठीक है इसे भी आप लोग देख लेना, मुझे लगता है कि आपके 25 question इसमें से 25 में से कम से कम 18 से 20 पंद तो आई जाने चाहिए कहीं ना कहीं ठीक है, ओवराल अगर पूरी class की हो ये की हो, तो मेरा मानना है कि आप 20 question तो का आराम से पहुंच जाओगे